निर्गमन अध्याय एक इस्राइल के पुत्रों के नाम जो अपने-अपने घ्राने को लेकर याकुब के साथ मिस्रदेश में आये यह है अर्थात रुबेन, शिमोन, लेवी, यहुदा, इस्साकार, जुबलून, बिन्यामिन, दान, नप्ताली, गाद और आशेर और युसूप तो मिस्र में पहले ही आचुका था, याकुब के निजवश में जो उत्पन हुए, वे सब सत्तर प्राने थे, और युसूप और उसके सब भाई, और उस पीड़ी के सब लोग मर मिटे, और इस्राइल के संतान फूलने-फलने लगी, और वे लोग अच्यनत साम और थी बनते चले गए, और इतना अधीक बढ़ गए, कि कुल देश उनसे भर गया, मिस्र में एक नया राजा गद्धी पर बैठा, जो युसूप को नहीं जानता था, और उसने अपनी प्रजा से कहा, देखो, इस्राइली हमसे गिंती और सामर्थ में अधीक बढ़ गए ह इसलिए आओ, हम उनके साथ बुद्धिमानी से बरताव करें, कही ऐसा नहों कि जब वे बहुत बढ़ जाए, और यदी संग्राम का समय आ पड़े, तो हमारे बैरियों से मिलकर हमसे लड़े, और इस बेश से निकल जाए, इसलिए उन्होंने उन पर बेगारी करने वालों क नियुकत किया, कि वे उन पर पहार डाल डाल कर उनको दुख दिया करें, तब उन्होंने फिरोन के लिए पितोम और रामसेस नाम भंडारवाले नगरों को बनाया, पर जो जो वे उनको दुख देते गए, तो तो वे बढ़ते और फैलते चले गए, इसलिए वे इसराइलि उनके जीवन को गारे, इट और खीती के भाती भाती के काम की कठीन सेवा से दुखी कर डाला, जिस किसी काम में वे उनके सेवा करवाते थे, उसमें वे कठोरता का प्योफार करते थे, शिप्रा और पुआ नाम दो इबरी धायों को मिस्र के राजा ने आग्या दी, कि जब तुम इबरी स्त्रियों को बच्चा उत्पन्न होने के समय जन्मने के पत्थरों पर बैठी देखो, तब यदी बेटा हो, तो उसे मार डालना, और बेटी हो, तो जीवित रहने देना, परंतु वे धाया परमिशर का भय मानती थी, इसलिए मिस्र के राजा के आग्य न मान कर लड़कों को भी जीवित छोड़ देती थी, तब मिस्र के राजा ने उनको बुलवा कर पूछा, तुम जो लड़कों को जीवित छोड़ देती हो, तो ऐसा क्यों करती हो, धायों ने फिरोन को उत्तर दिया, कि इबरी स्त्रिया मिस्त्री स्त्रियों के समान नहीं ह वे ऐसी फूरतिली है कि धायों के पहुशने से पहले ही उनको बच्चा उत्पन्न हो जाता है। इसलिए परमिश्वर ने धायों के साथ भलाई की और वे लोग बढ़कर बहुत सामर्थी हो गए। और धाया इसलिए कि वे परमिश्वर का भहे मानती थी उसने उनके घर बसाए। तब फिरोन ने अपने सारी प्रजा के लोगों को आग्या दी कि इब्रियों के जितने बेटे उत्पन्न हो उन सभों को तुम नील नजी में डाल देना और सब बेटियों को जिवित रख छोड निर्गमन अध्याय दो लेवी के घराने के एक पुरुष ने एक लेवी वंश की स्त्री को ब्याहा लिया और वह स्त्री गरभवती हुए और उसके एक पुत्र उत्पर्न हुआ और यह देखकर कि वह बालक सुन्दर है उसे तीन महिने तक छीपा रखा और जब वह उसे और छीपा न सकी तब उसने उसके लिए सरकंडों की एक टोकुरी लेकर उस पर चिकनी मिट्टी और राल लगाकर उसमें बालक को रखकर नील नदी के तीर पर कांसों के बीच आई उस पालक के बहिन दूर खड़ी रही कि देखे इसका क्या हाल होता है तब फिरोन की बेटी नहाने के लिए नदी के तीर पर आई उसकी सखिया नदी के तीर तीर तहलने लगे तब उसने कासों के बीच टोकुरी को देखकर अपनी दासी को उससे ले आने के लिए जा तब उसने उसे खुल कर देखा कि एक रोता हुआ बालक है तब उसे तरस आया और उसने कहा यह तो किसी इबरी का बालक होगा तब बालक की बहिन ने फिरोन की बेटी से कहा क्या मैं जाकर इबरी स्त्रियों में से किसी धाई को तेरे पास बुला ले आओ जो तेरे को दूद पिलाया करे। फिरोन की बेटी ने कहा जा तब लड़की जाकर बालक की माता को बुला ले आई। फिरोन की बेटी ने उससे कहा तू इस बालक को ले जाकर मेरे लिए दूद पिलाया कर और मैं तुझे मजदूरी दूँगी। तब वह स्तरी बालक को ले जाकर दू और वहां उसका बेटा ठारा, और उसने यह कह कर उसका नाम मूसा रखा, कि मैंने इसको जल से निकाल लिया। उन दिनों में ऐसा हुआ, कि जब मूसा जवान हुआ और बाहर अपने भाई बंधों के पास जाकर उनके दुखों पर दुरुष्टी करने लगा, तब उसने देखा कि कोई मिस्री जन मेरे एक इबरी भाई को मार रहा है। जब उसने इधर उधर देखा कि कोई नहीं है, तब उस मिस्री को मार डाला और बालों में छिपा दिया। फिर दूसरे दिन बाहर जाकर उसने देखा कि दो इबरी पुरुष्ट आपस में मार पीट कर रहे है। उसने अपराधी से कहा, तु अपने भाई को क्यों मारता है। उसने कहा, किसने तुछे हम लोगों पर हाकिन और न्याई ठहराया। जिस भाती तुने मिस्री को घात किया, क्या उसी भाती तु मुझे भी घात करना चाहता है। तब मुसा यह सोचकर डर गया, कि निश्च यह बात खुल गई है। जब फिरोन ने यह बात सुनी, तब मुसा को घात करने की युकती की। तब मुसा फिरोन के सामने से भागा और मिद्यान देश में जाकर रहने लगा। और वह, वहाँ एक कुए के पास बैठ गया। मिद्यान के याजक की साथ बेटिया थी, और वह वहाँ आकर जल भरने लगी, कि कठोतों के बरके अपने पिता की भेडबकरियों को पिलाये। तब चरवाहे आकर उनको हटाने लगे। इस पर मुसा ने खड़ा होकर उनकी साहता की, और भेडबकरियों को पानी पिलाया। जब वे अपने पिता रुएल के पास फिर आई, तब उसने उनसे पूछा क्या कारण है कि आज तुम ऐसी फूर्ती से आ गई हो। उन्होंने कहा एक मिस्री पुरुष ने हमको चरवाहों के हाथ से छुडाया, और हमारे लिए बहुत जल भरके भेडबकरियों को तब उसने अपनी बेटियों से कहा, वह पुरुष कहा है, तुम उसको क्यों छोडाई हो, उसको बुला ले आओ, कि वह भोजन करे। और मुसा उस पुरुष के साथ रहने को प्रसन्न हुआ। उसने उसे अपनी बेटी सिपुरा को ब्याह दिया, और उसके एक पुत्र उत पर न हुआ, तब मुसा ने यह कहकर कि मैं अन्य देश में परदेशी हूँ, उसका नाम गेरशोम रखा। बहुत दिनों के बीटने पर मिस्र का राजा मर गया, और इसरायली कठिन सेवा के कारण लंबी-लंबी सास लेकर आहे भरने लगे, और पुकार उठे, और उनकी दो रहना सुनकर अपनी वाचा को, जो उसने इब्राहिम और इसहाक और याकुब के साथ बांधी की सुमरन किया, और परमिश्वर ने इसरायलियों पर दुष्टि करके उन पर चित लगाया। निर्गमन अध्याय तीन मुसा अपने ससूर इत्रो नाम मिध्यान के याजक की भेडवक्रियों को चराता था, और वह उन्हें जंगल की परली और हुरेव नाम परमिश्वर के परवत के पास ले गया, और परमिश्वर के दूत ने एक कटीली जाड़ी के बीच आग की लव में उसको दर्शन दिया, और उसने दुरुष्टि उठा कर देखा कि जाड़ी जल रही है, पर भस्म नहीं होती, तब मुसा ने सोचा कि मैं उधर फिर के इस बड़े अचंबे को देखूंगा, कि वह जाड़ी क्यों नहीं जल जाती, जब यहवा ने देखा कि मुसा देखने को मुड़ा चला आता है, तब परमिश्वर ने जाड़ी के बीच से उसको पुकार के कहा, कि हे मुसा, हे मुसा, मुसा ने कहा क्या आग्या, उसने कहा इधर पास मत आ, और अपने पाउ से जूतियो को उतार दे, क्योंकि जिस स्थान पर तु खड़ा है, वह पवित्र भूमी है, फिर उसने कहा, मैं तेरे पिता का परमिश्वर और इब्राहिम का परमिश्वर, इसहा का परमिश्वर और याकुप का परमिश्वर हूँ, तब मुसा ने जो परमिश्वर की ओर निहारने से अपना मुह धाप लिया, फिर यहवा ने कहा, मैंने अपनी प्रजा के लोग जो मिस्रमे हैं, उनके दुख को निश्चे देखा है, और उनकी जो चिल्लाहट परिश्रम करने वालों के कारन होती है, उसको भी मैंने सुना है, और उनकी पीडा पर मैंने चित लगाया है, इसलिए अब मैं उतराया हूँ, कि उन्हें मिस्रियों के वश से चुडाओ, और उस देश में से निकाल कर एक अच्छे और बड़े देश में जिसमें दूद और मधु की धारा बहती है, अर्थात कनानी, हित्ती, एमोरी, परीजी, हिव्वी और यवुसी लोगों के स्थान म पहुचाओं, सो अब सुन, इसरायलियों की चिलाहट मुझे सुनाई पड़ी है, और मिस्रियों का उन पर अंधेर करना भी मुझे दिखाई पड़ा है, इसलिए आ, मैं तुझे फिरोन के पास भेजता हूँ, कि तु मेरी इसरायली प्रजा को मिस्र से निकाल ले आए, मुसा ने परमिश्वर से कहा, मैं कौन हूँ, जो फिरोन के पास जाओ, और इसरायलियों को मिस्र से निकाल ले आओ, उसने कहा, निश्चे मैं तेरे संग रहूंगा, और इस बात का कि तेरा भेजने वाला मैं हूँ, तेरे लिए यह चिन्न होगा, कि जब तु उन लोगों को मिस्र से निकाल चुके, तब तुम इसी पहाड पर परमिश्वर की उपास ना करोगे. मुसा ने परमिश्वर से कहा, जब मैं इसरायलियों के पास जाकर उनसे यह कहूँ, कि तुम्हारे पित्रों के परमिश्वर ने मुझे तुम्हारे पास भीजा है, तब यदिवे तब मैं उनको क्या बताओ? परमिश्वर ने मुसा से कहा मैं जो हूं सो हूं. फिर उसने कहा तु इसराइलियों से यह कहना कि जिसका नाम मैं हूं है उसी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है. फिर परमिश्वर ने मुसा से यह भी कहा कि तू इसराइलियों से यह कहना कि तुम्हारे पित्रों का परमिश्वर अर्थात इब्राहिम का परमिश्वर इसाहक का परमिश्वर और याकुब का परमिश्वर यहोवा उसी ने मुझको तुम्हारे पास भेजा है। और उनसे कहा कि तुम्हारे पितर इबराहिम, इसहाक और याकूब के परमिश्वर यहवा ने मुझे दर्शन दे कर यह कहा है कि मैंने तुम पर और तुम से जो बरता मिस्र में किया जाता है उस पर भी चित्त लगाया है और मैंने ठांग लिया है कि तुमको मिस्र के दुखो में से निकाल कर कनानी, हित्ती, एमोरी, परिज्जी, हिवी और यवुसी लोगों के देश में ले चरूंगा, जो ऐसा देश है कि जिसमें दूध और मधु की धारा बैती है, तब वे तेरी मानेंगे, और तू इसराइली पुरुणियों को संग लेकर मिस्र के राजा के पास जाकर उससे यो कहना, कि इब्रियों के परमिश्वर यहवा से हम लोगों की भेट हुई है, इसलिए अब हमको तीन दिन के माग पर जंगल में जाने दे, कि अपने परमिश्वर यहवा को बलिदान चढ़ाए, मैं जानता हूं कि मिस्र का राजा तुमको जाने न देगा, ब मिस्र के बीच करूंगा, उस देश को मारूंगा, और उसके पश्चात वह तुमको जाने देगा, तब मैं मिस्रियों से अपनी इस प्रजा पर अनुगरह करवाऊंगा, और जब तुम निकलोगे तब छूचे हाथ न निकलोगे, बरन तुमारी एक एक स्त्री अपनी अपन को पहिनाना, इस प्रकार तुम मिस्रियों को लूटेंगे, निर्गमन अध्याय चार, तब मूसा ने उत्तर दिया कि वे मेरे प्रतिती न करेंगे, और न मेरी सुनेंगे, बरन कहेंगे कि यहवा ने तुझको दर्शन नहीं दिया, यहवा ने उससे कहा, तेरे हाथ में वह क्या है, वह बोला लाठी, उसने कहा, उसे भूमी पर डाल दे, जब उसने उसे भूमी पर डाला, तब वह सर्प बन गई, और मूसा उसके सामने से भागा, तब यहवा ने मुसा से कहा, हाथ बढ़ा कर उसकी पूंच पकड ले, कि वे लोग प्रतीति करे कि तुम्हारे पित्रों के परमेश्वर अर्थात इसाह के परमेश्वर और याकुप के परमेश्वर यहवा ने तुझको दर्शन दिया है। जब उसने हाथ बढ़ा कर उसको पकड़ लिया तब वह उसके हाथ में फिर लाठी बन गई। फिर यहवा ने उससे यह भी कहा कि अपना हाथ छाती पर रख कर ढाप। फिर रख कर ढाप और उसने अपना हाथ छाती पर रख कर ढाप लिया और जब उसने उसको छाती पर से निकाला तब क्या देखता है कि वह फिर सारी देह के समान हो गया है। तब तू नील नदी से कुछ जल लेकर सुखी भूमी पर डालना और जो जल तू नदी से निकालेगा वह सुखी भूमी पर लोहु बन जाएगा। मुसा ने यहवा से कहा हे मेरे प्रभू मैं बोलने में निपुन नहीं न तो पहले था और न जबसे तू अपने दास से बाते करने लगा मैं तो मुह और जीप का भद्दा हूँ। यहवा ने उससे कहा मनुष का मुह किसने बनाया है और मनुष को गुंगा वा बहिरा वा देखने वाला वा अंधा मुझ यहवा को छोड कौन बनाता है। अज्जा मैं तेरे मुख के संग होकर जो तुझे कहना होगा वह तुझे सिखलाता जाओंगा। उसने कहा है मेरे प्रभू जिसको तुचाहे उसी के हाथ से भेज। तब यहवा का कोप मुशा पर भढ़का और उसने कहा क्या तेरा भाई लेविय हारुन नहीं है। मुझे तो निश्चे है कि वह बोलने में निपुन है और वह तेरी भेट के लिए निकला भी आता है और तुझे देखकर मन में आनंदित होगा। इसलिए तु उसके ये बाते सिखाना और मैं उसके मुख के संग और तेरे मुख के संग होकर जो कुछ तुम्हे करना होगा वह तुमको सिखनाता जऊँगा। और वहां तेरी ओर से लोगों से बाते किया करेगा, वहां तेरे लिए मुह और तू उसके लिए परमिश्वर ठहरेगा, और तू इस लाठी को हाथ में लिये जा, और इसी से इन चिन्धों को दिखाना। तब मुसा अपने ससूर इत्रों के पास लवटा, और उससे कहा, मुझे बिदाकर, कि मैं मिस्र में रहने वाले अपने भायों के पास जाकर देखू, कि वे अब तक जीवित है वा नहीं। इत्रों ने कहा कुशल से जा, और यहवा ने मिध्यान देश में मुसा से कहा, मिस्र को लवट जा, क्योंकि जो मनुष्व तेरे प्रान के प्यासे थे, वे सब मर गये हैं। तब मुसा अपनी पत्नी और बेटों को गधे पर चढ़ा कर, मिस्र देश के ओर परमिश्वर की उस लाठी को हाथ में लिये हुए लवटा। और यहवा ने मुसा से कहा, जब तू मिस्र में पहुँचे तब सावधान हो, और जो चमतकार मैंने तेरे वश में किये हैं, उन सभों को फिरोन को दिखलाना, परंतु मैं उसके मन को हटीला करूंगा, और वहां मेरी प्रजा को जाने न देगा। और तू फिरोन से कहना कि यहवा परमिश्वर यो कहता है, कि इसरायल मेरा पुत्र बरन मेरा जेठा है, और मैं जो तुझ से कह चुका हूँ कि मेरा पुत्र को जाने दे कि वहां मेरी सेवा करे, और तुने अब तक उसे जाने नहीं दिया, इस कारण मैं अब तेरे पुत्र वरन तेरे जेठे को घात करूँगा। और ऐसा हुआ कि मार्ग पर सराय में यहवा ने मूसा से भेट करके उसे मार डालना चाहा। तब सिपुणा ने एक तेज चक्मक पत्थर लेकर अपने बेटे की खडली को काट डाला और मूसा के पाव पर यह कह कर फिक दिया कि निश्चे तू लोहू बहाने वाला मेरा पती है। तब उसने उसको छोड़ दिया और उसी समय खटने के कारण वह बोली तू लोहू बहान पती है। तब यहवा ने हारुन से कहा मूसा से भेट करने को जंगल में जा और वह गया और परमिश्वर के परवत पर उससे मिला और उसको चूमा। तब मूसा ने हारुन को यह बतलाया कि यहवा ने क्या-क्या बाते कहकर उसको भेजा है और कौन-कौन से चिन्ह दिखला उसे दी है, तब मुसा और हारुन ने जाकर इस्राइलियों के सब पुरुनियों को इकटा किया, और जितनी बाते यहवा ने मुसा से कही थी, वह सब हारुन ने उन्हें सुनाई, और लोगों के सामने वेचन्न भी दिखलाए, और लोगों ने उनकी प्रतीती की, और यह सुनकर कि यहवा ने इस्राइलियों की सूधी ली और उनके दुखों पर दुष्की की है, उन्होंने सिर जुका कर दंड़वत की। परमिश्वर यहवा यो कहता है, कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि वे जंगल में मेरे लिए पर्व करें। फिरोंने कहा यहवा कौन है, कि मैं उसका वचन मान कर इस्राइलियों को जाने दू, मैं यहवा को नहीं जानता, और मैं इस्राइलियों को नहीं जाने कि अपने परमिश्वर यहवा के लिए बलिदान करे। ऐसा न हो कि वह हमसे मरी फैलाए, वा तलवार चलवाए। मिश्र के राजा ने उनसे कहा, हे मुसा, हे हारुन, तुम क्यों लोगों से काम चुलवाना चाहते हो। तुम जाकर अपने अपने बोज को उठाओ। फिर फि परिश्रम से विश्राम दिलाना चाहते हो। और फिरोन ने उसी दिन उन परिश्रम करने वालों को जो उन लोगों के ऊपर थे और उनके सरदारों को यहाँ आग्या दी कि तुम जो अब तक इटे बनाने के लिए लोगों को पुवाल दिया करते थे, सो आगे को न देना। वे आप ही जाकर अपने लिए पुवाल इकटा करें। तो भी जितनी इटे अब तक उने बनानी पड़ती थी, उतनी ही आगे को भी उनसे बनवाना। इटों की गिंती कुछ भी न घटाना, क्योंकि वे आलसी है। इस कारण यह कहकर चिलाते हैं कि हम जाकर अपने परमेश के लिए बलिदान करें। उन मनुश्रों से और भी कठीन सेवा करवाई जाएं कि वे उसमें परिश्रम करते रहें और जुटी बातों पर ध्यान न लगाएं। तब लोगों के परिश्रम करने वालों ने और सरदारों ने बाहर जाकर उनसे कहा, फिरोन इस प्रकार कहता है कि मैं तुम्हें पुवाल नहीं दूँगा। तुम ही जाकर जहां कहीं पुवाल मिले, वहां से उसको बटोर कर ले आओ। परंतु तुम्हारा काम कुछ भी नहीं घटाया जाएगा। सो वे लोग सारे मिस्र देश में तीतर बीतर हुए कि पुलाव की संती खुंटी बट उसी प्रकार अपना प्रती दिन का काम अब भी पूरा करो। और इस्राइलियों में से जिन सरदारों को फिरोन के परिश्रम कराने वालों ने उनका अधिकारी ठहराया था, उन्होंने मार खाई। और उनसे पूछा गया कि क्या कारण है कि तुमने अपनी ठहराई हुई इ फिरोन की दोवाई दे कर यह कहा कि तु अपने दासों से ऐसा बरताव क्यों करता है, तेरे दासों को पूवाल तो दिया ही नहीं, और वे हमसे कहते हैं कि इटे बनाओ, इटे बनाओ, और तेरे दासों ने भी मार खाई है, परंतु दोश तेरे ही लोगों का है। फिरोन न जाकर अपना काम करो और पुवाल तुमको नहीं दिया जाएगा, परंतु इटों की गिंती पूरी करनी पड़ेगी। जब इसराइलियों के सरदारों ने यह बात सुनी कि उनकी इटों की गिंती न घटेगी और प्रति दिन उतना ही काम पूरा करना पड़ेगा, तब वे जा के सन्मुक से बाहर निकलाए, तब मूसा और हारुन जो उनसे भेट करने के लिए खड़े थे, उन्हें मिले, और उन्होंने मूसा और हारुन से कहा, यहोवा तुम पर दुष्टी करके न्याय करे, क्योंकि तुमने हमको फिरोन और उसके करमचारियों की दुष्टी में ग हे प्रभु, तुने इस परजा के साथ ऐसी बुराई क्यों की और तुने मुझे यहां क्यों भेजा, जबसे मैं तेरे नाम से फिरोन के पास बाते करने के लिए गया, तबसे उसने इस परजा के साथ बुरा ही व्यवार किया है, और तुने अपनी परजा का कुछ भी निर्गमन अध्याय छे निर्गमन अध्याय छे तब यहुआ ने मूसा से कहा अब तू देखेगा कि मैं फिरों से क्या करूंगा जिससे वह उनको बर्बस निकालेगा वह तो उन्हें अपने देश से बर्बस निकाल देगा और परमिश्वर ने मूसा से कहा कि मैं यहुआ हूँ मैं सरोशक्तिमान परमिश्वर के नाम से इब्राहिम, इसहाक और याकुब को दर्शन देता था परंतु यहुआ के नाम से मैं उन पर प्रगट न हुआ और मैंने उनके साथ अपनी वाचा दुढ़े की है अर्थात कनान देश जिसमें वे परदेश होकर रहते थे, उसे उन्हें दे दूँगा और इस्राइली जिन्हें मिस्री लोग दासतों में रखते हैं, उनका कराहना भी सुनकर मैंने अपनी वाचा को स्मरन किया है इस कारण तू इस्राइलियों से कहा कि मैं यहवा हूँ, और तुमको मिस्रीयों के बोज़्ों के नीचे से निकालूंगा, और उनके दासतों से तुमको छुडाऊंगा, और अपनी भुजा बढ़ाकर और भारी दंड देकर तुम्हे छुडालूंगा, और मैं तुमको जान लोगे कि मैं तुम्हारा परमिश्वर यहुआ हूँ, जो तुम्हें मिस्रियों के बोजों के नीचे से निकाल ले आया, और जिस देश के देने की शपत मैंने इबराहिम, इसहाक और याकुब से खाई थी, उसी में मैं तुम्हें पहुचा कर उसे तुम्हारा भाग कर मैं तो यहुआ हूँ, और ये बाते मुसा ने इस्राइलियों को सुनाए, परंतु उन्होंने मन की बैचेनी और दासतों की करूरता के कारण उसकी न सुनी, तब यहुआ ने मुसा से कहा, तु जाकर मिस्र के राजा फिरोन से कहा, कि इस्राइलियों को अपने देश में से निकाल जाने दे, और मुसा ने यहुआ से कहा, देख, इस्राइलियों ने मेरी नहीं सुनी, फिर, फिरोन मुझ भद्दे बोलने वाले की क्यों कर सुनेगा, और यहुआ ने मुसा और हारुन को इस्राइलियों और मिस्र के राजा फिरोन के लिए आग गया, इस अभिप्र से दी कि वे इस्राइलियों को मिस्र देश से निकाल ले जाये, उनके पित्रों के घरानों के मुख्य पुरूश यह है, इस्राइल के जेठा रुबेन के पुत्र हनोक, पल्लु, हैस्त्रोन और कर्मी थे, इनी से रुबेन के कुल निकले, और शिमून के पुत्र यमुयल, यामिन, ओहद, याकिन और सोहर थे, और एक कनानिस्त्री का बेटा शावल भी था, इन्हीं से शिमोन के कुल निकले, और लेवी के पुत्र जिनसे उनकी वईशावली चली है, उनके नाम ये है, अर्थात, गेर्शोन, कहात और मरारे, और लेवी की पूरी अवस्ता एक सो सैत वर्ष की हुई, गेर्शोन के पुत्र जिनसे उनका कुल चला लिबनी और शीमी थे, और कहात के पुत्र अमराम, इसहार, हेबरोन और उजियल थे, और कहात की पूरी अवस्ता एक सो सैतिस वर्ष की हुई, और मरारी के पुत्र महली और मुशी थे, लेवी के कुल जिनसे उनकी वन्शावली चली यही है, अम्राम ने अपनी फूफी योकेबेद को ब्याह लिया, और उससे हारुन और मुसा उत्पन्न हुए, और अम्राम की पूरियवस्ता एक सो सैतिस वर्ष की हुए, और इसहार के पुत्र कोरह, नेपेग और जिक्री थे, और उज्जियल के और सित्री थे, और हारुन ने अम्राम नादाब की बेटी और नहशोन की बहिन एलिशेवा को ब्याह लिया, और उससे नादाब, अभिहो, एलाजार और इत्मार उत्पन्न हुए, और कोरह के पुत्र असिर, एलकाना और अभिया साप थे, और इही से कोरहियों के कुल निक और हारुन के पुत्र एलाजार ने पुतियल की एक बेटी को ब्याह लिया, और उससे पिनहास उत्पन्न हुआ, जिससे उसका कुल चला, लेवियों के पित्रों के घहानों के मुख्य पुरुश यही है, हारुन और मुसा वही है, जिनको यहवा ने यहां आग्या दी, कि इ उनके जत्थों के अनुसार मिस्र देश से निकाल ले आए, यह वही मुसा और हारुन है, जिन्होंने मिस्र के राजा फिरोन से कहा, कि हम इस्राइलियों को मिस्र से निकाल ले जाएंगे, जब यहुआ ने मिस्र देश में मुसा से यह बात कही कि मैं तो यहुआ हूँ इसलिए जो कुछ मैं तुम से कहूंगा वह सब मिस्र के राजा फिरौन से कहना और मुसा ने यहुआ का उत्तर दिया और कि मैं तो बोलने में भद्दा हूँ और फिरौन क्यों कर मेरी निर्गमन अध्याय साथ तब यहवा ने मूसा से कहा सुन मैं तुझे फिरोन के लिए परमिश्वर सा ठैराता हूँ और तेरा भाई हारून तेरा नभी ठैरेगा जो जो आग्या मैं तुझे दू वही तू कहना और हारून उसे फिरोन से कहेगा जिससे वह इस्राइलियों को अपने देश से निकल जाने दे और मैं फिरोन के मन को कठोर कर दूँगा और अपने चिन्ध और चमतकार मिस्र देश में बहुत से दिखाओंगा तो भी फिरोन तुम्हारी न सुनेगा और मैं मिस्र देश पर अपना हाथ बढ़ा कर मिस्रियों को भारी दंड दे कर अपनी सेना अर्थात अपनी इस्राइली प्रजा को मिस्र देश से निकाल लूँगा और जब मैं मिस्र पर हाथ बढ़ा कर इस्राइलियों को उनके बीच से निकाल दूँगा तब मिस्री जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ तब मुसा और हारुन ने यहवा की आग्या के अनुसार ही किया और जब मुसा और हारुन फिरों से बात करने लगे तब मुसा तो 80 वर्ष का और हारुन 83 वर्ष का था। फिर यहवा ने मुसा और हारुन से इस प्रकार कहा कि जब फिरों तुमसे कहे कि अपने प्रमान का कोई चमतकार दिखाओ तब तू हारुन से कहना कि अपनी लाठी क लेकर फिरोन के सामने डाल दे कि वहां अजगर बन जाए तब मुसा और हरुन ने फिरोन के पास जाकर यहवा की आग्या के अनुसार किया और जब हरुन ने अपनी लाठी को फिरोन और उसके करमचारी के सामने डाल दिया तब वहां अजगर बन गया तब फिरोन ने पंडित और टोना करने वालों को बुलवाया, और मिस्र के जादूगरों ने आकर अपने-पने मन्तर-तंतर से वैसा ही किया, उन्होंने भी अपने-पनी लाठी को डाल दिया, और वे भी अजगर बन गए, पर हरुन की लाठी उनकी लाठीयों को निगल गई, परंतु फिरोन का मन और हटिला हो गया और यहोवा के वचन के अनुसार उसने मुसा और हरुन की बातों को नहीं माना तब यहोवा ने मुसा से कहा फिरुन का मान कठोर हो गया है और वह प्रजा को जाने नहीं देता इसलिए बिहान को फिरुन के पास चा वह तो जल की ओर बाहर जाएगा और जो प्रशात में लिये हुए नील नदी के तट पर उससे भीट करने के लिए खड़ा रहना, और उससे इस प्रकार कहना कि इबरियों के परमिश्वर यहवा ने मुझे यह कहने के लिए तेरे पास भेजा है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि जिससे वे जंगल में मेरी उपास ना करे, और अब तक तुने मेरा कहना नहीं माना, यहवा यह कहता है, इससे तु जान लेगा कि मैं ही परमिश्वर हूँ, देख, मैं अपने हाथ की लाठी को नील नदी के जल पर मारूंगा, और जल लोहु बन जाएगा, और जो मचलिया नील नदी में है, वे मर ज गीगी, और नदी का पानी पीने के लिए मिस्टियों का जी न चाहेगा, फिर यहवा ने मुसा से कहा, हारुन से कहा, कि अपनी लाठी लेकर मिस्ट देश में जितना जल है अर्थात, उनकी नदिया, नहरे, जीले, पोखरे, सब के उपर अपना हाथ बढ़ा, कि उनका जल लोहु बन जाए, और सारे मिस्ट देश में काठ और पत्थर दोनों भाती के जल पात्रों में लोहु ही लोहु हो जाएगा, तब मुसा और हारुन ने यहवा की आग्याही के अनुसार किया, अर्थात, उसने लाठी को उठा कर फिरोन और उसके करमचारियों के देखते नी नदी का सब जल लोहु बन गया, और नील नदी में जो मचलिया थी, वे सब मर गई, और नदी से दुरगंद आने लगी, और मिस्री लोग नदी का पानी न पी सके, और सारे मिस्ट देश में लोहु हो गया, तब मिस्र के जादुगरों ने भी अपने मंतरतंत्रों से वैसा ही किया, तो भी फिरोन का मन हटिला हो गया, और यहवा के कहने के अनुसार उसने मूसा और हरुन की न मानी, फिरोन ने इस पर भी ध्यान नहीं दिया, और मुहफेर के अपने घर में चला गया, और सब मिस्री लोग पीने के जल के लिए नील नदी के आसपास खोदने लगे क्योंकि वे नदी का जल नहीं पी सकते थे, और जब यहवा ने नील नदी को मारा था, तब से साथ दिन हो चुके थे। पास जाकर कहा, यहवा तुझ से इस प्रकार कहता है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, जिससे वे मेरी उपास ना करे, और यदि उन्हें जाने न देगा, तो सुन, मैं मेंधक भेज कर तेरे सारे देश को हारी पहुचाने वाला हूँ, और नील नदी मेंधकों से भर जाएगी, और वे तेरे भावन में और तेरे बिच्छोने पर, और तेरे करमचारियों के घरों में और तेरी प्रजा पर पर तेरे तंदुरों और कठोतियों में भी चड़ जाएगी, और तुझ पर और तेरी प्रजा और तेरे करमचारियों सभू पर मेंधक चड़ जाए बढ़ा कर मेंधिकों को मिस्र देश पर चढ़ा ले आए। तब हारुन ने मिस्र के जलाशोय के उपर अपना हाथ बढ़ाया और मेंधिकों ने मिस्र देश पर चढ़ कर उसे चा लिया। और जागुगर भी अपने तंत्र मंत्रों से उसी प्रकार मिस्र देश पर मेंधक यहुआ से बिंती करो कि वहां मेंधकों को मुझसे और मेरी प्रजा से दूर करे और मैं इस्राइली लोगों को जाने दूंगा जिससे वे यहुआ के लिए बलिदान करें। तब मुसा ने फिरोन से कहा इतनी बात पर तुम मुझ पर तेरा घमंडर है। अब मैं तेरे और तेरे करमचारिय और प्रजा के निमित तक कब बिंती करू कि यहुआ तेरे पास से और तेरे घरों में से मेंधकों को दूर करें और वे केवल नील नदी में पाए जाएं। उसने कहा कल उसने कहा तेरे वच्चन के अनुसार होगा जिससे तुझे यह ग्यात हो जाएगा कि हमारे परमिश्वर यहवा के तुल्य कोई दूसरा नहीं है। और मैंधक तेरे पास से और तेरे घरों में से और तेरे करमचारियों और प्रजा के पास से दूर होकर केवल नदी में रहेंगे। तब मूसा और हारुन फिरों के पास से निकल गए। और मूसा ने उन मैंधकों के विशय यहवा की दोहाई दी जो उसने फिरों पर भेजे थे। और यहवा ने मूसा के कहने के अनुसार किया। और मैंधक घरों और आंगनों और खेतों में मर गए। और लोगों ने इकटे करके उनके धेर लगा दिये और सारा देश दुरगंद से भर गया। परंतु जब फिर उनने देखा कि अब आराम मिला है तब यहवा के कहने के अलुसार उसने फिर अपने मन को कठोर किया और उनकी न सुनी। फिर यहवा ने मूसा से कहा हरुन को आग्या दे कि तू अपनी लाठी बढ़ा कर भूमी की धूल पर मार जिससे वह मिस्र देश भर में कुटकिया बन जाए और उन्होंने वैसा ही किया। अर्थात हारुन ने लाठी को ले हाथ बढ़ा कर भूमी की धूल पर मारा। तब मनुष्य और पशु दोनों पर कुटकिया हो गई। बरन सारे मिस्र देश में भूमी की धूल कुटकिया बन गई। तब जादुगरों ने चाहा कि अपने मंतर तंत्रों के बल से हम भी कुटकिया ले आए। परंतु यहां उनसे न हो सका। और मनुष्य और पशु दोनों पर कुटकिया बन ही रही। तब जादुगरों ने फिरोन से कहा यह तो परमिश्वर के हाथ का काम है। तो भी यहवा के कहने के अनुसार फिरोन का मन कठोर होता राया। और उसने मूसा और हरुन की बात न मानी। फिर यहवा ने मूसा से कहा बीहान को तड़के उठकर फिरोन के सामने खड़ा जलकी ओर आएगा, और उससे कहना कि यहवा तुझसे यह कहता है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि वे मेरी उपास ना करे, यदि तु मेरी प्रजा को न जाने देगा, तो सुन, मैं तुझ पर और तेरे कर्मचारियों, और तेरी प्रजा पर और तेरे घरों में जु उस दिन मैं गोशेन देश को जिसमें मेरी प्रजा रहती हैं अलग करूंगा और उसमें डासों के जुंड न होंगे जिससे तू जान ले कि पूत्वी के बीच में मैं ही यहवा हूँ और मैं अपनी प्रजा और तेरी प्रजा में अंतर ठहराऊंगा यह चिन्ध कल होगा और यहवा ने वैसा ही किया और फिरोन के भवन और उसके करमचारियों के घरों में और सारे मिस्र देश में दासों के जुंड के जुंड भर गए और दासों के मारे वह देश नाश हुआ तब फिरोन ने मुसा और हारुन को बुलवा कर कहा तुम जाकर अपने परमेशर के मुसा ने कहा, ऐसा करना उचित नहीं, क्योंकि हम अपने परमिश्वर यहवा के लिए मिस्रियों की ग्रुनित वस्तु बलिदान करेंगे, और यदि हम मिस्रियों के देखते उनकी ग्रुनित वस्तु बलिदान करें, तो क्या वे हमको पत्थरवाह न करेंगे? हम जंगल में तीन दिन के मार्ग पर जाकर अपने परमिश्वर यहवा के लिए जैसा वह हमसे कहेगा वैसा ही बलिदान करेंगे। फिरोन ने कहा मैं तुमको जंगल में जारी दूँगा कि तुम अपने परमिश्वर यहवा के लिए जंगल में बलिदान करो केवल बहुत दूर न जाना और मेरे लिए बिंती करो। तब मुसा ने कहा सुन मैं तेरे पास से बाहर जाकर यहवा से बिंती करूँगा कि डासों के जुंड तेरे और तेरे करमचारियों और प्रजा के पास से कल ही दूर हो। पर फिरोन आगे को कपट करके हमें यहवा के लिए बलिदान करने को जाने देने के लिए नहीं न करे। सो मुसा ने फिरोन के पास से बाहर जाकर यहवा से बिंती की और यहवा ने मुसा के कहे के अनुसार दासों के जुंडों को फिरोन और उसके करमचारियों और उसकी प्रजासे दूर किया यहां तक कि एग भी न रहा तब फिरोन ने इस बार भी अपने मन को सुनने किया और उ निर्गमन अध्याय नव फिर यहवा ने मूसा से कहा, फिर उनके पास चाकर कहा कि इब्रियों का परमेश्वर यहवा तुछ से इस प्रकार कहता है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि मेरी उपास ना करे, और यदि तु उन्हें जाने न दे, और अब भी पकड रहे, तो सुन, तेरे जो घोड़े, गधे, उन्ट, गायबैल, भेडबक्रिया, आधी पशु मैदान में है, उन पर यहवा का हाथ ऐसा पड़ेगा, कि बहुत भारी मरी होगी, और यहवा इस्राइलियों के पशु में और मिस्रियों के पशु में ऐसा अंतर करेगा, कि जो इस्राइलियों के हैं, उन में से कोई भी न मरेगा, फिर यहवा ने यह कहिकर एक समय ठहराया, कि मैं यह काम इस देश में कल करूंगा, दूसरे दिन यहवा ने ऐसा ही किया, और मिस्र के तो सब पशु मर गये, परन्तु इस्राइलियों का एक भी पशु न मरा, और फिरोन ने लोगों को भेजा, पर इस्राइलियों के पशु वो में से एक भी नहीं मरा था, तो भी फिरोन का मन सुन हो गया, और उसमें उन लोगों को जाने न दिया, फिर यहवा ने मूसा और हारुन से कहा, तुम दोनों भट्टी में से एक-एक मुठी राख लेलो, और मूसा उसे फिरोन के सामने आकाश की ओर उड़ा दे, तब व वह सुक्ष्म धूल होकर सारे मिस देश में मनुषों और पशु दोनों पर फोफले और फोडे बन जाएगी, सो वे भट्टी में की राख लेकर फिरोन के सामने खड़े हुए, और मूसा ने उसे आकाश की ओर उड़ा दिया, और वह मनुषों और पशु दोनों पर फोफल और फोडे बन गई, और उन फोडों के कारण जादुगर मूसा के सामने खड़े न रहे सके, क्योंकि वे फोडे जैसे सब मिस्रियों के वैसे ही जादुगरों के भी निकले थे, तब यहवा ने फिरोन के मन को पठोर कर दिया, और जैसा यहवा ने मूसा से कहा था, उसने उनकी न सुनी, फिर यहवा ने मूसा से कहा, बिहान को तड़के उठकर फिरोन के सामने खड़ा हो, और उससे कहा इब्रियों का परमेश्वर यहवा इस प्रकार कहता है, कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि वे मेरी उपास ना करे, नहीं तो अपकी बार मैं तुझ पर और तेरे करमचारिय और तेरी प्रजा पर सप्रकार की विपतिया डालोंगा, जिससे तु जान ले कि सारी पूथ्वी पर मेरे तुल्य कोई दूसरा नहीं है, मैंने तो अभी हाद बढ़ा कर तुझे और तेरी प्रजा को मरी से मारा होता, और तु पूथ्वी पर से सत परन्तु सच्मुच मैंने इसी कारण तुझे बनाय रखा है कि तुझे अपना सामर्थ दिखाओ और अपना नाम सारी पृत्वी पर प्रसिद्ध करूप। दिन से लेकर अप तक कभी नहीं पड़े। पर जिन्होंने यहवा के वचन पर मान ना लगाया, उन्होंने अपने सेव को और पश्यों को मैदान में रहने दिया। तब यहवा ने मुसा से कहा अपना हाथ आकाश की ओर बढ़ा, कि सारे मिस्र देश के मनुष्यों, पश्यों और खेतों की सारी उपच पर ओले गिरे। तब मुसा ने अपनी लाठी को आकाश की ओर उठाया, और यहवा मेग गर जाने और ओले बरसाने लगा, और आग पृत्वी तक आती रही। इस प्रकार यहवा ने मिस्र देश पर ओले बरसाये, और जो ओले गिरते थे, उनके साथ आग भी मिली हुई थी, और वे ओले इतने भारी थे, कि जब से मिस्र देश पसा था, तब से मिस्र पर ऐसे ओले कभी न गिरे थे। इसलिए मिस्र भर के खेतों में क्या मनुश्य, क्या पश्य। जितने थे सब ओलो से मर गए, और ओलो से खेत की साय उपज नश्ट हो गई, और मैदान के सब रुक्ष भी तूट गए, केवल गोशेन देश में जहां इसराइली बसते थे, ओले नहीं गिरे, तब फिरोन ने मुसा और हरुन को बुलवा भेजा, और उन से कहा कि इस पार मैंने पाप किया है, यहोवा धर्मी है, और मैं और मेरी प्रजा अधर्मी है, मेगु का गरजना और ओलों का बरसना तो बहुत हो गया, अब भविश्य में यहोवा से बिंती करो, तब मैं तुम लोगों को जान और तुम न रोके जाओगे। मुसा ने उससे कहा, नगर से निकलते ही मैं यहवा की ओर हाथ फैलाओंगा। तब बादल का गरजना बंद हो जाएगा। और ओले फिर न गिरेंगे। इससे तु जान लेगा कि पृत्वी यहवा ही की है। तो भी मैं जानता हूँ कि न तो भे मानेंगे। सन और जव तो ओलो से मारे गए क्योंकि जव की बाले निकल चुकी थी और सन के फूल लगे हुए थे। पर गेहूं और कठिया गेहूं जो बढ़े न थे इस कारण वे मारे न जाए। जब मुसा ने फिरोन के पास से नगर के बाहर निकल कर यहवा की ओर हा बंद हुआ और फिर बहुत मेह भूमी पर न पड़ी। यह देख कर कि मेह और ओलो और बादल का गरजना बंद हो गया, फिरोन ने अपने करमचारियों समेत फिर अपने मन को कठोर करके पाप किया। और फिरोन का मन हटिला हो गया। और उसने इस्राइलियों को जाने न जैसा कि यहवा ने मूसा के द्वारा कहलवाया था। जैसा कि यहवा ने मिस्रियों को इसलिए कठोर कर दिया है कि अपने चिन्ध उनके बीच में दिखलाओ। और तुम लोग अपने बेटों और पोतों से इसका वर्नन करो कि यहवा ने मिस्रियों को कैसे ठटों में उड़ाया और अपने क्या-क्या चिन्ध उनके बीच प्रग कर कहा कि इब्रियों का परमिश्वर यहुआ तुझसे इस प्रकार कहता है कि तू कब तक मेरे सामने दिन होने से संकोच करता रहेगा? मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, कि वे मेरी उपास ना करे। यली तु मेरी प्रजा को जाने न दे, तो सुल, कल मैं तेरे देश में तिडिया ले आऊँगा, और वे धर्ती को ऐसा चालेंगी, कि वह देखना पड़ेगी, और तुम्हारा जो कुछ ओलों से बच रहा है, उसको वे चट कर जाएगी, और तुम्हारे जिकने वुक्ष मैदान में लगे है, उनको भी वे चट कर जाएगी, और वे तेरे और तेरे सारे करमचारियों, निदान, सारे मिस्रियों के घरों में भर जाएगी. इतनी तिड़िया तेरे बाबदादों ने वा उनके पुर्खाओं ने जब से पुत्वी पर जन में तब से आज तक कभी न देखी और वह मुह फेर कर फिरोन के पास से बाहर गया तब फिरोन के करमचारी उससे कहने लगे वह जन कब तक हमारे लिए फंदा बना रहे गया उन मनुश्यों को जाने दे कि वे अपने परमिश्वर यहवा की उपास ना करे क्या तू अब तक नहीं जानता कि सारा मिस्वर देश नाश हो गया है तब मुशा और हरुन फिरोन के पास फिर बुलवाए गये और उसने उन से कहा चले जाओ अपने परमिश्वर यहवा की उपास ना करो परुन तू वे जो जाने वाले हैं कौन-कौन है मुशा ने कहा हम तो बेटो बेटियो भेडवक्रियो गाय बयलो समेत बरन बच्चों से बुढ़ों तक सब के सब जाएंगे क्योंकि हमें यहवा के लिए पर्ब करना है उसने इस प्रकार उन से कहा यहवा तुम्हारे संग रहे जबकि मैं तुम्हें बच्चों समेत जाने देता हूँ देखो तुम्हारे आगे को बुराई है नहीं ऐसा नहीं होने पाएगा तुम पुरुशी जाकर यहवा की उपास ना करो तुम यही तो चाहते थे और वे फिरोन के सन्मुख से निकाल दिये गए तब यहवा न जितना अन्न आदी ओलो से बचा है सब को चट कर जाए और मुसा ने अपनी लाठी को मिस्र देश के ऊपर बढ़ाया तब यहवा ने दिन भर और रात भर देश पर पुरुवाई बहाई और जब भोर हुआ तब उस पुरुवाई में टिड्डी आई और टिड्डियों ने चड़ के मिस्र देश के सारे स्थानों में बसे रा किया उनका दल बहुत भारी था बरन न तो उनसे पहले ऐसी टिड्डी आई थी और न उनके पीछे ऐसी फिर आईगी वे तो सारी धर्ती पर चा गई यहां तक कि देश अंधेरा हो गया और उसका सारा अन्न आदी और कुछ ओलों से बचा था सब को उन्होंने चट कर दिया यहां तक कि मिस्र देश भर में न तो किसी व्रुक्षपर कुछ हरियाली रह गई और न खेत में अनाज रह गया तब फिर उन्न ने फुर्ती से मूसा और हरुन को बुलवा के कहा मैंने तो तुम्हारे परमिश्वर यहवा का और तुम्हारा भी अपराद किया है इसलिए अपकी बार मेरा अपराद क्षमा करो और अपने परमिश्वर यहवा से बिंती करो कि वह केवल मेरे उपर से इस मूत्यू को दूर करे तब मुसा ने फिरोन के पास से निकल कर यहवा से बिंती की तब यहवा ने टिड्डियों को उड़ाकर लाल समुद्र में डाल दिया और मिस्र के किसी स्थान में एक भी टिड्डी न रह गई तो भी यहवा ने फिरौन के मन को कठोर कर दिया जिससे उसने इस्राइलियों को जाने न दिया फिर यहवा ने मुसा से कहा अपना हाथ आकाश की ओर बढ़ा कि मिस्र देश के ऊपर अंधकार चा जाए ऐसा अंधकार की टटोला जा सके तब मुसा ने अपना हाथ आकाश की ओर बढ़ाया और सारे मिस्र देश में तीन दिन तक घोर अंधकार चाया तीन दिन तक न तो किसी ने किसी को देखा और न कोई अपने स्थान से उठा गरों में उजिया ला रहा, तब फिरोन ने मूसा को बुलवा कर कहा, तुम लोग जाओ, यहवा की उपास ना करो, अपने बालकों को भी संग ले जाओ, केवल अपनी भेडबक्री और गाय बैलों को छोड़ जाओ, मूसा ने कहा, तुमको हमारे साथ मेलबली और होमबली के पशु भी देने पड़ेगे, जिन्हें हम अपने परमिश्वर यहवा के लिए चढ़ाए, इसलिए हमारे पशु भी हमारे संग जाएंगे, उनका एक खूर तक न रह जाएगा, क्योंकि उन्ही में से हमको अपने परमिश्वर यहवा की उपासना का सामान लेना होगा, और हम जब तक वहाँ न पहुँचे, तब तक नहीं जानते कि क्या-क्या लेकर यहवा की उपासना करनी होगी, पर यहवा ने फिरोन का मन हटिला कर दिया, जिससे उसने उन्हें फिर जाने न दिया, तब फिरोन ने उससे कहा, मेरे सामने से चला जा, और सचेत रह, मुझे मुख दिखलाए, उसी दिन तु मारा जाएगा, मुशा ने कहा, कि तुने ठीक कहा है, मैं तेरे मुख को फिर कभी न देखूँगा, निर्गमन अध्याए ग्या रह, निर्गमन अध्याए ग्या रह, फिर यहवा ने मुशा से कहा, एक और विपत्ती मैं फिरोन और मिस्देश पर डालता हूँ, उसके पश्चात वह तुम लोगों को वहां से जाने देगा, और जब वह जाने देगा, तब तुम सभों को निश्चे निकाल देगा, मेरी प्रजा को मेरी यहा अग्या सुना, कि एक एक पुरुष अपने अपने पडोसी और एक एक स्त्री अपने अपनी पडोसीं से सोने चांदी के गहने मांग ले, तब यहवा ने मिस्रियों को अपनी प्रजा पर दयालू किया, और इससे अधिक वह पुरुष मूसा मिस्र देश में फिरोन के कर्मचारियों और साधरन लोगों की दुरुष्टी में अती महान था, फिर मूसा ने कहा, यहवा इस प्रकार कहता है कि आधिरात के लगभग मैं मिस्र देश के बीच में होकर चलूँगा, तब मिस्र में सिहासन पर विराजने वाले फिरोन से लेकर, चक्की पीषने वाली दासी तक के पहलोठे, बरन पशुव तक के सब पहलोठे मर जाएंगे और सारे मिस्र देश में बड़ा हाहाकार मचेगा, यहा तक कि उसके समान न तो कभी हुआ और न होगा, पर इस्राइलियों के विरुद्ध क्या, मनुष्य क्या, पशु क्या, किसी पर कोई कुत्ता भी न भोकेगा, जिससे तुम जानलो कि मिस्रियों और इस्राइलियों मे मैं यहोवा अंतर करता हूँ. तब तेरे ये सब कर्मचारी मेरे पास आ मुझे दंडवत करके यह कहेंगे कि अपने सब अनुचरो समेत निकल जा और उसके पश्चात मैं निकल जाऊँगा. यह कहिकर मुझे बड़े क्रोध में फिरोन के पास से निकल गया. यहोवा ने मुझे से कहे दिया था कि फिरोन तुम्हारी न सुनेगा क्योंकि मेरी इच्छा है कि मिस्र देश में बहुत से चमतकार करू. मुझे और हरुन ने फिरोन के सामने ये सब चमतकार किये, पर यहोवा ने फिरोन का मन और कठीन और कठोर कर दिया. सो उसने इस्राइलियों को अपने देश से जाने न दिया. निर्गमन अध्याय बारह फिर यहोवा ने मिस्र देश में मूसा और हरुन से कहा कि यह महिना तुम लोगों के लिए आरंभका ठेरे, अर्थात वर्ष का पहला महिना यही ठेरे. इस्राइल की सारी मंडली से इस प्रकार कहो कि इसी महिने के दस्वे दिन को तुम अपने अपने पितरों के घरानों के अनुसार घराने के पीछे एक-एक मेमना ले रखो. और यदि किसी के घराने में एक मेमने के खाने के लिए मनुष्य कम हो, तो वह अपने सक्थ से निकट रहने वाले पड़ोसी के साथ प्राणियों की गिंती के अनुसार एक मेमना ले रखे. और तुम हर एक के खाने के अनुसार मेमने का हिसाब करना. तुम्हारा मेमना निर्दोष और पहले वर्ष का नर हो, और उसे चाहे भेडों में से लेना, चाहे बक्रियों में से, और इस महिने के चवधवे दिन तक उसे रख छोड़ना. और उस दिन गोधूली के समय इसराइल की सारी मंडली के लोग उसे बली करे. तब वे उसके लोहु में से कुछ लेकर, जिन घरों में मेमनों को खाएगे, उसके द्वार के दोनों अलंगों और चवखट के सीरे पर लगाए. और वे उसके मास को उसी रात आग में भूंच कर अखमीरी रोटी और कडवे साखपात के साथ खाए. उसको सीर, पैर और अत्रडियों समेत आग में भूंच कर खाना, कच्चा वा जल में कुछ भी पका कर न खाना. और उसमें से कुछ बिहान तक न रहने देना. और यदि कुछ बिहान तक रह भी जाए, तो उसे आग में जला देना. और उसके खाने की यह विधी है, कि कमर बांधे, पाव में जूती पहने और हाथ में लाठी लिये हुए उसे पूर्ती से खाना. वह तो यहवा का परव होगा, क्योंकि उस रात को मैं मिस्र देश के बीच में होकर जाओंगा, और मिस्र देश के क्या मनुष्य, क्या पश्यू, सब के पहलोठों को मारूंगा, और मिस्र के सारे देवताओं को भी मैं दंड दूंगा. मैं तो यहवा हूँ, और जिन घरों में तुम रहोगे, उन पर वह लोहु तुमारे निमित्त चिन्न ठहरेगा. अर्थात, मैं उस लोहु को देख कर तुमको छोड़ जाओंगा, और जब मैं मिस्र देश के लोगों को मारूंगा, तब वह विपत्ति तुम पर न और वह दिन तुमको स्मरन दिलाने वाला ठहरेगा, और तुम उसको यहवा के लिए पर्व करके मानना, वह दिन तुमारी पिढियों में सदाकी विधी जान कर पर्व माना जाए, साथ दिन तक अखमीरी रोटी खाया करना, उसमें से पहले ही दिन अपने अपने घर में से उठा डालना, वरन, जो कोई पहले दिन से लेकर साथवे दिन तक कोई खमीरी वस्तु खाये, वह प्रानी इसराइलियों में से नाश किया जाए, और पहले दिन एक पवित्र सभा, और साथवे दिन भी एक पवित्र सभा करना, उन दोनों दिनों में कोई काम न किया जाए, केवल जिस प्राणी का जो खाना हो उसके काम करने की आग्या है। इसलिए तुम बिना खमीर की रूटी का परव मानना, क्योंकि उसी दिन मानो मैंने तुमको दलडल करके मिस्र देश से निकाल दिया है। इस कारण वह दिन तुम्हारी पिडियों में सदा की विधी चान कर मा जाए। पहले महिने के चवधवे दिन की सांज से लेकर 21 दिन की सांज तक तुम आखमीरी रूटी खाया करना। साथ दिन तक तुम्हारे घरों में कुछ भी खमीर न रहे। बरन जो कोई किसी खमीरी वस्तु को खाये, चाहे वह देशी हो, चाहे परदेशी, वह प्रानी इसराइलें की मंडली से नाश किया जाए, और कोई खमीरी वस्तु न खाना, अपने सब घरों में बिना खमीर की रूटी खाया करना। तब मूसा ने इसराइल के सब पुर्णियों को बुला कर कहा, तुम अपने-पने कुल के अलुसार एक-एक मेमना अलग कर रखो, और फ उसी तसलेक में के लोहो के द्वार के चोखट के सीरे और दोनों अलंगों पर कुछ लगाना, और भोर तक तुम में से कोई घर से बाहर न निकले, क्योंकि यहोवा देश के बीच होकर मिस्रियों को मारता जाएगा, इसलिए जहां-जहां वहां चोखट के सीरे और दोनों अलंगों पर उस लोहो को देखेगा, वहां-वहां वहां उस द्वार को छोड़ जाएगा, और नाश करने वाले को तुमारे घरों में मारने के लिए न जाने देगा, फिर तुम इस विधी को अपने और अपने वंश के लिए सदा की विधी जान कर माना करो, जब तुम उस देश में जिसे यहोवा अपने कहने के अनुसार तुमको देगा प्रवेश करो, तब वहां काम किया करना, और जब तुमारे लड़के बाले तुमसे पूछे कि इस काम से तुमारा क्या मतलब है, तब तुम उनको यहां उत्तर देना, कि यहोवा ने जो मिस्रियों के मारने के समय मिस्र में रहने वाले हम इसराइलियों के घरों को छोड़कर हमारे घरों को बचाया, इसी कारण उसके फसर का यह बलिदान किया जाता है, तब लोगों ने सिर जुखा कर दंडवत की, और इसराइलियों ने जाकर जो आग्या यहोवा ने मूसा और हारुन को दी थी, उसके अनुसार किया, और ऐसा हुआ कि आधी रात को यहोवा ने मिस्र देश में सिहासन पर विराजने वाले फिरों से लेकर गड़े में पड़े हुए बंधुए तक सब के पहलोठों को बरन पशोतक के सब पहलोठों को मार डाला, और फिरों राथी को उठ पैठा, और उ इस्र में बड़ा हाहाकार मचा, क्योंकि एक भी ऐसा घर न था, जिसमें कोई मरा न हो, तब फिरों ने राथी राथ में मूसा और हारुन को बुलवा कर कहा, तुम इस्राइलियों समेत मेरी प्रजा के बीच से निकल जाओ, और अपने कहने के अनुसार जाकर यहोवा की उ अशिर्वात दे जाओ, और मिस्री जो कहते थे कि हम तो सब मरमिटे हैं, उन्होंने इस्राइली लोगों पर दवाव डाल कर कहा, कि देश से जटपट निकल जाओ, तब उन्होंने अपने गुंधी गुंधाए आटे को बिना खमिर दिये ही कठोतियों समेत कपड़ों में बांध के अपने अपने कंधे पर डाल लिया, और इस्राइलियों ने मूसा के कहने के अनुसार मिस्रीयों से सोने चांदी के गहने और वस्त्र मांग लिये, और यहवा ने मिस्रीयों को अपनी प्रजा के लोगों पर ऐसा दयालू किया, कि उन्होंने जो जो मांगा, वह इस प्रकार इस्राइलियों ने मिस्रियों को लूट लिया। तब इस्राइली रामसे से कूच करके सुकोत को चले। और बालबच्चों को छोड़ वे कोई 6 लाख पुरुश प्यादे थे। और उनके साथ मिली जुली हुई एक भीड गई। भेडबकरी, गायबयल बहुत से पशु भी गए। और जो गुंधा आटा वे मिस्र से साथ ले आये, उसकी उन्होंने बिना खमीर दिये रोटिया कवन बनाई। क्योंकि वे मिस्र से ऐसे बरबस निकल गए कि उन्हें अवसर भी न मिला कि मार्ग में खाने के लिए कुछ पका सके। इसी कारण वहां गुं उन 430 वर्षों के बीतने पर ठीक उसी दिन यहोवा की सारी सेना मिस्र देश से निकल गई। यहोवा इसरायलियों को मिस्र देश से निकाल लाया। इस कारण वह रात उसके निमित्त मानने के अतियोग्य है। यहां यहोवा की वही रात है जिसका पिढ़ी-पिढ़ी से मा अनना इसरायलियों के लिए अति आवश्य है। फिर यहोवा ने मूसा और हारुन से कहा परव की वीधी यहां है कि कोई परदेशी उसमें से न खाए। पर जो किसी का मोल लिया हुआ दास हो और तुम लोगों ने उसका खतना किया हो वह तो उसमें से खा सकेगा। पर आना एक ही घर में हो अर्थात तुम उसके मास में से कुछ घर से बाहर न ले जाना। और बली पशु की कोई हड़ी न तोड़ना। परव का मानना इसरायल की सारी मंडली का कर्तव्य कर्म है। और यदि कोई परदेशी तुम लोगों के संग रहकर यहोवा के लिए परव क मनाना चाहे तो वह अपने यहा के सब पुरुशों का खतना कराए। तब वह समी पाकर उसको माने और वह देशी मनुश के तुल्ले ठहरेगा। पर कोई खतना रहित पुरुश उसमें से न खाने पाए। उसकी व्यवस्ता देशी और तुमारे बीच में रहने वाले परद को दी उसके अनुसार सारे इस्राइलियों ने किया। और ठीक उसी दिन यहा इस्राइलियों को मिस्तर देश से दल दल करके निकाल ले गया। मुशा से कहा कि क्या मनुश के क्या पशुके इस्राइलियों में से जितने अपनी अपनी मा के जेठे हो उन्हें मेरे लिए पवित्र मानना वह तो मेरा ही है। फिर मुशा ने लोगों से कहा इस दिल को समरन रखो जिसमें तुम लोग दासत्र के घर अर्थात मिस्तर से निकल आये हो। यहवा तो तुमको वहां से अपने हाथ के बल से निकाल लाया। इसमें खमीरी रोटी न खाई जाए। आबीब के महिने में आज के दिन तुम निकले हो। इसलिए जब यहवा तुमको कनानी, हित्ती, एमोरी, हिव्वी और यवुसी लोगों के देश में पहुचाएगा, जिसे देने की उसने तुम्हारे पुर्खाओं से शपत खाई थी और जिसमें दूध और मधु की धारा बैती है, तब तुम इसी महिने में परव करना, इसलिए जब यहवा के लिए परव मनाना, इन सातों दिनों में अखमीरी रूटी खाई जाए, बरन तुम्हारे देश भर में नखमीरी रूटी नखमीर तुम्हारे पास देखने में आये, और उस दिन तुम अपने अपने पुत्र को यह कहके समझा देना, कि यह तो हम उस उसी काम के कारण करते हैं, जो यहोवा ने हमारे मिसर से निकल आने के समय हमारे लिए किया था। फिर यह तुम्हारे लिए तुम्हारे हाथ में एक चिन्न होगा, और तुम्हारी आखों के सामने स्मरं करने वाली वस्तू ठहरे, जिससे यहोवा की व्यवस्ता तुम्हारे मुहों पर रहे, क्योंकि यहोवा ने तुम्हें अपने बलवंत हातों से मिस्र से निकाला है, इस कारण तुम इस विधी को प्रतिवर्ष नियत समय पर माना करना, फिर जब यहोवा उस शपत के अनुसार जो उसने तुम्हारे पुर्खाओं से और तुमसे भी खाई है, तुम्हें कनानियों के देश में पहुँचा कर उसको तुम्हें दे देगा, तब तुम्हें से जितने अपनी-पनी मा के जेठे हो, उनको और तुम्हारे पशों में ज पहलोटे की सन्ती मेमना देकर उसको छुडा लेना, और यदि तुम उसे छुडाना न चाहो, तो उसका गला तोड़ देना, पर अपने सब पहलोटे पुत्रों को बदला देकर छुडा लेना, और आगे के दिनों में जब तुम्हारे पुत्र तुमसे पूछे कि क्या यह क तो उनसे कहना कि यहोवा हम लोगों को दासतों के घर से अर्थात मिस्र देश से अपने हाथों के बल से निकालाया है। लोटे नर हैं, उन्हें हम यहोवा के लिए बलिदान करते हैं, पर अपने सब जेठे पुत्रों को हम बदला दे कर छुडा लेते हैं, और यहां तुम्हारे हाथों पर एक चिन्न सा और तुम्हारी भोहों के बीच टिका सा ठेरे, क्योंकि यहोवा हम लोगों को मिस्र से अप यद्यपी पलिष्टियों के देश में होकर जो मार्ग जाता है वह छोटा था, तो भी परमेश्वर यह सोचकर उनको उस मार्ग से नहीं ले गया, कि कहीं ऐसा न हो कि जब ये लोग लड़ाई देख तब पच्चता कर मिस्र को लवटाए, इसलिए परमेश्वर उनको चक् खिलाकर ला समुदर के जंगल के मार्ग से ले चला, और इस्राइली पांती बांदे हुए मिस्र से निकल गए, और मूसा युसुप की हड्डियों को साथ लेता गया, क्योंकि युसुप ने इस्राइलियों से यह कहिके कि परमेश्वर निश्चे तुम्हारी सूधी लेग उनको इस विशे की दुर्ण शक्वत खिलाई थी, कि वे उसकी हड्डियों को अपने साथ यहां से ले जाएंगे, फिर उन्होंने सुकोत से कूच करके जंगल की छोर पर एताम में डेराद दिया, और यहोवा उन्हें दिन को मार्ग दिखाने के लिए मेग के खंबे में औ उनके आगे-ागे चला करता था, जिससे वे रात और दिन दोनों में चल सके, उसने न तो बादल के खंबे को दिन में और न आख के खंबे को रात में लोगों के आगे से हटाया. निर्गमन अध्याए चवदह यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राइलियों को आग्यादे कि वे लवट कर मिगदोल और समुदर के बीच पिहा हिरोत के सनमुख बाल सपुन के सामने अपने डेरे काई खड़े करे, उसी के सामने समुदर के तट पर डेरे खड़े करे, तब फिरोन इस्राइलियों के विशे में सोचेगा कि वे देश के उलजनों में बचे हैं और जंगल में घिर गए हैं, तब मैं फिरोन के मन को कठोर कर दूँगा, और वह उनका पीछा करेगा, तब फिरोन और उसकी सारी सेना के द्वारा मेरी महिमा होगी, और मिस्री जान लेंगे कि मैं यहोवा हूँ, और उन्होंने वैसा ही किया, जब मिस्र के राजा को यह समाचार मिला, कि वे लोग भाग गए, तब फिरोन और उसके करमचारियों का मन उनके विरुद्ध पलड़ गया, और वे कहने लगे, हमने यह क्या किया, कि इस्राइलियों को अपनी सिवकाई से चुटकारा देकर जाने दिया, तब उसने अपना राथ जुतवाया, और अपनी सेना को संग लिया, उसने छेसो अच्छे से छिर राथ बरन मिस्र के सब राथ लिये, और उन सभों पर सरदार बै का पीछा किया, परंतु इसरायली तो बेखटके निकले चले जाते थे, पर फिर उनके सब घोडों और रथों और सवारों समेत, मिस्री सिना ने उनका पीछा करके, उन्हें जो पिहाही रोत के पास बाल सपोन के सामने समुद्र के तिर पर डेरे डाले पड़े थे, जा लिया जब फिरों निकटाया, तब इसरायलियों ने आखे उठा कर क्या देखा, कि मिस्री हमारा पीछा किये चले आ रहे हैं, और इसरायली अत्यमत डर गए, और चिला कर यहवा की दोवाई दी, और वे मुसा से कहने लगे, क्या मिस्र में कबरे न थी, जो तु हमको वहां से मरन के लिए जंगल में ले आया है, तुने हमसे यह क्या किया, कि हमको मिस्र से निकाल लाया, क्या हम तुमसे मिस्र में यही बात न कहते रहे, कि हमें रहने दे, कि हम मिस्रियों की सेवा करे, हमारे लिए जंगल में मरने से मिस्रियों की सेवा करनी अच्छी थी, मुसा ने लोगों से कहा, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो, जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हों, उनको फिर कभी न देखोंगे. यहोवा, आप ही तुम्हारे लिए लड़ेगा, इसलिए तुम चुपचाक रहो. तब यहोवा ने मुसा से कहा, तु क्यों मेरी दोवाई दे रहा है, इस्रायलियों को आज्या दे कि यहां से कूच करे, और तु अपनी लाठी उठाकर अपना हाथ समुदर के ऊपर बढ़ा, और वह दो भाग हो जाएगा, तब इस्रायली समुदर के बीच होकर स्थल ही स्थल पर चले जाएंगे, और सुन, मैं आप मिस्रियों के मन को कठोर करता हूँ, और वे उनका पीछा करके समुदर में घुस पड़ेंगे, तब फिरोन और उसके सारी सेना और रथो और स्वार के द्वारा मेरी महिमा होगी, और जब फिरोन और उसके रथो और स्वारों के द्वारा मेरी महिमा होगी, तब मिस्री जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ, तब परमिश्वर का दूत जो इस्रायली सेना के आगे-आगे चला करता था, जाकर उनके पीछे हो गया, और बादल क खंबा उनके आगे से हटकर उनके पीछे जा थेरा। इस प्रकार वह मिस्रियों की सेना और इसरायलों की सेना के बीच में आ गया। और बादल और अंधकार तो हुआ तो भी उससे रात को उन्हें प्रकाश मिलता रहा। और वे रात भर एक दुसरी के पास न आए। और मुसा ने अपना हाथ समुदर के उपर बढ़ाया। और यहवा ने रात भर प्रचंड पुरुवाई चलाए। और समुदर को दो भाग करके जल ऐसा हटा दिया जिससे कि उसके बीच सुखि भूमी हो गई। तब इसरायली समुदर के बीच स्थाल ही स्थाल पर होकर चले और जल उनकी दहिनी और बाई और दिवार का काम देता था। तब मिस्री अर्थात फिरोन के सब घोडे, रत और सवार उनका पीछा किये हुए समुदर के बीच में चले गए। और रात के पिछले पहर में यहवा ने बादल और आग के खंबे में से मिस्रियों की सेना पर दुष्की करके उन्हें घबरा दिया, और उसने उनके रतों के पहियों को निकाल डाला, जिससे उनका चलना कठीन हो गया। तब मिस्री आपस में कहने लगे, आओ, हम इस्राइलियों के सामने से भागे, क्योंकि यहवा उनकी ओर से मिस्रियों के विरुध युद्ध कर र सवारों पर फिर बहने लगे, तब मुसा ने अपना हाथ समुद्र के उपर बढ़ाया, और भोर होते होते क्या हुआ, कि समुद्र फिर जो का त्यो अपने बल पर आ गया, और मिस्री उल्टे भागने लगे, परंतु यहवा ने उनको समुद्र के बीच ही में जटक दिया, और जल के पलटने से जितने रत और सवार इस्राइलियों के पीछे समुद्र में आये थे, सो सब बरन फिरोन की सारी सेना उसमें डूब गई, और उसमें से एक भी न बचा, परंतु इस्राइली समुद्र के बीच स्थली स्थल पर होकर चले गए, और जल उनकी दहिनी और पाई दोनों और दिवार का काम देता था, और यहोवा ने उस दिन इस्राइलियों को मिस्रियों के वश से इस प्रकार चुड़वाया, और इस्राइलियों ने मिस्रियों को समुद्र के तक पर मरे पड़े हुए देखा, और यहोवा ने मिस्रियों पर जो अपना पराकरम उसको देखकर इस्राइलियों ने यहोवा का भैमानना और यहोवा की और उसके दास मुसा की भी पतीती की। उन्होंने कहा मैं यहोवा का गीत काऊंगा क्योंकि वह महाप्रतापी ठहरा है। घुडो समेथ सवारों को उसने समुद्र में डाल दिया है। यहोवा मेरा बल और भजन का विशय है। और वही मेरा उद्धार भी ठहरा है। मेरा परमेश्वर वही है। मैं उसी की स्तूति क मैं उसके लिए निवास्थान बनाऊंगा. मेरे पुरोजों का परमेश्वर वही है. मैं उसको सराहूंगा. यहवा योद्धा है. उसका नाम यहवा है. फिरोन के रतो और सेना को उसने समुद्र में डाल दिया. और उसके उत्तम से उत्तम रती लाल समुद्र में डूब गये गहरे जलने उन्हें धाप लिया, वे पत्थर की नाई गहरे स्थानों में डूब गए, हे यहोवा, तेरा दहिना हाथ शक्ति से महाप्रतापी हुआ, हे यहोवा, तेरा दहिना हाथ शत्रु को चक्ना चूर कर देता है, और तु अपने विरोधियों को अपने महाप्रताप से गिरा देता है। तु अपना कोप भढ़काता और वे भूसे की नाई भस्म हो जाते हैं। और तेरे नत्मों की सास से जल एकत्र हो गया। धाराये धेर की नाई थम गई। समुद्र के मध्य में गहिरा जल जम गया। मैं अपनी तलवार खिचते ही अपने हाच से उनको नाश कर डालूँगा। तुने अपने श्वास का पवन चलाया। तब समुद्र ने उनको धाप लिया। वे महाजल राश्ची से शीसे की नाई डूब गए। हे यहोवा। देताओं से तेरे तुल्य कौन है। तू तो करता है। तूने अपना दहिना हाथ बढ़ाया और पृत्वी ने उनको निगर लिया। अपनी करुणा से तूने अपनी छुड़ाय हुई प्रजा की अगोवाई की है। अपने बल से तू उसे अपने पवित्र निवास्थान को ले चला है। देश-देश के लोग सुनकर काप उठेंगे, पलिष्टियों के प्राणों के लाले पड़ जाएंगे, एदों के अधिपती व्याकुल होंगे, मोवाप के पहलवान थरथरा उठेंगे, सब कनान निवासियों के मन पिघल जाएंगे, उनमें डर और घबराहट समा जाएगा, तेरी बाह के प्रताप से वे पत्थर की नाई अबोल होंगे, जब तक हे यहोवा, तेरी प्रजा के लोग निकल न जाए, जब तक तेरी प्रजा के लोग जिनको तूने मोल लिया है, पार न निकल जाए, तू उन्हें पहुचा कर अपने निजभागवाले पहाड़ पर बसाएगा, यह वही स्थान है हे यहोवा, जिसे तूने अपने निवाज के लिए बनाया, और वही पवित्रस्थान है, जिसे हे प्रभु, तूने आप ही स्थिर किया है, यहोवा सदा सरवदा राज्य करता रहेगा, यह गीत गाने का कारण यह है कि फिरोन के घोडे, रथो और सवारो समेत समुद्र के चले गए, और यहोवा उनके ऊपर समुद्र का जल लोटा ले आया, परंतु इस्राइली समुद्र के बीच स्थली स्थल पर होकर चले गए, और हरुन की बहिन मरियम नाम नबिया ने हाथ में डफ लिया, और सब स्त्रिया डफ लिये नाचती होई, उसके पीछे हो ली, और मरियम उनके साथ साथ यह टेक गाती गई कि यहोवा का गीत काओ, क्योंकि वह महाप्रतापी ठैरा है, घुडो समेत सवारों को उसने समुद्र में डाल दिया है, तब मुसा इस्राइलियों को लाल समुद्र से आगे ले गया, और वे शूर नाम जंगल में आगे, और जंग एक स्थान पर पहुँचे, वहां का पानी खारा था, उसे वे पी न सके, इस कारण उस स्थान का नाम मारा पड़ा, तब वे यह कहकर मुसा के विरुद्ध बगबग करने लगे कि हम क्या पिये, तब मुसा ने यहोवा की दोहाई दी, और यहोवा ने उन्हें एक पौधा पतला दिया, जिससे जब उसने पानी में डाला, तब वह पानी मीठा हो गया, वही यहोवा ने उनके लिए एक विधी और नियम बनाया, और वही उसने यह कहकर उनकी परिक्षा की, कि यदि तु अपने परमिश्वर यहोवा का वच्चन तन मन से सुने, और जो उसकी दु पर कान लगाए, और उसकी सब विधियों को माने, तो जितने रोग मैंने मिस्रियों पर भेजे हैं, उनमें से एक भी तुझ पर न भेजूँगा, क्योंकि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ। तब वे एलिम को आये, जहां पानी के बारह सोते और सत्तर खज निर्गमन अध्याय सोलह फिर एलिम से कूच करके इसराइलियों की सारी मंडली, मिस्र देश से निकलने के महिने के दूसरे महिने के पंधरहवे दिन को सीन नाम जंगल में, जो एलिम और सीने परवत के बीच में हैं, आ पहुँची। जंगल में इसराइलियों की सारी मंडली मुसा और हारुन की विरुद्ध बक्चक करने लगी, और इसराइली उनसे कहने लगे कि जब हम मिस्र देश में मास्की हड्डियों के पास बैठ कर मनमाना भोजन खाते थे, तब यदि हम यहवा के हाथ से मार डाले भी जाते, तो उ सारे समाज को भूखो मार डालो, तब यहवा ने मुसा से कहा देखो, मैं तुम लोगों के लिए आकाश से भोजन वस्तु बरसाओंगा, और ये लोग प्रती दिन बाहर जाकर प्रती दिन का भोजन इकटा करेंगे, इससे मैं उनकी परिक्षा करूंगा, कि ये मेरी व्यव वस्ता पर चलेंगे की नहीं, और ऐसा होगा कि छटवे दिन वह भोजन और दिनों से जादा दुना होगा, इसलिए जो कुछ हुए उस दिन बटोरे उसे तयार कर रखे, तब मुसा और हारुन ने सारे इसराइलियों से कहा, सांच को तुम जान लोगे कि जो तुमको मिस्र देश से निकाल ले आया है, वह यहवा है, और भोर को तुम्हें यहवा का तेज देख पड़ेगा, क्योंकि तुम जो यहवा पर बढ़बढाते हो, उसे वह सुनता है, और हम क्या है, कि तुम हम पर बढ़बढाते हो, फिर मुसा ने कहा, यह तब होगा, जब यहवा को तुम्हें खाने के लिए मास और भोर को रोटी मनमाने देगा, क्योंकि तुम जो उस पर बढ़बढाते हो, उसे वह सुनता है, और हम क्या है, तुम्हारा बढ़बढाना हम पर नहीं, यहवा ही पर होता है, फिर मुसा ने हारुन से कहा, इसराइलियों की सारी मंडली को आग्या दे, कि यहवा के सामने बरन उसके समीप आवे, क्योंकि उसने उनका बढ़बढाना सुना है, और ऐसा हुआ कि जब हारुन इसराइलियों की सारी मंडली से ऐसी ही बाते कर रहा था, कि उन्होंने जंगल की ओर दुरुष्टी करके देखा, और उनको यहवा का बादल में दिखाई दिया, तब यहवा ने मूसा से कहा, इसराइलियों का बढ़बढाना मैंने सुना है, उनसे कहा, कि गोधुली के समय तुम मास खाओगे, और भोर को तुम रोटी से तुपत हो जाओगे, और तुम यह जान लोगे, कि मैं तुम्हारा परमिश्वर और ऐसा हुआ कि सांच को बटेरे आकर सारी चावनी पर बैट गई, और भोर को चावनी के चारो और ओस पड़ी, और जब ओस सुग गई, तो वे क्या देखते हैं कि जंगल की भूमी पर छोटे छोटे छिलके पाले के किनकोप के समान पड़े हैं, यह देखकर इसराइली चो ना जानते थी कि यह क्या वस्तु है, सो आपस में कहने लगे यह तो मन्ना है, तब मुसा ने उनसे कहा यह तो वही भोजन वस्तु है, जिसे यहोवा तुमें कहाने के लिए देता है, तो जो आग्या यहोवा ने दी है, वह यह है, कि तुम उसमें से अपने-अपने खा प्रति मनुष्य के पीछे एक एक ओमेर बटोर ला, जिसके देरे में जितने हो वह उनी भर के लिए बटोरा करे, और इसराइलियोंने वैसा ही किया, और किसी ने अधीक और किसी ने थोड़ा बटोर लिया, और जब उन्होंने उसको ओपे से ना पा, तब जिसके पास अधीक था, उसके कुछ अधीक न रह गया, और जिसके पास थोड़ा था, उसको कुछ घटी न हुई, क्योंकि एक-एक मनुष्य ने अपने खाने की योगी ही बटोर लिया था, फिर मुसा ने उनसे कहा, कोई इसमें कुछ बिहान तक न रख छोड़े, तब उन्होंने मुसा की बात न मानी, इसलिए जब किसी-किसी मनुष्य ने उसमें से कुछ बिहान तक छोड़ रखा, तो उसमें कीडे पड़ गए, और वह बसाने लगा, तब मुसा उन पर क्रोध लेते थे, और जब धूब कड़ी होती थी, तब वह गल जाता था, और ऐसा हुआ कि छटवे दिन उन्होंने दूना अर्थात प्रति मनुष्य के पीछे दो-दो ओमेर बटोर लिया, और मंडली के सम प्रधानों ने आकर मुसा को बता दिया, उसने उनसे कहा, यह तो वही बात है, जो यहवा ने कही, क्योंकि कल परम विश्राम अर्थात यहवा के लिए पवित्र विश्राम होगा, इसलिए तुम्हें तो तंदुर में पकाना हो, उसे पकाओ, और जो सिझाना हो, उसे सिझाओ, और इसमें से जितना बच्चे उसे बिहान के लिए रख छोड़ो जब उन्होंने उसको मुसा की इस पात के आग्या के अनुसार बिहान तक रख छोड़ा, तब न तो वह बसाया और न उसमें कीडे पड़े, तब मुसा ने कहा, आज उसी को खाओ, क्योंकि आज यहवा का विश्राम दिन है, इसलिए आज तुमको वह मैदान में न मिलेगा छह दिन तो तुम उसे बटोरा करोगे, परंतु सात्वा दिन तो विश्राम का दिन है, उसमें से वह न मिलेगा, तो भी लोगों में से कोई सात्वे दिन भी बटोरने के लिए बाहर गये, परंतु उनको कुछ न मिला, तब यहवा ने मुसा से कहा, तुम लोग मेरी आज् को और व्यवस्ताओं को कब तक नहीं मानोगे? देखो, यहोवा ने जो तुमको विश्राम का दिन दिया है, इसी कारण वह चटवे दिन को दो दिन का भोजन तुमें देता है, इसलिए तुम अपने अपने यहां बैठे रहना, सात्वे दिन कोई अपने स्थान से बाहर न जाना, लोगों ने सात्वे दिन विश्राम किया, और इस्रायल के घराने वालों ने उस वस्तु का नाम मनना रखा, और वह धनिया के समान स्वेत था, और उसका स्वाद मधु के बने हुए पुए का सा था, फिर मूसा ने कहा, यहोवा ने जो आज्या दी वह यहां है, कि इसमें से ओमेर भर अपने वंश की पिढ़ी-पिढ़ी के लिए रख छोड़ो, जिससे बे जाने कि यहोवा हमको मिस्व देश से निकालकर जंगल में कैसी रोटी खिलाता था, तब मूसा ने हरुन से कहा, एक पात्र लेकर उसमें ओमेर भर लेकर उसे यहोवा के आगे धर रहे, जैसी आग्या यहोवा ने मूसा को दी थी, उसी के अनुसार हरुन ने उसको साक्षी के संदुक के आगे धर दिया, कि वह वही रखा रहे, इसरायली जब तक बचे हुए देश में न पहुँचे, तब तक अर्था चालिस वर्ष तक मन्ना को खाते रहे, वे जब तक करान देश के सिवाने पर नहीं पहुँचे, तब तक मन्ना को खाते रहे, एक ओमेर तो एपा का दस्वा भाग है। निकल चली और यहवा के अज्यानुसार कूच करके रपी दिम में अपने डेरे खड़े किये, और वहाँ उन लोगों को पीने का पानी न मिला। इसलिए वे मुसा से वादविवाद करके कहने लगे कि हमें पीने का पानी दे। मुसा ने उन से कहा, तुम मुझ से क्यों वादविवाद करते हो और यहवा की परिक्षा क्यों करते हो। फिर वहाँ लोगों को पानी की प्यास लगी। तब वे यह कहकर मुसा पर बुड़़ाने लगे कि तु हमें लड़के बालो और पशु समेत प्यासो मार गालने के लिए मिस्टर से क्यों ले आया है। तब मुसा ने यहवा की दोहाई दी और कहा इन लोगों से मैं क्या करूँ ये सब मुझे पत्रवाह करने को तयार है। चट्टान पर खड़ा रहूँगा और तु उस चट्टान पर मारना तब उसमें से पानी निकलेगा जिससे ये लोग पिये। तब मुसा ने इस्राइल के वुद्ध लोगों के देखते वैसा ही किया। और मुसा ने उस थान का नाम मस्सा और मरिवा रखा। क्योंकि इस्राइलियों ने वहाँ वादविवार किया था। और यहोवा की परिक्षा यह कहकर की कि क्या यहोवा हमारे बीच में है वा नहीं। तब अमाले की आकर रपी दिन में इस्राइलियों से लड़ने लगे। तब मुसा ने यहोशू से कहा हमारे लिए कई एक पुरुशों को चून कर छाट ले और बाहर जाकर अमाले कियों से लड़। और मैं कल पर्विश्र की लाठी हाथ में ले हुए पहार की चोटी पर ख और हूर पहाडी की चोटी पर चड़ गये। और जब तक मुसा अपना हाथ उठाये रहता था तब तक तो इस्राइल प्रबल होता था। परंतु जब जब वह उसे नीचे उतारता तब तब अमाले की प्रबल होता था। और जब मुसा के हाथ भर गये तब उन्होंने एक पत्तर लेकर मुसा के नीचे रख दिया और वह उस पर बैठ गया और हारून और हूर एक एक अलंग में उसके हाथों को समाले रहे और उसके हाथ सुरियास्त तक स्थीर रहे और यहोशु ने अनुचरो समेत अमाले कियों को तलवार के बल से हरा दिया। तब यहोवा ने म मुसा से कहा समरनर था इस बात को पुस्तक में लिख ले और यहोशु को सुना दे कि मैं आकाश के नीचे से अमाले का समरन भी पूरी रिति से मिटा डालूँगा। तब मुसा ने एक वेदी बनाकर उसका नाम यहोवा निस्सी रखा और कहा यहोवा ने शपत खाई है कि य यहोवा अमाले कियों से पिडियों तक लड़ाई करता रहेगा। कि किस रिति से यहोवा इस्राइलियों को मिस्र से निकाल ले आया। तब मुसा के ससूर इत्रो मुसा की पत्नी सिपुरा को जो पहले नहर भेजी गई थी और उसके दोनों बेटों को भी ले आया। इसमें से एक का नाम मुसा ने यह कहकर गेर्शम रखा था कि मैं अन्य देश में परदेशी हुआ हूँ। और दुसरे का नाम उसने यह कहकर एलियेजर रखा कि मेरे पिता के परमिश्वर ने मेरा सहयक होकर मुझे फिरोन की तलवार से बचाया। मुसा के पत्नी और पुत्रों को उसका ससूर इत्रो संग लिये हुए मुसा के पास जंगल के उस थान में आया जहां परमिश्वर के परवत के पास उसका डेरा पड़ा था। और आकर उसने मुसा के पास यह कहला भेजा कि मैं तेरा ससूर इत्रों हूँ और दोनों बेटों समय तेरी पत्नी को तेरे पास ले आया हूँ। तब मुसा अपने ससूर से भेट करने के लिए निकला और उसको दंडवत करके चुमा और वे परस पर कुशरक्षेम पूचते हुए डेरे पर आ गये। वहां मुसा ने अपने ससूर से वर्नन किया कि यहवा ने इस्राइलियों के निमित्त फिरोन और मिस्रियों से क्या क्या किया और इस्राइलियों ने मार्ग में क्या क्ष्ट उठाया। फिर यहवा उन्हें कैसे कैसे चुडाता आया है। तब इत्रों ने उस समस्त बहाय के कारण जो यहवा ने इस्राइलियों के साथ की थी कि उन्हें मिस्रियों के वश से चुडाया था, मगन होकर कहा धन्य है यहवा, जिसने तुमको फिरोन और मिस्रियों के वश से चुड अब मैंने जान लिया है कि यहवा सब देवताओं से बड़ा है। बरन उस विशे में भी जिसमें उन्होंने इस्राइलियों से अभिमान किया था। तब मुसा के ससूर इत्रों ने परमिश्वर के लिए हुम बली और मेल बली चढ़ाए। और हारुन इस्राइलियों के सब पुर्णियों समेत मुसा के ससूर इत्रों के संग परमिश्वर के आगे भोजन करने को आया। दूसरी दिन मुसा लोगों का न्याय करने को बैठा। और भोर से सांच तक लोग मुसा के आसपास खड़े रहे। यह देखकर कि मुसा लोगों क कि लिए करता है। क्या कारण है कि तू अक्यला बैठा रहता है और लोग भोर से सांच तक तेरे आसपास खड़े रहते हैं। मुसा ने अपने ससूर से कहा, इसका कारण यह है कि लोग मेरे पास परमिश्वर से पूछने आते हैं। जब-जब उनका कोई मुकदमा होता है, तब-तब वे मेरे पास आते हैं और मैं उनके बीच नयाय करता हूं और परमिश्वर की विधी और व्यवस्ता उन्हें जताता हूं। मुसा के ससूर ने उससे कहा, जो काम तू करता है वह अच्छा नहीं। और इससे तू क्या परन ये लोग भी जो तेरे संग है निश्च जोन, मैं तुझको सम्मति देता हूं और परमिश्वर तेरे संग रहे, तू तो इन लोगों के लिए परमिश्वर के संवुख जाया कर, और इनके मुकद्दमों को परमिश्वर के पास तू पहुँचा दिया कर, इन्हें विधी और व्यवस्ता प्रगट करकर के, जिस मार पर इन्हें चलना और जो जो काम इन्हें करना हो, वह इनको जता दिया कर, फिर तू इन सब लोगों में से ऐसे पुरुषों को छाट ले, जो गुणी और परमिश्वर का भय मानने वाले, सच्चे और अन्याय के लाब से ग्रुणा करने वाले हो, और उनको हजार हजार सव पचास पचास और दस-तस मनुष्वों पर प्रधान नियुक्त कर दे, और वे सब समय इन लोगों का न्याय किया करे, और सब बड़े-बड़े मुकदमें को तो तेरे पास ही ले आया करे, और छोटे-छोटे मुकदमों का न्याय आप ही किया करे, तब तेरा बोज हलका क्योंकि इस बोज को वे भी तेरे साथ उठाएंगे। यदि तु यह उपाय करे और परमश्वर तुझको ऐसी आज्या दे तो तु ठर सकेगा। और ये सब लोग अपने स्थान को कुशल से पहुँच सकेंगे। अपने ससूर की यह बात मानकर मुसा ने उसके सब वचनों के अनुसार किया। सो उसने सब इस्राईलियों में से गुनी-गुनी पुरुष चुनकर उन्हे हजार-हजार, सवसो, पचास-पचास, दस-दस लोगों के उपर प्रधान फैराया। और वे सब लोगों का न्याए वे आप ही क्या करते थे, और मूसा ने अपने ससुर को विदा किया, और उसने अपने देश का मारग लिया। निर्गमन अध्याय उन्नीस इस्राइलियों को मिस्र देश से निकले हुए जिस तीन तीन महने बीत चुके, उसी दिन वे सिने के जंगल में आये। वर्मेशर के पास चड़ गया। और यहवा ने परवतपर से उसको पुकार कर कहा, याकुप के घराने से ऐसा कहा। और इस्राइलियों को मेरा यह वच्चन सुना, कि तुमने देखा है कि मैंने मिस्रियों से क्या क्या किया। तुमको मानो उकाप पक्षी के पंखो पर चड़ा कर अपने पास ले आया हूँ। इसलिए आब यदि तुम निश्चे मेरी मानोगे और मेरी वाचा को पालन करोगे, तो सब लोगों में से तुम ही मेरा निज धन ठहरोगे। समस्त पुत्वी तो मेरी है, और तुम मेरी दुरुष्टी में याजकों का राज्य और पवित्र जाती ठहरोगे। जो बाते तुझे इसराय से कहनी है वे यही है। तब मुसा ने आकर लोगों के पुरुनियों को बुलवाया, और ये सब बाते जिनके कहनी की आग्या यहवा ने उसे दी थी, उनको समझा दी। और सब लोग मिलकर बोल उठे, जो कुछ यहवा ने कहा है, वह सब हम नित करेंगे। लोगों की यह बाते मुसा ने यहवा को सुनाए। तब यहवा ने मुसा से कहा, सुन, मैं बादल के अंधियारे में होकर तेरे पास आता हूं। इसलिए कि जब मैं तुझ से बाते करूं, तब वे लोग सुने और सदा तेरी प्रतिती करें। और मुसा ने यहवा से लोगों की बातों का वर्नन किया। तब यहवा ने मुसा से कहा, लोगों के पास जा और उन्हें आज और कल पवितर करना। और वे अपने वस्तर धोले। और वे तीसरे दिन तक तयार हो रहे। क्योंकि तीसरे दिन यहवा सब लोगों के देखते सिने परवत पर उतर आएगा। और तू तो लोगों के लिए चारों और बाड़ा बांदेना। और उनसे कहना कि तुम सचेत रहो कि परवत पर न चड़ो। और उसके सिवानों को भी न चुओ। और जो कोई पहाड को च निश्च मार डाला जाए। उसको कोई हाथ से तो न चुए। परंतु वह निश्च पत्थर वहा किया जाए। वह तीर से छेदा जाए। चाहे पशु हो चाहे मनुष्य वह जीवित न बचे। जब महाशब्द वाले रन सिंगे का शब्द देर तक सुनाई दे तब लोग परवत के पास आए। तब मुसा ने परवत पर से उतरकर लोगों के पास आकर उनको पवित्र कराया और उन्होंने अपने वस्तर धो लिये। और उसने लोगों से कहा तीसरे दिन तक तैयार हो रहो। तरी के पास न جाना। जब तीसरा दिन आया तब भोर होते बादल और चावनी में जितने लोग थे सब काप उठे, तब मुसा लोगों को परमिश्वर से बेट करने के लिए चावनी से निकाल ले गया, और वे परवत के नीचे खड़े हुए, और यहोवा जो आग में होकर सिने परवत पर उत्रा था, इस कारण समस्त परवत धुए से भर गय और उसका धुए भट्टे कासा उठ रहा था, और समस्त परवत बहुत काप रहा था, फिर जब नरसिंगे का शब्द बढ़ता और बहुत भारी होता गया, तब मुसा बोला, और परमिश्वर ने वानी सुना कर उसको उत्तर दिया, और यहोवा सिने परवत की चोटी पर उ यहोवा ने मुसा से कहा, नेचे उतर के लोगों को चीटावनी दे, कहीं ऐसा न हो कि वे बाड़ा तोड़ के यहोवा के पास देखने को घूसे, और उनमें से बहुत नाश हो जाए, और याजग जो यहोवा के समीप आया करते हैं, वे भी अपने को पवित्र करे, कहीं ऐस न हो कि यहोवा उन पर तूट पड़े, मुसा ने यहोवा से कहा, वे लोग सिने परवत पर नहीं चड़ सकते, तूने तो आप हमको यह कहिकर चिताया, कि परवत के चारो और बाड़ा बांध कर उसे पवित्र रखो, यहोवा ने उससे कहा, उतर तो जा और हारुन समे तू उपरा, परंतु याजक और साधारन लोग कहीं यहोवा के पास बाड़ा तोड़के न चड़ाए, कहीं ऐसा न हो कि वह उन पर तूट पड़े, यही बाते मुसा ने लोगों के पास उतर के उनको सुनाई निर्गमन अध्याए 20 तब परमेश्वर ने ये सब वचन कहे, कि मैं तेरा परमेश्वर यहोवा हूँ, जो तुझे दासत्व के घर अर्थात मिस्र देश से निकाल लाया है, तु मुझे छोड़ दूसरों को परमेश्वर करके न मानना, तु अपने लिए कोई मुर्ती खोद कर न बनाना, न किसी की प्रतिमा बनाना, जो आकाश में वा पृत्वी पर वा पृत्वी के जल में है, तु उनको दंडवत न करना, और न उनकी उपास न करना, क्योंकि मै तेरा परमेश्वर यहोवा जलन रखने वाला परमेश्वर हूं, और जो मुझ से बैर रखते हैं, उनके बेटों, पोतों और परपोतों को भी पित्रों का दंड़ दिया करता हूं, और जो मुझ से प्रेम रखते हैं, और मेरी आज्याओं को मानते हैं, उन हजारों पर नाम व्यर्थ न लेना, क्योंकि जो यहवा का नाम व्यर्थ ले, वह उसको निर्दोश न ठहराएगा। तु विश्राम दिन को पवित्र मानने के लिए समरन रखना। छह दिन तो तु परिश्रम करके अपना सब काम काज करना, परन्तु सात्वा दिन तेरे परमिश्वर यह के लिए विश्राम दिन है। उसमें न तो तु किसी भाती का काम काज करना, और न तेरा बेटा, न तेरे बेटी, न तेरा दास, न तेरी दासी, न तेरे पशु, न कोई परदेशी, जो तेरे फाटकों के भीतर हो, क्योंकि छह दिन में यहवा ने आकाश और पृत्वी और समुद्र और जो कुछ उसमें हैं सबको बनाया, और सात्वे दिन विश्राम किया। इसकारण यहवा ने विश्राम दिन को आशीश दी और उसको पवित्र ठहराया। तु अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, जिस जो देश तेरा परमिश्वर यहवा तुझे देत हैं उसमें तु बहुत दिन तक रहने पाएं। तु खुन न करना, तु वेभिचार न करना, तु चोरी न करना, तु किसी के विरुद्ध जोटी साक्षी न देना, तु किसी के घर का लालच न करना, न तो किसी की स्त्री का लालच करना, और न किसी के दास्तासी वाग पैल मैं किसी की किसी वस्तु का लालच करना और सब लोग गरजने और बिजली और नरसिनी के शब्द सुनते रहे और धुआ उठते हुए परवत को देखते रहे और देखके कापकर दूर खड़े हो गए और वे मुसा से कहने लगे कि तु ही हमसे बाते कर तब तो हम सुन सकेंगे परन्तु परमेश्वर हमसे बाते न करे आइसा न हो कि हम मर जाए मुसा ने लोगों से कहा डरो मत क्योंकि परमेश्वर इस निमित आया है कि तुम्हारी परिच्छा करे और उसका भै तुम्हारे मन में बना रहे कि तुम पाप न करो और वे लोग तो दूर ही खड़े रहे परन्तु मुसा उस घोर अंधिकार के सम्वीब गया, जहां परमेश्वर था, तब यहवा ने मुसा से कहा, तु इस्राइलियों को मेरे ये वचन सुना, कि तुम लोगों ने तो आप ही देखा है, कि मैं न तुम्हारे साथ आकाश से बाते की है, तुम मेरे साथ किसी को सम्मि अर्थात, अपने लिए चांदीव सोने से देवताओं को न गड़ लेना, मेरे लिए मिक्ति की एक वेदी बनाना, और अपनी भेडवक्रियों और गायबलों के हुमबली और मिलबली को उस पर चढ़ाना, जहां जहां मैं अपनी नाम का स्मरन कराओं, वहां वहां मैं आकर तुम्हें आशिश दूँगा, और यदि तुम मेरे लिए पत्थरों की वेदी बनाओं, तो तराशे हुए पत्थरों से न बनाना, क्योंकि जहां तुमने उस पर अपना हत्यार लगाया, वहां तु उसे अर्शुद्ध कर देगा, और मेरी वेदी पर सिढ़ी से कभी न च देख पड़े। वह अकेला आया हो, तो अकेला ही चला जाए, और यदि पत्नी सहीत आया हो, तो उसके साथ उसकी पत्नी भी चली जाए, यदि उसके स्वामी ने उसको पत्नी दी हो, और उससे उसके बेटे वा बेटिया उत्पन्न हुई हो, तो उसकी पत्नी और बालक उस स्वामी के ही रह और वह अकेला चला जाए। परंतु यदि वह दास दुढ़ता से कहे कि मैं अपने स्वामी और अपनी पत्नी और अपने बालकों से प्रेम रखता हूँ, इसलिए मैं स्वतंत्र होकर न चला जाऊँगा, तो उसका स्वामी उसको परमिशर के पास ले चले। फिर उसको दुआर के किवाड वा बाजु के पास ले जाकर उसके कान में सुतारी से छेद करे। तब वह सदा उसकी सेवा करता रहे। यदि कोई अपनी बेटी को दासी होने के लिए बेच डाले, तो वह दासी की नाई बाहर न जाए। यदि उसका स्वामी उसको अपनी पत उसे उपरी लोग के हाथ पेचने का उसको अधिकार न होगा, और यदि उसने उसे अपने बेटे को ब्याहा दिया हो, तो उसने उसे बेटी का सा व्यवार करे, चाहे वह दूसरी पत्नी कर ले तो भी वह उसका भोजन, वस्त्र और संगती न घटाए, और यदि वह इन तीन बातों में घटी करे, तो वह स्त्री संत्मेंद बिना दाम चुकाए ही चली जाए, जो किसी मनुश को ऐसा मारे कि वह मर जाए, तो वह भी निश्च मार डाला जाए, यदि वह उसकी घात में न बैठा हो, और परमेश्वर की इच्छा की से वह उसके हाथ में पढ़ गया हो तो ऐसे मारने वाले के भागने के निमित्त में एक जगह, एक स्थान ठहराऊंगा, जहां वह भाग जाए, परमतु यदि कोई धिटाई से किसी पर चढ़ाई करके उसे चल से घात करे, तो उसको मार डालने के लिए मेरी वेदी के पास से भी अलग ले जारा, जो अपने प उसे ले जाकर बेच डाले, चाहे वह उसके यहां पाया जाए, तो वह भी निश्च मार डाला जाए, जो अपने पिता वा माता को श्राब दे, वह भी निश्च मार डाला जाए, यदि मनुष्च जगडते हो, और एक दूसरे को पत्थर वा मुक्य से ऐसा मारे, कि वह मरे नहीं परंतु बिच्छवने पर पड़ा रहे, तो जब तक वह उठकर लाठी के सहारे से बाहर चलने फिरने लगे, तब तक वह मारने वाला निर्दोष्ट हैरे, उस दशा में वह उसके पड़े रहने के समय की हानी को तो भर दे, और उसको भला चंगा भी करा दे, यदि क कोई अपने दास वा दासी को सोटे से ऐसा मारे, कि वह उसके मारने से मर जाए, तब तो उसको निश्य दंड दिया जाए, परंतु यदि वह दो एक दिन जीवीत रहे, तो उसके स्वामी को दंड न दिया जाए, क्योंकि वह दास उसका दहन है, यदि मनुष्य आपस में मा भिनी स्थ्री को ऐसी चोट पहुँचाए, कि उसका गर्भ गिर जाए, परंतु और कुछ हानी न हो, तो मारने वाले से उतना दंड लिया जाए, जितना उस त्री का पती पंच की समती से ठहराए, परंतु यदि उसको और कुछ हानी पहुचे, तो प्रान की संती प्रान का और आख की संती आख का, और दात की संती दात का, और हात की संती हात का, और पाव की संती पाव का, और दाग की संती दाख का, और घाव की संती घाव का, और मार की संती मार का दंड हो, जब कोई अपने दास वा दासी की आख पर ऐसा मारे, कि फुट जाए, तो वह उसकी वह अपने डास वदासी को मार के उसका दात तोड़ डाले, तो वह उसके दात की संती उसे स्वतंत्र करके जाने दे. यदि बैल किसी पुरुष वस्त्री को ऐसा सिंग मारे कि वह मर जाए, तो वह बैल तो निश्च पत्त्र वह करके मार डाला जाए, और उसका मास खाया न ज परंतु बैल का स्वामी निर्दोष ठहरे। परंतु यदि उस बैल की पहले से सिंग मारने की बान पड़ी हो और उसके स्वामी ने जताय जाने पर भी उसको न बांध रखा हो और वह किसी पुरुष वस्त्री को मार डाले तब तो वह बैल पत्थरवाह किया जाए और उसका स्वामी भी मार डाला जाए। यदि उस पर छुडवती ठहराई जाए तो प्रान छुड़ाने को जो कुछ उसके लिए ठहराए जाए उसे उतना ही देना पड़ेगा। चाहे बैल ने किसी बेटे को चाहे बेटी को मारा हो तो भी इसी नियम के अनुसार उसके स्वामी के स व्यवार किया जाए। यदि बैल ने किसी दास वा दासी को सिंग मारा हो तो भी इसी दास के स्वामी को तीस शेकेल रूपा दे और वह बैल पत्रवाह किया जाए। यदि कोई मनुष्य गढ़्धा खोल कर वा खोद कर उसको नढ़ हापे और उसमें किसी का बैल वा गिर पड़े तो जिसका वहाँ गध्धा हो वहाँ उस अहानी को भर दे वहाँ पशु के स्वामी को उसका मोल दे और लोथ गध्धेवाले के ही थहरे यदि किसी का बैल किसी दूसरे के बैल को ऐसी चोट लगाए कि वहाँ मर जाए तो वे दोनों मनुश्य जीते बैल को और लोत को भी वैसा ही बाटे। यदि यह प्रगट हो कि उस बैल की पहले से सिंग मारने की बान पड़ी थी, पर उसके स्वामी ने उसे बांध नहीं रखा, तो निश्च यह बैल की संती बैल भर दे, पर लोत उसी की ठेरे। निर्गमन अध्यायर पाईस। यदि कोई मनुष्य बैल भेड भेड भकरी चुरा कर उसका घात करे वा बेच डाले, तो वह बैल की संती पांच बैल और भेड भकरी की संती चार भेड भकरी भर दे। यदि चोर सेंध लगाते हुए पकड़ाये जाए और उस पर ऐसी मार दोश लगे। अवश्य है कि वह हानी को भर दे और यदि उसके पास कुछ न हो तो वह चोरी के कारण बेच दिया जाए। यदि चुराया हुआ बैल वा गद्धा वा भेड भकरी उसके हाथ में जीवित पाई जाए तो वह उसका दुना भर दे। यदि कोई अपने पशु उसे किसी का खेत वा दाग की बारी चराए अर्थात अपने पशु को ऐसा छोड़ दे कि वह पराय खेत को चर ले तो वह अपने खेत की और अपनी दाग की बारी की उत्तम से उत्तम उपज में से उस हानी को भर दे। यदि कोई आग लगाए और वह काटों में लग जाए और फुलों के धेरवा अनाज वा खड़ाखेद जल जाए, तो जिसने आग जलाए हो, वह निश्चे हानी को भर दे। यदि कोई दूसरे को रुपया वा सामगरी की धरोहर धरे और वह उसके घर से चुराई जाए, तो यदि चोर पकड़ा जाए, तो दूना उसी को भर देना पड़ेगा, और यदि चोर न पकड़ा जाए, तो घर का स्वामी परमिश्वर के पास लाया जाए, कि निश्चे हो जाए, कि उसने अपने भाई बंधो की संपत्ति पर हाथ लगाया है वा नहीं, चाहे बैल, चाहे गधे, चाहे भेव बकरी, चाहे वस्त्र, चाहे किसी प्रकार की ऐसी खोई हुई वस्त्र के विशे, अपराद क्यों न लगाया जाए, जिससे दो जन अपनी अपनी कहते हो तो दोनों का मुकदमा परमेश्वर के पास आए, और जिसको परमेश्वर दोशी ठहराए, वह दूसरे को दुना भर दे, यदि कोई दूसरे को गधा वा बैल वा भेड़ बकरी वा कोई और पशु रखने के लिए सौपे, और किसी के बिना देखे, वह मर जाए, वा चोट खाए, वा हाग दिया जाए, तो उन दोनों के बीच यहोवा की शपत खिलाए जाए, कि मैंने इसकी संपर्ति पर हाथ नहीं लगाया, तब संपर्ति का स्वामी इसको सच माने, और दूसरे को उसे कुछ भी भर देना न होगा, यदि वह सचमुच उसके हैं से चुराया गय हो, तो वह उसके स्वामी को उसे भर दे, और यदि वह फाड डाला गया हो, तो वह फाड होय को प्रमान के लिए ले आये, तब उसे उसको भी भर देना न पड़ेगा, फिर यदि कोई दूसरे से पश्यु मांग लाए और उसके स्वामी के संग न रहते उसको चोक लगे, वह वह मर जाए, तो वह निश्चे उसकी हानी भर दे। यदि उसका स्वामी संग हो, तो दूसरे को उसकी हानी भरना न पड़े। और यदि वह भाड़े का हो, तो उसकी हानी उसके भाड़े में आ गई। यदि कोई पुरुष किसी कन्या को जिसके बयाह की बात न लगी हो, फुसला कर उसके संग कुकर्म करे, तो वह निश्चे उसका मॉल देके उसे बयाह ले। परन्तु यदि उसका पिता उसे देने को बिल्कुल इनकार करे, तो कुकर्म करने वाला कन्याओं के मॉल की रितिक अनुसार रुपे तौल दे, तु डाइन को जिवीत रहने न देना, जो कोई पशुगमन करे वह निश्चे मार डाला जाए, जो कोई यहवा को छोड़ किसी और देवता के लिए बली करे वह सत्यानाश किया जाए, और परदेशी को न सताना और न उस पर अंधेर करना, क्यों विद्वा, वा अनाथ बालक को दुख न देना, यदि तुम ऐसों को किसी प्रकार का दुख दो, और वे कुछ भी मेरी दोहाई दे, तो मैं निश्चे उनकी दोहाई सुनूंगा, तब मेरा क्रोध बढ़केंगा, और मैं तुमको तलवार से मरवाऊंगा, और तुम्हारी पत्निया, विद्वा, और तुम्हारे बालक अनाथ हो जाएंगे, यदि तु मेरी प्रजामे से किसी दीन को, जो तेरे पास रहता हो, रुपया कुरुन दे, तो उससे महाजन की नाई ब्याज न लेना, यदि तु कभी अपने भाईबंधु के वस्तर को बंधक करके रख भी ले, तो सुर्य के अस्त होने तक उसको लवटा देना, क्योंकि वहाँ उसका एक ही ओड़ना है, उसकी देह का वही अकेला वस्तर होगा, फिर वहाँ किसे ओड़ कर सोएगा, तो भी जब वह मेरी दोहाई देगा, तब मैं उसकी सुनूंगा, क्योंकि मैं तो करुणाव परमिश्र को श्राप न देना, और न अपने लोगों के प्रधान को श्राप देना, अपने खेतों की उपज और फलों के रस्में से कुछ मुझे देने में विलंब न करना, अपने बेटों में से पहले उठो को मुझे देना, वैसे ही अपनी गायों और भेड़ वक्रियों के पहलो ठ्रेंक भी देना, साथ दिन तक तो बच्चा अपनी माता के संग रहे, और आठवे दिन तु उसे मुझको दे देना, और तुम मेरे लिए पवित्र मनुष बनना, इस कारण जो पशु मैदान में फाड़ा हुआ पड़ा मिले, उसका मास न खाना, उसको कुत्वें क आगे फेक देना, निर्गमन अध्याए 23, जूटी बात न फैलाना, अन्याई साक्षी होकर दुष्ट का साथ न देना, बुराई करने के लिए न तो बहुतों के पीछे हो लेना, और न उनके पीछे फिरके मुकद्दमे में न्याई बिगाड़ना, करने को साक्षी देना, और कंगाल के मुकद्दमे में उसका भी पक्ष न करना, यदि तेरे शत्रु का बैल वा गधा बटकता हुआ तुझे मिले, तो उसे उसके पास अवश्य फेर ले आना, फिर यदि तु अपने बैरी के गधे को बोच के मारे दबा हुआ देखे, तो चाहे उसको उसके स्वामी के लिए छुडाने के लिए तेरा मन न चाहे, तो भी अवश्य स्वामी का साथ देकर उसे छुडा लेना, तेरे लोगों में से जो दरिद्री हो उसके मुकद्दमे में न्याय न विगाजना, जूटे मुकद्दमे से दुर रहना, और धर्मी को घात न करना, क्योंकि मैं दुष्ट को निर्दोश न ठहराऊंगा, घूस न देना, क्योंकि घूस देखने वालों को भी अंधा कर देता, और धर्मियों की बाते पलड़ देता है, परदेशी पर अंधेर न करना, तुम तो परदेशी के मन की बाते जानते हो, क्य साथवे वर्ष में उसको पढ़ती रहने देना और वैसा ही छोड़ देना, तो तेरे भाई बंधुओं में से दरिद्री लोग उससे खाने पाए, और जो कुछ उनसे भी बचे वह बनल पशो के खाने के काम में आए, और अपनी दाक और जलपाई की बार्यों को भी ऐसे ही कर चह दिन तक तो अपना काम काज करना, और सात्वे दिन विश्राम करना, कि तेरे बैल और गधे सुस्ताए, और तेरी दासियों के बेटे और परदेशी भी अपना जी ठंडा कर सके, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है, उसमें सावधान रहना, और दूसरे देवताओं के न अखमीरी रोटी का परव मनाना, उसमें मेरी आग्या के अनुसार अभी महिने के नियत समय पर साथ दिन तक अखमीरी रोटी खाया करना, क्योंकि उसी महिने में तुम मिस्र से निकलाए, और मुझको कोई छुचे हाथ अपना मुह न दिखाए, और जब तेरी बोय हुई ख प्रतिवर्ष तीनों बार तेरे सब पुरुष प्रभु यहवा को अपना मुह दिखाए, मेरे बलीपशु का लोहु खमीरी रूटी के संग न चढ़ाना, और न मेरे पर्व के उत्तम बलिदान में से कुछ बिहान तक रहने देना, अपनी भुमी की पहली उपच का पहला भाग अपने परमिश्वर यहवा के भवन में ले आना, बकरी का बच्चा उसकी माता के दूध में न पकाना, सुन, मैं एक दूध तेरे आगे-ागे भेजता हूँ, जो मार्ग में तेरी रक्षा करेगा, और जिस थान को मैंने तैयार क उसमें तुझे पहुचाएगा, उसके सामने सावधान रहना, और उसकी मानना, उसका विरोध न करना, क्योंकि वह तुम्हारा अपराध क्षमा न करेगा, इसलिए कि उसमें मेरा नाम रहता है, और यदि तू सचमुच उसकी माने और जो कुछ मैं कहूं वह करे, तो मैं त तेरे द्रोहियों का द्रोही बनूंगा, इस रिती मेरा दूत तेरे आगे-ागे चलकर तुझे एमोरी, हित्ती, परिज्य, कनानी, हिव्वी और यवुसी लोगों के यहां पहुचाएगा, और मैं उनको सत्यानाश कर डालूंगा, उनके देवताओं को दंडवत न करना, औ और न उनकी उपासना करना, और न उनके काम करना, परन उन मुर्तों को पूरी रिती से सत्यानाश कर डालना, और उन लोगों की लाटों को टुकडे-टुकडे कर देना, और तुम अपने परमिश्वर यहवा की उपासना करना, तब वह तेरे अन्न जल पर आशिश देगा, और तेरे बीच में से रोग दूर करेगा, और तेरे देश में न तो किसी का गर्भ गिरेगा, और न कोई बांज होगी, और तेरी आयू मैं पूरी करूँगा. जितने लोगों के बीच तू जाएगा, उन सभों के मन में मैं अपना भै पहले से ऐसा समा दूँगा कि उनको व्याकुल कर दूँगा, और मैं तुझे सब शत्रों की पीठ दिखाऊँगा, और मैं तुझे से पहले बर्रों को भेजूँगा, जो हिवी, कनानी और हित्ती लो तो न निकाल दूँगा, ऐसा न हो कि देश उजाड़ हो जाए, और बैनेल पशु बढ़कर तुझे दुझे दुख देने लगे, जब तक तु फूल फल कर देश को अपने अधिकार में न कर ले, तब तक मैं तेरे आगे से उन्हें थोड़ा-थोड़ा करके निकालता रह मैं उस देश के निवासियों को भी तेरे वश में कर दूँगा, और तु उन्हें अपने सामने से बर्बस निकालेगा, तु न तो उनसे वाचा बांधा और न उनके देवताओं से, वे तेरे देश में रहने न पाए, ऐसा न हो कि वे तुझ से मेरे विरुद्ध पाप करा क्योंकि यदि तू उनके देवताओं की उपास न करे, तो यहां तेरे लिए फंदा बनेगा. निर्गमन अध्याय चौबीस फिर उसने मुसा से कहा, तू हारुन, नादाब, अभी हूँ, और इस्राइलियों के सत्तर पुरुणियों समेत, यहां के पास उपर आकर, दूर से दंडवत करना, और केवल मुसा, यहां के समीप आए, परंतु वे समीप न आए, और दूसरे लोग उसके संग उपर न आए तब मुसा ने लोगों के पास चाकर, यहवा की सब बाते और सब नियम सुना दिये, तब सब लोग एक स्वर से बोल उठे, कि जितनी बाते यहवा ने कही है, उन सब बातों को हम मानेंगे, तब मुसा ने यहवा के सब वचन लिख दिये, और बिहान को सबेरे उठकर, इसरायल के बारहो गोतरों के अनुसार बारह खंबे भी बनवाये, तब उसने कई इसरायली जवानों को भेजा, जिन्होंने यहवा के लिए होमबली और बैलों के मेलबली जड़ाये, और मुसा ने आधा लोहू तो लेकर कटोरों में रखा, और आधा वेदी पर छिड़क दिया, तब वाचा की पुस्तक को लेकर लोगों को पढ़ सुनाया, उसे सुनकर उन्होंने कहा, जो कुछ यहवाने कहा है, उस सब को हम करेंगे, और उसकी आग्या मानेंगे, तब मुसा ने लोहू को लेकर लोगों पर छिड़क दिया, और उनसे कहा, देखो, यह उस पर तुम्हारे साथ बांधी है, तब मुसा, हारुन, नादाब, अभिहु, और इस्राइलियों के सत्तर पुर्णिये उपर गए, और इस्राइल के परमेश्वर का दर्शन किया, और उसके चर्णों के तले नील मनी का चबुत रासा कुछ था, जो आकाश के तुल्दे ही स् और उसने इस्राइलियों के प्रधानों पर हाथ न बढ़ाया, तब उन्होंने परमेश्वर का दर्शन किया, और खाया पिया, तब यहुआ ने मुसा से कहा, पहाड पर मेरे पास चड़, और वहा रह, और मैं तुझे पत्थर की पटिया, और अपनी लिखी हुई व्यवस और आज्या दूंगा, कि तू उनको सिखाए, तब मुसा यहुशुनाम अपने तहलुए समेत परमिशर के परवत पर चड़ गया, और पुरुनियों से वह यह कह गया, कि जब तक हम तुम्हारे पास फिर न आए, तब तक तुम यही हमारी बाट जहोते रहो, और सुनो, हा का मुकदमा हो, तो उनही के पास चाए, तब मुसा परवत पर चड़ गया, और बादल ने परवत को चा लिया, तब यहुवा के तेज ने सिनय परवत पर निवास किया, और वह बादल उन पर चह दिन तक चाया रहा, और सात्वे दिन उसने मुसा को बादल के बीच में से पुकारा, और इस्राइलियों की दुरुष्टी में यहुवा का तेज परवत की चूटी पर प्रचंड आग सा देख पड़ता था, तब मुसा बादल के बीच में प्रवेश करके परवत पर चड़ गया, और मुसा परवत पर चालिस दिन और चालिस रात रहा. निर्गमन अध्याय 25 अर्थात, सोना, चांदी, पीतल, नीले, बैंजनी और लाल रंग का कपड़ा, सुक्ष्म सनी का कपड़ा, बकरी का बाल, लाल रंग से रंगी हुई मेंढों की खाले, सुयों की खाले, बबुल की लखडी, उजियाले के लिए तेल, अभिशेक के तेल के लिए और द्रव्य, एपोध, और चप्रास के लिए सुलेमानी पत्थर, और जड़ने के लिए मनी, और वे मेरे लिए एक पवित्र स्थान बनाए, कि मैं उनके बीच निवास करू, जो कुछ मैं तुझे दिखाता हूँ अर्थात, निवास्थान और उसके सब सामान का नमुना, उस उसकी लंबाई अढ़ाई हात और चवडाई और उचाई डेढ़ हात की हो, और उसको चोखे सोने के भीतर और बाहर मढवाना, और संदुक के ऊपर चारो और सोने की बाढ़ बनवाना, और सोने के चार कड़े ढलवाकर उसके चारो पायों पर एक अलंग दो कड़े और चबुल की लकडी के डंडे बनवाना और उन्हें भी सोने से मढ़वाना और डंडो को संदुक की दोनों अलंगों के कड़ों में डालना जिससे उनके बल संदुक उठाया जाए वे डंडे संदुक के कड़ों में लगे रहे और उससे अलग न किये जाए और जो साक्षी पत् उसे उसी संदुक में रखना, फिर चोखे सोने का एक प्रायस्चित का ढखना बनवाना, उसकी लंबाई अढ़ाई हात और चवडाई देढ़ाई हात की हो, और सोना ढ़ालकर दो करूब बनवाकर प्रायस्चित के ढखने के दोनों सीरों पर लगवाना, एक करूब तो एक सीरे पर और दूसरा करूब दूसरे सीरे पर लगवाना, और करूबों को और प्रायस्चित के ढखने को एक ही टुकडे से बनवाकर उसके दोनों सीरों पर लगवाना, और उन करूबों के पंख उपर से ऐसे फैले हुए बने की प्रायस्चित का ढखना उनसे धपा रहे, और उनके मुक आमने सामने और प्रायस्चित के ढखने की ओर रहे, और प्रायस्चित के ढखने को संदुक के ऊपर लगवाना, और जो साक्षिपत्र मैं तुझे दूँगा, उसे संदुक के भीतर रखना, और मैं उसके उपर रहकर तुझसे मिला करूँगा, और इस्राइलियों के लिए जितनी आग्या है, मुझको तुझे देनी होगी, उन सभों की विशे में मैं प्रायश्चित्त के ढखने के उपर स और उन करुबों के बीच में से, जो साक्षिपत्र के संदुक पर होंगे, तुझसे वारतालाप किया करूँगा, फिर बबुल की लकडी की एक मेज बनवाना, उसकी लंबाई दो हाथ और चावडाई एक हाथ, और उचाई डेढ़ हाथ की हो, उसे चोखे सोने से मढवाना और उसके चारो और सोने की एक बाड बनवाना, और उसके चारो और चार अंगुल चवडी एक पट्री बनवाना, और इस पट्री के चारो और सोने की एक बाड बनवाना, और सोने के चार कड़े बनवाकर मेज के उन चारो कोनों में लगवाना, जो उसके चारो पायों में ह वे कड़े पट्री के पास हो और डंडों के घरों का काम दे कि मेज उन्ही के बल उठाई जाए और डंडों को बबुल की लकडी के बनवा कर सोने से मढवाना और मेज उन्ही से उठाई जाए और उसके परात और धूपतान और चमचे और उंडेलने के कटोरे सब चोखे सोने के बनवाना और मेच पर मेरे आगे भेट की रूटिया नित्यरक्था करना फिर चोखे सुनी की एक दिवट बनवाना सोना ढलवा कर वह दिवट पाए और डंडी सहीत बनाया जाए उसके पुश्पकोश गाठ और फूल सब एक ही तुकडे के बने और उसकी अलंगों से छ डा तीन डालिया निकले तीन डालिया तो दिवट की एक अलंग से और तीन डालिया उसकी दूसरी अलंग से निकली हुई हो एक एक डाली में बादाम के फुल के समान तीन तीन पुश्पकोश एक गाठ और एक एक फुल हो दिवट से निकली हुई छहो डालियों का यही आकार और दिवट की डंडी में बादाम के फूल के समान चार पुष्टकोन अपनी अपनी गाठ और फूल समेत हो। और दिवट से निकलगी हुई छहो डालीयों में से दोदो डालीयों के नीचे एक-एक गाट हो, वे दिवट सम्मेत एक ही टुकडे के बने हुए हो, उनकी गाटे और डालिया सब दिवट सम्मेत एक ही टुकडे की हो, चोखा सोना ढलवाकर पूरा दिवट एक ही टुकडे का बनवाना और साथ दीपक बनवाना और दीपक जलाय जाए कि वे दिवट के सामने प्रकाश थे और उसके गुलतराश और गुलदान सब चोखे सोने के हो वह सब इन समस्त सामान समेद की कारभर चोखे सोने का बने और साथान रहकर इन सब वस्तूओं को उसके नमुनी के समान बनवाना जो तुझे इस परवत पर दिखाया गया है निर्गमन अध्याई 26 फिर निवास्थान के लिए दस परदे बनवाना इनको बटी हुए सनी वाले और नीले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े का कड़ाई के काम किये हुए करूबों के साथ बनवाना एक-एक परदे की लंबाई 28 हाथ और चवडाई 4 हाथ की हो सब परदे एक ही नाप की हो पाँच परदे एक दूसरे से जुड़े हुए हो फिर जो पाँच परदे रहेंगे वे भी एक दूसरे से जुड़े हुए हो और जहां ये दोनों परदे जोड़े जाए वहां की दोनों छोरों पर नीली-नीली फलिया लगवाना दोनों छोरों में से पचास पचास फलिया ऐसे लगवाना कि वे आमने सामने हो और सुने के पचास अंकड़े बनवाकर और परदों के पंखो को अंकड़ों के द्वारा एक दूसरे से ऐसा जुड़वाना कि निवास्थान मिलकर एक ही हो जाए. फिर निवास के उपर तंबु का काम देने के लिए बकरी के बाल के ग्यारह परदे बनवाना. एक एक परदे की लंबाई तीस हाथ और चवड़ाई चार हाथ की हो. ग्यारह परदे एक ही नाप के हो. और पांच परदे अलग और फिर छह परदे अलग जुड़वाना. और पचास अंकडे उस परदे की छोर में जो बाहर से मिलाया जाएगा और पचासी अंकडे दुसरी ओर के परदे की छोर में जो बाहर से मिलाया जाएगा बनवाना और पीतल के पचास अंकडे बनवाना और अंकडों को फलियों में लगाकर तंबु को ऐसा जुड़वाना कि वह प्रदो के लटका हुआ भाग अर्थात जो आधा पट रहेगा वह निवास की पिछली और लटका रहे और तंबु के परदो की लंबा इसमें से हाथ भर इधर और हाथ भर उधर निवास के धापने के लिए उसकी दोनों अलंगों पर लटका हुआ रहे फिर तंबु के लिए लाल रंग से रंगी हुई मेंडो की खालो का एक ओड़ना और उसके उपर सुयों की खालो का भी एक ओड़ना बनवाना फिर निवास को खड़ा करने के लिए बबुल की लकडी के तक्ते बनवाना एक-एक तक्ते की लंबाई दस हाथ और चवड़ाई डेढ़ हाथ की हो एक-एक तक्ते में एक दुसरे से जोड़ी हुई दो-दो चूले हो निवास के सब तक्तों को इसी भाती से बनवाना और निवास के लिए जो तक्ते तु बनवाएगा उसमें से बीस तक्ते तो दख्खिन की ओर के लिए हो और बीसो तक्तों के नीचे चांदी की चालिस कुरसिया बनवाना अर्थात एक-एक तक्ते के नीचे उसके चूले के लिए दो-दो कुरसिया और निवास की दूसरी अलंग अर्थात उत्तर की ओर बीस तक्ते बनवाना, और उनके लिए चांदी की चालिस कुरसिया बनवाना, अर्थात एक-एक तक्ते के नीचे दो-दो कुरसिया हो, और निवास की पिछली अलंग अर्थात पश्चिन की ओर के लिए छे तक्ते बनव और ये नीचे से दो दो भाग के हो, और दोनो भाग उपर के सेरे तक एक एक कड़े में मिलाए जाए, और दोनो तक्तों का यही रूप हो, ये तो दोनो कोनों के लिए हो, और आठ तक्ते हो, और उनकी चांजी की सोलह कुरसिया हो, अर्थात एक एक तक्ते के नीचे दो दो क फिर बबुल की लकडी के बेंडे बनवाना अर्थात निवास की एक अलंग के तक्तों के लिए पांच और निवास की दूसरी अलंग के तक्तों के लिए पांच बेंडे और निवास की जो अलंग पश्चिम की ओर पिछले भाग में होगी उसके लिए पांच बेंडे बनवान और बीच वाला बेंडा जो तक्तो के मध्य में होगा, वह तंबू के एक सेरे से दूसरे सेरे तक पहुँचे, फिर तक्तो को सोने से मढवाना, और उनके कड़े जो बेंडो के घरों का काम देंगे, उन्हें भी सोने के बनवाना, और बेंडो को भी सोने से मढवाना, और नि फिर निले, बैंजनी और लाल रंग के और पटी हुई सुक्ष्म सनिवाले कपड़े का एक बीच वाला परदा बनवाना, वह कड़ाई के काम किये हुए करुबों के साथ बने, और उसको सोने से मढ़े हुए बबुल के चार खंबों पर लटकाना, इनकी अकडिया सोने की हो, और ये चांदी की चार कुरसियों पर खड़ी रहे, और बीच वाले परदे को अकडियों के नीचे लटका कर उसकी आड में साक्षी पत्र का संदुक भीतर लिवा ले जाना, सो वह बीच वाला परदा तुम्हारे लिए पवित्र स्थान को परमपवित्र स्थान से अलग कि परमपवित्र स्थान में साक्षी पत्र के संदुक के उपर प्राश्चित के ढखने को रखना, और उस परदे के बाहर निवास की उत्तर अलंग मेज रखना, और उनकी दखिन अलंग मेज के सामने दिवट को रखना, फिर तंबु के द्वार के लिए नीले, बैंजनी और लाल रंग के और बटी हुई सुक्ष्म सनिवाले कपड़े का करहाई का काम किया हुआ एक परदा बनवाया, और इस परदे के लिए बबुल के पाच खंबे बनवाना, और उनको सोने से मढवाना, उनकी कड़िया सोने और उनके लिए पीतल की पाच कुर्सिया ढलवाकर बनवाना, निर्गमन अध्याय 27, फिर वेदी को बबुल की लकडी की पाच हाथ लंबी और पाच हाथ चवडी बनवाना, वेदी चवकोर हो, और उसकी उचाई तीन हाथ की हो, और उसके चारो कोनों पर चार सिंग बनवाना, वे उस समेथ एक ही टुकडे के हो और उसे पीतल से मढवाना, और उसकी राक उठाने के पात्र, भावडिया और कटोरे और काटे और अंगिठिया बनवाना, उसका कुल सामान पीतल का जंजरी बनवाना और उसके चारो सीरोक में पीतल के चार कड़े लगवाना और उस जंजरी को वेदी के चारो ओर की कंगनी के नीचे ऐसे लगवाना कि वह वेदी की उचाई के मध्य तक पहुँचे और वेदी के लिए बबुल की लकडी के डंडे बनवाना और उन्हें पीत वे उसकी दोनों अलंगों पर रहे, वेदी को तक्तों से खोखली बनवाना, जैसी वह इस परवत पर तुझे दिखाई गई है, वैसी ही बनाई जाए, फिर निवास के आंगन को बनवाना, उसकी दखिन अलंग के लिए तो बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े के सब परद की हो, एक अलंग पर तो इतना ही हो, और उसके बीस खंबे बने, और इनके लिए पीतल की बीस कुरसिया बने, और खंबों के कुंडे, और उनकी पटिया चांगी की हो, और उसी भाती आंगन की उत्तर अलंग की लंबाय में भी सोहात लंबे परदे हो, और उनके भी बीस ख और उन खंबों के कुंडे और पटिया चांगी की हो। फिर आंगन की चवडाई में पच्छिन की और पचास हाथ के परवे हो। और उनके खंबे दस और खाने भी दस हो। और पूरबलंग पर आंगन की चवडाई पचास हाथ के हो। और आंगन के द्वार की एक और पंध्रह हाथ के परवे हो। और उनके खंबे तीन और खाने तीन हो। और दुसरी और भी पंध्रह हाथ के परवे हो। उनके भी खंबे तीन और खाने तीन हो। और आंगन के द्वार के लिए एक परदा बनवाना। जो नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े का कामदार बना हुआ बीस हाथ का ह उसके खंबे चार और खाने भी चार हो। आंगन की चारो ओर के सब खंबे चांदी की पट्रियों से जुड़े हुए हो। उनके कुंडे चांदी के और खाने पीतल के हो। आंगन की लंबाई सौ हाथ की और उसकी चवडाई बराबर पचास हाथ की और उसकी कनात की पुष्म सनी के कपड़े की बने और खंबो के खाने पीतल के हो। निवास के भाती-भाती के बरतन और सब सामान और उसके सब खुंटे और आंगन के भी सब खुंटे पीतल ही के हो। फिर तु इसराइलियों को आग्या देना कि मेरे पास दिवट के लिए कूट के निकाला जलपाई का निर्मल तेल ले आना जिससे दीपक नित्य जलता रहे। मिलाप के तंबु में उस बीच वाले परदे से बाहर जो साक्षी पत्र के आगे होगा हारून और उसके पुत्र दिवट सांज से भोर तक यहवा के सामने सजा कर रखे। यह विधी इसराइलियों की प निर्गमन अध्याए 28 फिर तू इसराइलियों में से अपने भाई हारून और नादाब, अभिहु, एलियाजार और इतमार नाम उसके पुत्रों को अपने समीत ले आना कि वे मेरे लिए याजक का काम करे। और तू अपने भाई हारून के लिए विभव और शोभा के निमित्त पवित्रवस्त्र बनवाना। और जितनों के रधै में बुद्धी है, जिनको मैंने बुद्धी देने वाले आत्मा से परिपूर्ण किया है, उनको तू हारून के वस्त्र बनाने की आज्या दे, कि वह मेरे निमित्त याजक का काम करने के लिए पवित्र बने, और जो वस्त्र उन्हें बनाने होंगे वे ये है, अर्थात सीना बंद और एपोद और जामा, चार खाने का अंगर खा, पुरोहित का टोप और कमर बंद, ये ही पवित्र वस्त्र तेरे भाई हारून और उसके पु सोने और निले और बेंजनी और लाल रंग का और सुक्ष्म सनी का कपड़ा ले, और वे एपोद को सोने और निले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का और बटी हुई सुक्ष्म सिने के कपड़े का बनाए, जो की निपुन कढ़ाई के काम करने वाले के हाथ का काम हो, और वह इस तरह से जोड़ा जाए कि उनके दोनों कंधों के सेरे आपस में मिले रहे। और एपोत पर जो काड़ा हुआ पटुका होगा उसकी बनावट उसी के समान हो और वे दोनों बिना जोड़ के हो और सोने और निले बेंजनी और लाल रंग वाले और बटी हुई सुक्ष्म सनी वाले कपड़े के हो। फिर दो सुलेमानी मनी लेकर उन पर इसरायल के पुत्रों के नाम खुदवाना। उनके नामों में से छे तो एक मनी पर और शेश छे नाम दूसरे मनी पर इसरायल के पुत्रों की उत्पत्ति के अनुसार खुदवाना। मनी खुदने वाले के काम से जैसे छापा खुदा जाता है, वैसे ही उन दो मनियों पर इस्राइलों के पुत्रों के नाम खुदवारा, और उनको सोने के खानों में जड़वा देरा, और दोनों मनियों को एपोत के कंदों पर लगवारा, वे इस्राइलियों के निमित्त स्मर अर्थात हारुन उनके नाम यहवा के आगे अपने दोनों कंधों पर स्मरन के लिए लगाये रहे। एपोत की नाई सोने और नीले बैंजनी और लाल रंग के और बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े की उसे बनवाना। वहां चवकोर और दोहरी हो और उसके लंबाई और चवडाई एक बित्ते की हो और उसमें चार पांती मनी चड़ाना। पहली पांती में तो मानिक्य, पदमराग और लागली हो। दूसरी पांती में मरकत, निलमनी और हीरा। तिसरी पांती में लशम, सुर्यकांत और निलम। और चवथी पांती में फिरोजा, सुलेमानी, मनी और यशब हो। यह सब सोने के खानों में जड़े जाए। और इस्रायल के पुत्रों के जितने नाम है उतने मनी हो। अर्थात, उनके नामों की गिंतिक अनुसार बारह नाम खुदे। बारहों गोत्रों में से एक-एक का नाम एक-एक मनी पर ऐसे खुदे, जैसे छापा खोदा जाता है। फिर चप्रास पर डोरियों की नाई गुंते हुए चोखे सोने की जंजीर लगवारा, और चप्रास में सोने की दो कड़िया लगवारा, और दोनों कड़ियों को चप्रास के दोनों सिरों पर लगवारा, और सोने के दोनों गुत्थे जंजीरों को उन दोनों कड़ियों मे जो चप्रास के सीरों पर होंगी लगवाना और गुते हुए दोनों जंजिरों के दोनों बाकी सीरों को दोनों खानों में जड़वा के एपोत के दोनों कंधों के बंधनों पर उनके सामने लगवाना फिर सोने की दो और कडिया बनवा कर चप्रास के दोनों सीरों पर उसकी उस कोर पर जो एपोत की भीतर की ओर होगी लगवाना। फिर उनके सिवाय सोने की दो और कडिया बनवा कर एपोत के दोनों कंदों के बंधनों पर नीचे से उसके सामने और उसके जोड के पास एपोत के काड़े हुए पटकों के उपर लगवाना। और चप्रास अपनी कडियों के द्वारा एपोत की कडियों में निले फीते से बांधी जाए। इस रीती वह एपोत के काड़े हुए पटुके पर बनी रहे। और चप्रास एपोत पर से अलग न होने पाए। और जब-जब हरुन पवित्रस्थान में प्रवेश करे तब-तब वह न्याय की चप्रास पर अपने रधे के ऊपर इस्राइलियों के नाम को लगाए रहे। जिससे यहवा के सामने उनका स्मरन निट्च रहे। और तु न्याय की चप्रास में उरिम और तुमिम को रखना। और जब-जब हरुन यहवा के सामने प्रवेश करे तब-तब वह उसके रधे के ऊपर हो। इस प्रकार हरुन इस्राइलियों के न्याय पदार्थ को अपने रधे के ऊपर यहवा के सामने निट्य लगाए रहे। फिर एपोत के बागे को संपुर्ण निले रंग का बनवा और उसकी मनावट ऐसी हो कि उसके बीच में सीर डालने के लिए छेद हो। और उस छेद की चारो और बखतर के छेद की सी एक बुनी हुई कोर हो कि वह फटने न पाए। और उसके नीचे वाले घेरे में चारो और निले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े के अनार बनव अर्थात एक सोने की घंटी और एक अनार, फिर एक सोने की घंटी और एक अनार, इसी रिती बागे के नीचे वाले घेरे में चारो और ऐसा ही हो। और हारुन उस बागे को सेवा टहल करने के समय पहिदा करे। कि जब-जब वह पवित्र स्थान के भीतर यहोवा के सामने जाए, वह बाहर निकले तब-तब उसका शब्द सुनाई दे, नहीं तो वह मर जाएगा। फिर चोखे सोने का एक टीका बनवाना, और जैसे चापे में वैसे ही उसमें ये अक्षर खोदे जाए। अर्थात, यहोवा के लिए पवित्र और उसे निले फिते से बांध रहे, और वह पगड़ी के सामने के हिस्से पर रहे, और वह हारुन के माथे पर रहे। इसलिए कि इस्रायली जो कुछ पवित्र ठहराए, अर्थात अपनी पवित्र वस्तुए बेट में चड़ावे, उन पवित्र वस्तुओं का दोश हारुन उठाए रहे, और वह नित्य उसके माथे पर रहे, जिससे यहोवा उनसे प्रसन्न रहे। और अंगरखे को सुक्ष्म सनी के कपड़े का चार खाना बुनवाना, और एक पगड़ी भी सुक्ष्म सनी के कपड़े की बनवाना, और कार्चों भी काम किया हुआ एक कमरबंद भी बनवाना. फिर हारुन के पुत्रों के लिए भी अंगरखे और कमरबंद और टोपिया बनवाना, ये वस्त्र भी विभव और शोभा के लिए बने. अपने भाई हारुन और उसके पुत्रों के ये ही सबवस्त्र पहिना कर उनका अभिशेक और संस्कार करना, और उन्हें पवित्र करना, कि वे मेरे लिए याजिक का काम करे, और उनके लिए सनी के कपड़े की जांगिया बनवाना, जिनसे उनका तन धपा रहे, वे कमर से ज जांग तक की हो, और जब-जब हारुन वा उसके पुत्र मिलापवाले तंबु में प्रवेश करे, वा पवित्रस्तान में सेवा टहल करने को वेदी के पास जाए, तब-तब वे उन जांगियों को पहिने रहे, न हो कि वे पापी ठेरे और मर जाए, यहां हारुन के लिए और उसके बाद उसके वंश के लिए भी सदाकी विधी ठेरे। एक निर्दोष पच्छडा और दो निर्दोष मेढे लेना, और आखमीरी रोटी और तेल से सने हुए मईदे के आखमीरी फुलके और तेल से चुपडी हुई आखमीरी पपडिया भी लेना, यह सब गेहु के मैदे के बनाना. इनको एक टोकरी में रखकर उस टोकरी को उस बच्छडे और उन दोनों मेंधों समेत समीप ले आना, फिर हारुन और उसके पुत्रों को मिलाप वाले तंबु के द्वार के समीप ले आकर जल से नहलाना, तब उन वस्तरों को लेकर हारुन को अंगरखा और एपोद का बागा पहनाना, और एपोद और चप्रास बांधना, और एपोद का काठा हुआ पटुका भी बांधना, और उसके सिर पर पगडी को रखना, और पगडी पर पवित्र मुगट को रखना, तब अभिशेक का तेल ले उसके सिर पर डालना, उसका अभिशेक करना, फिर उनके पुत्रो को समीप ले आकर उनको अंगर के पहिनाना और उनके अर्थात हारून और उसके पुत्रों के कमर बांधना और उनके सिर पर टोपिया रखना जिससे याजक के पद पर सदा उनका हक रहे इसी प्रकार हारून और उसके पुत्रों का संसकार करना और बच्छडे को मिलाव वाले तमबु के सामने समीप ले आना और हारुन और उसके पुत्र बच्छडे के सिर पर अपने अपने हाथ रखे तब उस बच्छडे को यहवा के सनमुख मिलापवाले तमबु के द्वार पर बलिदान करना और बच्छडे के लोहु में से कुछ लेकर अपनी उंगली से वेदी क सिंगों पर लगाना और शेश सब लोह को वेदी के पाए पर उंडेल देना और जिस चरबी से अतड़िया ढपी रहती है और जो जली कलेजे के उपर होती है उनको और दोनों गुर्दों को उनके उपर की चरबी समित लेकर सब को वेदी में जलाना और बच्छडे का मास और खाल और गोबर चाउनी से बाहर आग में जला देना क्योंकि यहां पाप बली होगा फिर एक मेंधा लेना और हरुन और उसके पुत्र उसके सिर पर अपने अपने हाथ रखे तब उस मेंधे को बली करना और उसका लोहु लेकर वेदी पर चारो और छिड़कना और उस कर उसके टुकडो और सिर के ऊपर रखना तब उस पूरे मेंधे को वेदी पर जलाना वह तो यहां के लिए होममली होगा वह सुखदायक सुगंद और यहां के लिए हवन होगा फिर दूसरे मेंधे को लेना और हारुन और उसके पुत्र उसके सिर पर अपने अपने हाथ र और उसके लोहु में से कुछ लेकर हारुन और उसके पुत्रों के दहिने कान के सीरे पर और उनके दहिने हाथ और दहिने पाव के अंगुठों पर लगाना। और लोहु को वेदी पर चारों और चड़क देना। फिर वेदी पर के लोहु और अभिशेक के तेल इन दोनों में से कुछ कुछ लेकर हारुन और उसके वस्त्रों पर और उसके पुत्रों और उनके वस्त्रों पर भी चड़क देना। तब वह अपने वस्त्रों समेत और उसके पुत्र भी अपने अपने वस्त्रों समेत पवित्र हो जाएंगे। इसमें से भी एक रूटी और तेल से सने हुए मैदे का एक फुलका और एक पपड़ी लेना। इन सब को हारुन और उसके पुत्रों के हाथों में रखकर हिलाये जाने की भेट ठेरा के यहवा के आगे हिलाया जाएं। तब उन वस्त्रों को उनके हाथों से लेकर होमबली की वेदी पर जला देना। जिससे वह यहुआ के सामने सुखदायक सुगंद ठेरे। वह तो यहुआ के लिए हावन होगा। फिर हारुन के संसकार का जो मेंधा होगा उसकी चाती को लेकर हिलाये जाने की भेट के लिए यहुआ के आगे हिलाना और वह तेरा भाग और हारून और उसके पुत्रों के संस्कार का जो मेंधा होगा उसमें से हिलाय जाने वाली की भेट वाली जाती जो हिलाई जाएगी और उठाए जाने का भेट वाला पुठा जो उठाया जाएगा इन दोनों को पवित्र ठहरागा। और यह सदाकी विधी की रिकी पर इस्रायलेंग की और से उसका और उसके पुत्रों का भार ठहरे, क्योंकि यह उठाए जाने की भेट ठहरेंगी। पहने हुए उनका अभिशेक और संसकार किया जाए। उसके पुत्रों में से जो उसके स्थान पर याजक होगा, वह जब पवित्रस्थान में सेवा टहल करने को मिलापवाले, तंबु में पहले आए, तब उन वस्त्रों को साथ दिन तक पहने रहे। फिर याजक के संसकार का जो मेंधा होगा, उससे लेकर उसका मास किसी पवित्रस्थान में पकाना। तब हारुन अपने पुत्रों समेथ उस मेंधे का मास और टोकरी की रोटी दोनों को मिलापवाले तंबु के द्वार पर खाए। और जिन पदाखतों से उनका संसकार और उ उनको तो वे खाए, परंतु पराय कुल का कोई उन्हें न खाए, क्योंकि वे पवित्र होंगे। और यदि संसकार वाले मास और रोटी में से कुछ बिहाम तक बचा रहे, तो उसे बचे हुए को आग में चलाना, वहां खाया न जाए, क्योंकि वहां पवित्र होगा। और मैंने तुझे जो जो आग्या दिये है, उन सभों के अनुसार तू, हारून और उसके पुत्रों से करना, और साथ दिन तक उनका संसकार करते रहना। अर्थात, पाप बली का एक बचड़ा प्रायस चित्त के लिए प्रतिदीन चढ़ाना, और वेडी को भी प्रायस चित्त करने के समय शुद्ध करना, और उसे पवित्र करने के लिए उसका अभिशेक करना, साथ दिन तक वेडी के लिए प्रायस चित्त करके उसे पवित्र करना, और वेडी परम पवित्र ठेरेगी, और जो कुछ उससे छू जाएगा, वह भी पवित्र हो जाएगा, जो तुझे वेदी पर नित्य चढ़ाना होगा, वह यह है, अर्थात, प्रति दिन एक एक वर्ष के दो भेडी के बच्चे, एक भेड के बच्चे को तु भोर के समय, और दुसरे भेड के बच्चे को गोधुली के समय चढ़ाना, और एक भेड के बच्चे के संग, हीन की चवथाई कूट के निकाले हुए तेल से सना हुआ एपा का, दस्वा भाग मैदा, और अर्ग के लिए हीन की चवथाई दाखमदू देना, और दुसरे भेड के बच्चे को भी गोधुली के समय चढ़ाना, और उसके साथ भोर की रीत के अनुसार अन्नबली और अर्ग दोनों देना, जिससे वह सुखदायक, सुगंध और यहवा के लिए हवन ठेरेगा, तुम्हारी पिढ़ी-पिढ़ी में यहवा के आगे मिलाप वाले तंबू के द्वार पर नित्य ऐसा ही होंबली हुआ करे, यह वह स्थान है जिसमें मै तुम लोगों से इसलिए मिला करूँगा कि तुझ से बाते करूँ, और मैं इस्राइलियों से वही मिला करूँगा, और वह तंबू मेरे तेज से पवित्र किया जाएगा, और मैं मिलाप वाले तंबू और वेदी को पवित्र करूँगा, और हारुन और उसके पुत्रों को भी पवित्र करूंगा, कि वे मेरे लिए याजक का काम करें, और मैं इस्राइलियों के मध्य निवास करूंगा, और उनका परमिश्वर ठहरूंगा, तब वे जान लेंगे कि मैं यहवा उनका परमिश्वर हूँ, जो उनको मिस्र देश से इसलिए निकाल ले आया, कि उनके अध्य निवास करूंगा, मैं ही उनका परमिश्वर यहवा हूँ, निर्गमन अध्याय तीस, फिर धूप चलाने के लिए बाबुल के लकड़ी की वेदी बनाना, उसकी लंबाई एक हाथ और चलाना, चवडाई एक हाथ की हो, वहाँ चवकोर हो, और उसकी उचाई दो हाथ की हो, और उसके सिंग उसी तुकड़े से बनाए जाए, और वेदी के उपर वाले पल्ले और चारो ओर की अलंगों और सिंगों को चोके सोने से मड़ना, और इसकी चारो और सोने की एक बाड बनाना और इसकी बाड के नीचे इसके दोनों पल्ले पर सोने के दो दो कड़े बनाकर इसके दोनों और लगाना वे इसके उठाने के डंडों के खानों का काम देंगे और डंडों को बबुल की लकड़ी के बनाकर उनको सोने से मढड़ना और तू उसको उस परदे के आगे रखना जो साक्षी पत्र के संदुक के सामने है। अर्थात प्रायस्टित वाले ढगने के आगे जो साक्षी पत्र के ऊपर है वही मैं तुछ से मिला करूंगा। और उसी वेदी पर हारुन सुगंदित धूप चलाया करे। प्रति दिन भोर को जब दीपक को ठीक करे तब वह धूप को जलाये। तब गोधुली के समय जब हारुन दीपकों को जलाये तब धूप चलाया करे। यह धूप यहवा के सामने तुम्हारे पीधी-पीधी में नि जलाया जाए और उस वेदी पर तूम और प्रकार का धूप न जलाना, और न उस पर होम बली और न अन्न बली चढ़ाना, और न इस पर अर्ग देना, और हारुन वर्ष में एक बार इसके सिंगों पर प्रायस चित्त करें, और तुम्हारी पिढ़ी पिढ़ी में वर्ष में इस पर प्रायस चित्त किया जाए, यहां यहवा के लिए परम पवित्र है, और तब यहवा ने मूसा से कहा, जब तू इसराइलियों की गिंती लेने लगे, तब वे गिनने के समय जिनकी गिंती हुई हो, अपने अपने प्राणों के लिए यहवा को प्रायस चित्त दे, ज जिससे जब तु उनकी गिंती कर रहा हो, उस समय कोई विपत्ती उन पर न आ पड़े। जितने लोग गिने जाए, वे पवित्र स्थान के शेकेल के लिए आधा शेकेल दे। यह शेकेल बीस गेरा का होता है। यहवा की भेट आधा शेकेल का हो। बीस वर्ष के वा उससे अधिक अवस्ता के जितने गिने जाए, उनमें से एक एक जन यहवा की भेट दे। जब तुम्हारे प्राणों के प्रायस चित्त के निमित्त यहवा की भेट दी जाए, तब न तो धनी लोग आधे शेकेल से अधिक दे और न कंगा लोग उससे कम दे और तू इस्राइलियों से प्रायस चित्त का रुपया लेकर मिलाप वाले तंबू के काम मिलाना, जिससे वह यहवा के सनमुख इस्राइलियों के समरनार्थ चिंध ठेरे और उनके प्राणों का प्रायस चित्त भी हो, और यहवा ने मूसा से कहा दोने के लिए पीतल की एक और उसका पाया पीतल का बनाना, और उसे मिलापवाले तंबू और वेदी के बीच में रखकर उसमें जल भर देना, और उसमें हारुन और उसके पुत्र अपने अपने हाथ पाव दोया करें, जब जब वे मिलापवाले तंबू में प्रवेश करें, तब तब वे हाथ पाव जलसे धोए, नहीं तो मर जाएंगे, और जब जब वे वेदी के पास सेवा टहल करने, अर्थात यहोवा के लिए हव्य जलाने को आए, तब तब वे हाथ पाउध होए, नहो की मर जाए, यह हारुन और उसके पीड़ी-पीड़ी के वंश के लिए सदा की वीधी थेरे. फिर यहोवा ने मुसा से कहा, तू मुख्य मुख्य सुगंद द्रव्य अर्थात पवित्र स्थान के शेकेल के अनुसार पांच सो शेकेल अपने आप निकला हुआ गंधरस और उसका आधा अर्थात अढ़ाई सो शेकेल सुगंदीत डालचिनी और अढ़ाई सो शेकेल सुग अर्थात गंधी की रिती से तैयार किया हुआ सुगंधी तेल बनाना। यह अभिशेक का पवित्र तेल ठेरे और उससे मिलापवाले तंबू का और साक्षिपत्र के संदुक का और सारे सामान समेत मेज का और सामान समेत दिवट का और धूपवेदी का और सारे सामान समेत होम का अभिशेक करना और उनको पवित्र करना जिससे वे परम पवित्र ठेरे और जो कुछ उनसे छूजाएगा वह पवित्र हो जाएगा फिर हारुन का उसके पुत्रों के साथ अभिशेक करना और इस प्रकार उन्हें मेरे लिए याजग का काम करने के लिए पवित्र करना और इस्राइलियम को मेरी यहा आग्या सुनाना कि वह तेल तुम्हारी पीड़ी-पीड़ी में मेरे लिए पवित्र अभिशेक कार तेल होगा, वह किसी मनुष्र की देह पर न डाला जाए और मिलावट में उसके सामान और कुछ न बनाना, वह तो पवित्र होगा, वह तुम्हार पवित्र होगा, जो कोई उसके समान कुछ बनाए वा जो कोई उसमें से कुछ पराय कुलवाले पर लगाए, वह अपने लोगों में से नाश किया जाए, फिर यहवा ने मुसा से कहा, बोल, नखी और कुरुंद से सुगंद द्रव्य निर्मल लोबा समेत ले आना, ये सब एक तौल के हो, और उनका धूप अर्थात लोन मिलाकर गंधी की रिती के अनुसार चोखा और पवित्र सुगंद द्रव्य बनवाना, फिर उसमें से कुछ पीसकर बुकनी कर डालना, तब उसमें से कुछ मिलापवाले तंबु में साक्षी पत्र के आगे, जहां पर मैं उसके समान तुम लोग अपने लिए और कुछ न बनवाना, वह तुम्हारे आगे यहवा के लिए पवित्र होगा, जो कोई सुगंद के लिए उसके समान कुछ बनवाए, वह अपने लोगों में से नाश किया जाए. निर्गमन अध्याए 31 फिर यहवा ने मूसा से कहा, सुन, मैं उरो के पुत्र बसलेल को, जो हूर का पोता और यहुदा के गोत्रका है, नाम लेकर बुलाता हूँ, और मैं उसको परमशर की आत्मा से जो बुद्धी, प्रविंता, ज्यान और सब्रकार के कारियों की समझ देने वाली आत्मा है, परिपूर्ण करता हूँ, जिससे वह कारिगिरी के कारिय बुद्धी से निकाल-निकाल कर, सब्भाती की बनावट में अर्थात, सोने, चांदी अहिसामक के पुत्र ओहली आब को उसके संग कर देता हूँ, बरन जितने बुद्धिमान है उन सबों के रधे में मैं बुद्धी देता हूँ, जिससे जितनी वस्तों की आग्या मैंने तुझे दी है, उन सबों को वे बनाए, अर्थात, मिलाप वाला तंबू, साक्षि पत सामान समेत चोखे सोने की दिवट और धूप वेदी, और सारे सामान सहीत होम वेदी और पाय समेत हौदी और काढ़े हुए वस्त्र और हारून याजक के याजक वाले काम के पवित्र वस्त्र और उसके पुत्रों के वस्त्र और अभीशेक का तेल और पवित्र स्थान के ल मुसा से कहा, तू इस्राइलियों से यह भी कहना, कि निश्च तुम मेरे विश्राम दिनों को मानना, क्योंकि तुम्हारी पीड़ी-पीड़ी में मेरे और तुम लोग के बीच यह एक चिन्न ठहरा है, जिससे तुम यह बात जान रखो, कि यहवा हमारा पवित्र करने हारा है इस कारण, तुम विश्राम दिन को मानना, क्योंकि वह तुम्हारे लिए पवित्र ठहरा है, जो उसको अपवित्र करें, वह निश्च मार डाना जाये, जो कोई उस दिन में कुछ कामकाज करें, वह प्रानी अपने लोगों के बीच से नाश किया जाए, छह दिन तो का दिन और यहवा के लिए पवित्र है इसलिए जो कोई विश्राम के दिन में कुछ कामकाज करे वह निश्चे मार डाला जाए सो इस्रायली विश्राम दिन को माना करें बरन पीड़ी पीड़ी में उसको सदा की वाचा का विश्चे जान कर माना करें वह मेरे और इस्रायलीयों के बीच सदा का एक चिन्ह हैगा क्योंकि छह दिन में यहवा ने आकाश और पुत्री को बनाया और साथवे दिन विश्राम करके अपना जी ठंडा किया। जब परमिश्वर मुसा से सिने परवत पर ऐसी बाते कर चुका, तब उसने उसको अपनी उंगली से लिखी हुई साक्षी देने वाली पत्थर की दो त लखिया दी। कि उस पुरुष मुसा को जो हमें मिस्रदेश से निकाल ले आया है, हम नहीं जानते कि उसे क्या हुआ। हारुन ने उनसे कहा, तुम्हारी स्त्रियों और बेटे-बेटियों के कानों में सोने की जो बालिया है उन्हें तोड़कर उतारो और मेरे पास ले आओ। तब सब ल और एक बच्छडा धाल कर बनाया और टांकी से गठा। तब वे कहने लगे कि हे इसरायल करा परमिश्वर जो तुझे मिस्रदेश से चुड़ा लाया है वह यही है। यह देखके हरुन ने उनके आगे एक वेदी बनवाई और यह प्रचार किया कि कल यहवा के लिए परव होगा और दूसरे दिन लोगोंने तड़के उठकर होम बली चढ़ाए और मेल बली ले आए फिर बैठकर खाया पिया और उठकर खेलने लगे। तब यहवा ने मुसा से कहा नीचे उतर जा क्योंकि तेरी प्रचा के लोग जिन्हें तु मिस्रदेश से निकाल ले आया है सो बिगड गए है और जिस मार्ग पर चलने की आग्या मैंने उनको दी थी उसको जटपड तोड़कर उन्होंने एक बचड़ा धालकर बना लिया फिर उसको दंडवत किया और उसके लिए बलीदान भी चढ़ाया और यह कहा है कि है इसराइलियो तुम्हारा परमेश्वर जो तुम्हें मिस्र देश से छुडा ले आया है वह यही है फिर यहवा ने मूसा से कहा मैंने इन लोगों को देखा और सुन वे हटीले है अब मुझे मत रोक मेरा कोप उन पर भड़क उठा है जिससे मैं उन्हें भस्म करो परंतु तुछ से एक बड़ी जाती उप जाऊंगा तब मुसा अपने परमिश्वर यहवा को यह कहिके मनाने लगा कि हे यहवा तेरा कोप अपनी प्रजाप पर क्यों भड़का है जिससे तु बड़े सामर्थ और बलवंत हाथ के द्वारा मिस्र देश से निकाल लाया है मिस्री लोग यह क्यों कहने पाए कि वह उनको बुरे अभिप्राय से अर्थात पहाडों में घात करके धर्ती पर से मिटा डालने की मनसा से निकाल ले गया तु अपने भड़के हुए कोप को शांत कर और अपनी प्रजा को ऐसी हानी पहुचाने से फिर जा अपने दास इब्राहिम इसहाक याकुब को स्मरन कर जिससे तुने अपनी ही किरिया खाकर यह कहा था कि मैं तुम्हारे वंश को आकाश के तारों के तुल्य बहुत करूंगा और यह सारा देश जिसकी मैंने चर्चा की है तुम्हारे वंश को दूंगा कि वहां उनके अधिकारी सदयवब बने रहे तब यहवा अपनी प्रजा की हानी करने से जो उसने कहा था पचताया तब मुसा फिरकर साक्षी की दो तक्यों को हाथ में लिये हुए पहार से उतर गया तब तक्यों के तो इधर और उधर दोनों अलंगों पर कुछ लिखा हुआ था और वे तक्यों परमेश्वर की बनाई हुई थी और उन पर जो खोद कर लिखा हुआ था वह परमेश्वर क लिखा हुआ था। जब यहोशु को लोगों के कोलाहल का शब्द सुनाए पड़ा तब उसने मुसा से कहा चावनी से लड़ाई का शब्द सुनाए पड़ता है। और उसने तक्हियों को अपने हातों से परवत के नीचे पटक कर तोड़ डाला। तब उसने उनके बनाय होए बच्छे को लेकर आग में डालके फूख दिया। और पीस कर चुल चुल कर डाला। और जल के ऊपर फिक दिया। और इस्राइलियों को उसे पिलवाया। तब मुसा हारुन से कहने लगा उन लोगोंने तुझ से क्या किया कि तुने उनको इतने बड़े पाफ में फसाया। हारुन ने उत्तर दिया मेरे प्रभु का कोप न भढ़के। तु तो उन लोगों को जानता ही है कि वे बुराए में मन लगाए रहते हैं और उन्होंने मुझ से कहा कि हमारे लिए देवता बनवा जो हमारे आगे आगे चले। क्योंकि उस पुरुष मूसा को जो हमें मिस्र देश से छुड़ा लाया है हम नहीं जानते कि उसे क्या हुआ। तब मैंने उनसे कहा जिस जिस के पास सोने के गहने हो वे उनको तोड़ कर उतार लाये। और जब उन्होंने मुझ को दिया मैंने उन्हें आग में डाल अब यह बचला निकल पड़ा। हरुन ने उन लोगों को ऐसा निरंकुष कर दिया था कि वे अपने विरोधुईयों के बीच उपहास की योग्य हुए। उनको निरंकुष देखकर मुसा ने छावनी के निकास पर खड़े होकर कहा, जो कोई यहवा की ओर कहो वह मेरे पास आए। तब सारे लेविय उसके पास एकटे हुए। उसने उनसे कहा, इस्रायल का परमेश्वर यहवा यो कहता है, कि अपनी अपनी जांग पर तलवार लटका कर चावनी से एक निकास से दूसरे निकास तक घुम घुम कर अपने अपने भाईयों संगियों और पडोसियों को घात करो। मुसा के इस वचन के अनुसार लेवियों ने किया, और उस दिन तीन हजार के अटकल लोग मारे गए। फिर मुसा ने कहा, आज के दिन यहवा के लिए अपना याजग पत का संसकार करो। वरन अपने अपने बेटों और भाईयों के भी विरुद्ध होकर ऐसा करो। जिससे वह आज तुमको आशिश दे। दूसर दिन मुसा ने लोगों से कहा, तुमसे बड़ा ही पाप किया है। अब मैं यहवा के पास चड़ जाऊँगा। संभव है कि मैं तुम्हारे पाप का प्रायश्चित कर सकू। तब मुसा यहवा के पास जाकर कहने लगा क हाई हाई, उन लोगों ने सोने का देवता बनवा कर बड़ा ही पाप किया है। तो भी अब तुम उनका पाप क्षमा कर, नहीं तो अपनी लिखी हुई पुस्तक में से मेरे नाम को काड़ दे। यहवा ने मुसा से कहा, जिसने मेरे विरुध पाप किया है, उसी का नाम मैं अपनी पुस्तक में से काड़ दूँगा, अब तो तु जाकर उन लोगों को उस स्थान में ले चल जिसकी चर्चा मैंने तुझ से की थी, देख, मेरा दूत तेरे आगे-ागे चलेगा, परंतु जिस दिन मैं दंड देने लगूँगा, उस दिन उनको इस पाप का भी दंड और यहवा ने उन लोगों पर विपत्ति डाली, क्योंकि हरुन के बनाये हुए बच्छे को उन्ही ने बनवाया था। से छुडा लाया है, संग लेकर उस देश को जा। जिसके विशे मैंने इबराहिम, इसहाक और याकूब से शपत खाकर कहा था कि मैं उसे तुम्हारे वन्ष को दूँगा, और मैं तेरे आगे-ागे एक दूत को भेजूँगा, और कनानी, एमोरी, हेती, परिज्जी, हेवी यवुसी लोगों को बरबस निकाल दूँगा, तुम लोग उस देश को जाओ, जिसमें दूद और मधु की धारा बैती है, परंतु तुम हटी ले हो, इस कारण मैं तुम्हारे बीच में होके न चलूँगा, ऐसा न हो कि मैं मार्ग में तुम्हारा अंटकर डालो, यह बु यह बुसा से कह दिया था, कि इसराइलियों को मेरा यह वचन सुना, कि तुम लोग तो हटी ले हो, जो मैं पलभर के लिए तुम्हारे बीच होकर चलू, तो तुम्हारा अंतकर डालोंगा, इसलिए अब अपने अपने गहने अपने अंगों से उतार दो, कि मैं जानू कि त तुम्हारे साथ क्या करना चाहिए? तब इसराइली होरे परवच से लेकर आगे को अपने गहने उतारे रहे. मुसा तंबु को च्छावनी से बाहर बरन दूर खड़ा कराया करता था, और उसको मिलाप वाला तंबु कहता था, और जो कोई यहवा को ढूंता, वह उस वाले तंबु के पास जो च्छावनी के बाहर था, निकल जाता था, और जब जब मुसा तंबु के पास जाता, तब तब सब लोग उठकर अपने डेरे के द्वार पर खड़े हो जाते, और जब तक मुसा उस तंबु में प्रवेश न करता था, तब तक उसकी ओर ताकते र हर जाता था, और यहोवा मुसा से बाते करने लगता था, और सब लोग जब बादल के खंबे को तंबु के द्वार पर ठहरा देखते थे, तब उठकर अपने अपने डेरे के द्वार पर से दंडवर करते थे, और यहोवा मुसा से इस प्रकार आमने सामने बाते करता था, जिस प्रकार कोई अपने भाई से बाते करे। और मुसा तो च्छानु में फिराता था। पर यहोशु नाम एक जवान जो नून का पुत्र और मुसा का टहलुआ था, वह तंबु में से न निकलता था। और मुसा ने यहोवा से कहा, सुन, तु मुझसे कहता है कि इन लोगों को ले चल, परंतु यह नहीं बताया कि तु मेरे संग किसको भीजेगा, तो भी तुने कहा है कि तेरा नाम मेरे चित्त में बसा है, और तुझ पर मेरे अनुगरह की दुरुष्टी है, और अब यदि मु तुझे अपनी गती समझा दे, जिससे जब मैं तेरा ज्यान पाओ, तब तेरे अनुगरह की दुष्टी मुझ पर बनी रहे। फिर इसकी भी सुधी कर कि यह जाती तेरी प्रजा है। यहवा ने कहा, मैं आप चलूँगा और तुझे विश्राम दूँगा। उसने उससे कहा यही तुझे आप न चले, तो हमें यहां से आगे न ले जा। यह कैसे जाना जाए कि तेरे अनुगरह की दुष्टी मुझ पर और अपनी पजा पर है। क्या इससे नहीं कि तुझे हमारे संग संग चले, जिससे मैं और मेरी पजा के लोग पृत्विभर के सब लोगों से अलग ठहरे। यहवा ने मूसा से कहा, मैं यह काम भी जिसकी चर्चा तुने की है करूँगा, क्योंकि मेरे अनुगरह की दुष्टी तुझ पर है, और तेरा नाम मेरे चित्त में बसा है। उसने कहा, मुझे अपना तेज दिखा दे। उसने कहा, मैं तेरे सनमुख होकर च और जिस पर मैं अनुगरह करना चाहूं, उसी पर अनुगरह करूँगा, और जिस पर दया करना चाहूं, उसी पर दया करूँगा। फिर उसने कहा, तु मेरे मुख का दर्शन नहीं कर सकता, क्योंकि मनुष्य मेरे मुख का दर्शन करके जीवीत नहीं रह सकता। फिर पाने कहा, सुन, मेरे पास एक स्थान है, तु उस चक्टान पर खड़ा हो, और जब तक मेरा तेज तेरे सामने होके चलता रहे, तब तक मैं तुझे चक्टान के दरार में रखूंगा, और जब तक मैं तेरे सामने होकर न निकल जाओ, तब तक अपने हाथ से तुझे धापे फिर मैं अतना हाथ उठा लूँगा, तब तु मेरी पीठ का तो दर्शन पाएगा, परम तु मेरे मुख का दर्शन नहीं मिलेगा। की दो और तक्तिया गड़ले। तब जो वचन उन पहली तक्तियों पर लिखे थे, जिन्हें तुने तो डाला वे ही वचन मैं उन तक्तियों पर भी लिखूंगा। भेड़ वक्री और गाय बैल भी परवत के आगे चरने पाये। तब मुसा ने पहली तक्तियों के समान दो और तक्तिया गड़ी। और बिहान को सबेरे उटकर अपने हाथ में पत्थर की वे दो तक्तिया लेकर यहवा की आग्या के अनुसार सिने परवत पर चड़ गया। परंतु दोशी को वहां किसी प्रकार निर्दोश न ठैराएगा। वहां पित्रों के अधर्म का दंड उनके बेटो बरन पोतों को और परपोतों को भी देने वाला है। तब मुसा ने भूर्तिकर पुत्वी के ओर जुक कर दंडवत की। और उसने कहा हे प्रभु यदि तेरे अनुग्रह की दृष्टी मुझ पर हो तो प्रभु हम लोगों के बीच में होकर चले। ये लोग हटी ले तो हैं तो भी हमारे अधर्म और पाप को ख्षमा कर। और हमें अपना निजभाग मान के ग्रहन कर। उसने कहा सुन मैं एक व और वे सारे लोग जिनके बीच तु रहता है यहवा के कारे को देखेंगे क्योंकि जो मैं तुम लोगों से करने पर हूँ वह भैयोग्य काम है। जो आग्या मैं आज तुम्हें देता हूँ उसे तुम लोग मानना। देखो मैं तुम्हारे आगे से एमोरी, कनानी, हिती, परीजी, हिव्वी और यवुसी लोगों को निकावता हूँ। इसलिए सावधान रहेना। कि जिस तेश में तु जाने वाला है, उसके निवासियों से वाचा न बांधना। कही ऐसा न हो कि वह तेरे लिए फंदा ठैरे। बरन उनकी वेदियों को गिरा देना, उनकी के दंडवत करने की आज्या नहीं, क्योंकि यहोवा जिसका नाम जलंशिल है, वह जलुखने वाला परमिश्वर है ही। ऐसा न हो कि तु उस तेश के निवासियों से वाचा बांधे और वे अपने देवताओं के पीछे होने का वेविचार करें, और उनके लिए बलिदान ही करें, और कोई तुझे नेवता दे, और तु भी उसके बलीपशुका प्रसात खाये, और तु उनकी बेटीों को अपने बेटों के लिए लावे, और उनकी बेटिया जो आप अपने देवताओं के पीछे होने का वेविचार करती हैं, तेरे बेटों से भी अपने देवत पीछे होने का वेभिचार करवाएं। तुम देवतों की मुर्तिया ढ़ा कर न बना लेना। आख मेरी रोटी का पर्व मनाना। उसमें मेरी आग्या की अनुसार अभी महिने के नियत समय पर साथ दिन तक आख मेरी रोटी खाया करना। क्योंकि तुम मिस्र से अभी महिने में निकलाया। हर एक पहलवठा मेरा है। और क्या बच्टा क्या मेमना तेरे पशो में से जो नर पहलवठे हो वे सब मेरी ही है। और गधी के पहलवठे की संती मेमना देकर उसको छुडाना। यदि तु उसे छुडाना न चाहे तो उसकी गरदन तोड़ देना। परंतु अ कोई छूचे हाथ अपना मुह न दिखाए। च्छ दिन तो परिश्रम करना, परम तू सात्वे दिन विश्राम करना, बरन हल जोतने में और लवने के समय में भी विश्राम करना, और तू अठवारों का पर्व मानना, जो पहले लवे हुए गेहुं का पर्व कहलाता है, और व वर्ष में तीन बार तेरे सब पुरुष इसरायल के परमेश्वर प्रभू यहुआ को अपने मुह दिखाए, मैं तो अन्यजातियों को तेरे आगे से निकाल कर तेरे सिवानों को बढ़ाऊंगा, और जब तू अपने परमेश्वर यहुआ को अपना मुह दिखाने के फसह के पर्व के बलिदान में से कुछ बिहान तक रहने देना, अपनी भूमी की पहली उपच का पहला भाग अपने परमश्वर यहवा के भवन में ले आना, बकरी के बच्चों को उसकी मा के दूध में न सिजाना, और यहवा ने मुसा से कहा ये वचन लिख ले, क्योंकि इ तेरे और इस्राइलियों के साथ वाचा बानता हूं। मुसा तो वहां यहवा के संग चालिस दिन और रात रहा, और तब तक न तो उसने रूटी खाई और न पानी पिया, और उसने उस तक्कियों पर वाचा के वचन अर्थात दस आग्याए लिख दी। निकल रही थी, परंतु वह यह नहीं जानता था कि उसके चहरे से किरने निकल रही है। जब हारुन और सब इस्राइलियों ने मुसा को देखा कि उसके चहरे से किरने निकलती है, तब वे उसके पास जाने से डर गए। तब मुसा ने उनको बुलाया, और हारुन मंडली के सारे प्रधानों समेत उसके पास आया और मुसा उनसे बाते करने लगा इसके बाद सब इसराइली पास आये और जितनी आग्याए यहवा ने सिने परवत पर उसके साथ बात करने के समय दी थी वे सब उसने उन्हें बताई जब तक मुसा उनसे बात न कर चुका तब तक अपन मुह पर ओढ़ना डाले रहा और जब जब मुसा भीतर यहवा से बात करने को उसके सामने जाता तब तब वह उस ओढ़नी को निकलते समय तक उतारे हुए रहता था फिर बाहर आकर जो जो आग्या उसे मिलती उन्हें इसराइलियों से कह देता था सो इसराइली मुसा का चेहरा देखते थे कि उससे किरने निकलती है और जब तक वह यहवा से बात करने को भीतर न जाता तब तक वह ओढ़नी को डाले रहता था निर्गमन अध्याय पैतिस निर्गमन अध्याय पैतिस सारे सामान समेत पवित्रस्थान और याजिकों के वस्त्र बनाये जाने का वर्नन मुसा ने इसराइलेओं की सारी मंडली इकति करके उनसे कहा जिन कामों के करने की आग्या यहवा ने दिये है वे ये है छे दिन तो कामकाज किया जाए, परन्तु सात्वा दिन तुम्हारे लिए पवित्र और यहवा के लिए परम विश्राम का दिन ठेरे, उसमें जो कोई कामकाज करे वह मार डाला जाए, परन विश्राम के दिन तुम अपने अपने घरों में आग तक न जलाना. फिर मुसा ने इस्राइलियों की सारी मंडली से कहा, जिस पात की आग्या यहवा ने दी है, वह यह है, तुम्हारे पास से यहवा के लिए भेट ली जाए। अर्थात, जितने अपनी इच्छा से देना चाहे, वे यहवा की भेट करके ये वस्तुए ले आए। अर्थात, सोना, रूपा, पीतल, निले बैंजनी और लाल रंग का कपड़ा, सुक्ष्म सनी का कपड़ा, बकरी के बाल, लाल रंग से रंगी हुई मेंडों की खाले, सुईसों की स्खाले, बबुल की लकडी, उजियाला देने के लिए तेल, अभिशेक का तेल, और धूप के लिए सुलेमानी मनी, और जडने के लिए मनी, और तुम्मे से जितनों के रधे में बुद्धी का प्रकाश है, वे सब आकर, जिस जिस वस्तु की आग्या यहवाने दी है, वे सब बनाएं, अर्थात, तंबु, और ओहर समेत, निवास, और उसकी घुंटी, तकते, बेंडे खंबे और कुर्सिया, फिर डंडो समेत, संदुक और प्रायस्चित का ढखना, और बीचवाला परदा, डंडो और सब सामान समेत, मेज और भेट के रूटिया, सामान, और दिपको समेत, उजियाला देने वाला दिवट, और उजियाला देने के लिए तेल, डंडो समेत, ध पिशेक का टेल, सुगंदि धूप और निवास के द्वार का परदा, पीतल की जन्जरी, डंडो, आदी सारे सामान समेत होमवेधी, पाय समेत हाओदी, खंबो और उनकी खुरसियो समेत आंगन के परदे और आंगन के द्वार के परदे, निवास और आंगन दोनों के खुंट और डोरिया, पवित्र स्थान में सेवा टहल करने के लिए काड़े हुए वस्त्र और याजक का काम करने के लिए हारुन याजक के पवित्र वस्त्र और उसके पुत्रों के वस्त्र भी. तब इस्राइलियों की सारी मंडली मूसा के सामने से लवड गई और जितनों को उच्छा हुआ और जितनों के मान में ऐसी इच्छा उत्पन हुई थी कि वे मिलाप वाले तंबु के काम करन के और उसकी सारी सेवकाई और पवित्र वस्तों के बनाने के लिए यहवा की भेट ले आने लगे क्या स्त्री क्या पुरुष जितनों के मन में ऐसी इच्छा उत्पन हुई थी वे सब जुगनु नथुनी मुंदरी और कंगन आदी सोने के गहने ले आने लगे इस भाती जितने मुनुष्य यहवा के लिए सोने की भेट के देने वाले थे वे सब उनको ले और जिस जिस पुरुष के पास नीले बैंजनी वा लाल रंग का कपड़ा वा सुक्ष्म सनी का कपड़ा वा बकरी के बाल वा लाल रंग से रंगी हुई मेंडों की खाले वा सुईसों की खाले थी वे उन्हें ले आए फिर जितने चांदी वा पितल की भेट के देने वाले थे वे यहवा के लिए वैसी भेट ले आए और जिस जिस के पास सेवकाई की किसी काम के लिए बबुल की लकडी थी वे उसे ले आए और जितनी स्त्रियों के रधे में बुद्धी का प्रकाश था वे अपने हातों से सू और जितनी स्त्रियों के मन में ऐसी बुद्धी का प्रकाश था उन्होंने बकरी के बाल भी काते और प्रधान लोग एपोध और चप्रास के लिए सुलेमानी, मनी और जड़ने के लिए मनी और उजियाला देने और अभिशेक और धूप के सुगंदर द्रव्य और तेल ले आ जिस जिस वस्तु के बनाने के आग्या यहवा ने मुसा के द्वारा दी थी, उसके लिए जो कुछ आवश्च था, उसे वे सब पुरुष और स्त्रिया ले आए, जिनके रधै में ऐसी इच्छा उत्पन्न हुई थी, इस प्रकार इस्राइली यहवा के लिए अपनी ही इच से भेट ले आए, तब मुसा ने इसराइलियों से कहा, सुनो, यहवा ने यहुदा के गोत्रवाले बसलेल को जो उरी का पुत्र और हूर का पोता है, नाम लेकर बुलाया है, और उसने उसको परमिश्वर के आत्मा से ऐसा परिपुर्ण किया है, कि सब प्रकार की बनावट के लिए उसको ऐसी बुद्धी समझ और ज्ञान मिला है, कि वह कारीगरी की युक्तिया निकाल निकाल कर सोने चांदी और पीतल में, और जड़ने के लिए मनी काटने में, और लकड़ी के खोदने में, बरन बुद्धी से सब भाती की निकाली हुई बनावट में काम कर सके फिर यहवा ने उसके मन में और दान के गोत्रवाले अहिसा माक के पुत्र अहोली आप के मन में भी शिक्षा देने की शक्ति दिये है। इन दोनों के रधै को यहवा ने ऐसी बुद्धी से परिपूर्ण किया है कि वे खोदने और गड़ने और नीले बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और सुक्ष्म सनी के कपड़े में काड़ने और बुनने बरन सप्रकार की बनावट में और बुद्धी से काम निकालने मे निर्गमन अध्याय चत्तीस और बसलेल और ओहुलियाब और सब बुद्धिमान जिनको यहवा ने ऐसी बुद्धी और समझ दी हो कि वे यहवा की सारी आज्याव के अनुसार पवित्रस्थान की सेवकाई के लिए सप्रकार का काम करना जाने वे सब यह काम करे तब मुसा ने बसलेल और ओहुलियाब और सब बुद्धिमानों को जिनके रधे में यहवा ने बुद्धी का प्रकाश किया था अर्थात जिस जिसको पास आकर काम करने का उच्छा हुआ था उन सभों को बुलवाया और इस्रायली जो जो भेट पवित्रस्थान की सेवकाई के काम और उनके बनाने के लिए ले आये थे उन्हें उन पुरुशों ने मुसा के हाथ से ले लिया तब भी लोग प्रतिभोर को उसके पास भेट अपनी च्छा से लाते रहे और जितने बुद्धिमान पवित्रस्थान का काम करते थे वे सब अपना-पना काम छोड़ कर मुसा के पास आये और कहने लगे जिस काम के करने की आग्या यहवा ने दी है उसके लिए जितना चाहिए उससे अधीक वे ले आये तब मुसा ने च्छावनी में इस आग्या का प्रचार करवाया कि क्या पुरुष च्यास्त्री कोई पवित्रस्थान के लिए और भेट न लाए इस प्रकार लोग और भेटे लाने से रोके गए क्योंकि सब काम बनाने के लिए जितना सामान आवशक था उतना बरण उससे अधीक बनाने वालों के पास आ चुका था और काम करने वाले जितने बुद्धिमान थे उन्होंने निवास के लिए बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े के और नीले और बैंजनी और लाल रंग के कपड़े के दस पटों को काड़े हुए करूबो सहीत बनाया एक एक पट क लंबाई 28 हात और चवडाई 4 हात की हुई सब पट एक ही नाप के बने उसने पाच पट एक दुसरे से जोड़ दिये और फिर दुसरे पाच पट भी एक दुसरे से जोड़ दिये और जहां ये पट जोड़े गए वहां की दोनों छोरों पर उसने नीली-नीली फलिया लगाई। उसने दोनों छोरों में पचास-पचास फलिया इस प्रकार लगाई कि वे आमने सामने हुई। और उसने सोनी की पचास गुंडिया बनाई और उनके दोरा पटों को एक दुसरे से ऐसा जोड़ा कि निवास मिलकर एक हो गया। फिर निवास के उपर के तंबू के लिए उसने बकरी के बाल के ग्यारह पट बनाए। एक एक पट की लंबाई तीस हाथ और चवडाई चार हा के थे। इनमें से उसने पाँच पट अलग और च्छ पट अलग जोड़ दिये। और जहां दोनों जोड़े गए वहा की छोरों में उसने पचास पचास फलिया लगाई। और उसने तंबू के जोड़ने के लिए पीतल की पचास गुंडिया भी बनाई। जिससे वह एक हो जाए। और उसने तंबू के निले लाल रंग से रंगी हुई मेंडू की खालों का एक ओड़ना और उसके उपर के लिए सुईसों की खालों का भी एक ओड़ना बनवाया। फिर उसने निवास के लिए बबूल की लकड़ी के तक्तों को खड़े रहने के लिए बनाया। ए एक एक तकते में एक दूस्की से जोड़ी हुई दो दो चुले बनी. निवास के सब तकतों के लिए उसने इसी भाती बनाई. और उसने निवास के लिए तकतों को इस किती से बनाया कि दक्खिन की और बीस तकते लगे. और इन बीसो तक्तों के नीचे चांदी की चालीस कुरसिया अर्थात एक एक तक्ते के नीचे उसकी दो चुलों के लिए उसने दो कुरसिया बनाई। और निवास की दूसरी अलंग अर्थात उत्तर की ओर के लिए भी उसने बीस तक्ते बनाई। और इनके लिए भी उसने चांदी की चालीस कुरसिया अर्थात एक एक तक्ते के नीचे दो दो कुरसिया बनाई। और निवास की पिछली अलंग अर्थात पस्चिम ओर के लिए उसने छे तक्ते बनवाए और पिछली अलंग में निवास के कोनों के लिए उसने दो तक्ते बनवाए और वे नीचे से दो दो भाग के बने और दोनो भाग उपर के सिरे तक उन दोनो तक्तों का धब ऐसा ही बन इस प्रकार आठ तक्ते हुए और उनकी चांदी की सुलह कुरसिया हुई अर्थात एक-एक तक्ते के नीचे दो-दो कुरसिया हुई फिर उसने बबुल की लकडी के बेंडे बनाए अर्थात निवास की एक अलंग के तक्तों के लिए पाच बेंडे और निवास की जो अलंग पश्चिम और पिछले भाग में थी उसके लिए भी पाच बेंडे बनाये और उसने बीच वाले बेंडे को तक्तों के मद्ध में तंबु के एक सीरे से दुसे सीरे तक पहुचने के लिए बनाया और तक्तों को उसने सोने से मढ़ा और बेंडों के घर का काम देखने वाले उनको सोने के बनाया और बेंडों को भी सोने से मढ़ा, फिर उसने नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े का और बटी हुई सुक्ष्म सनी वाले कपड़े का बीच वाला परदा बनवाया, वह कड़ाई के काम किये हुए करुबों के साथ बना और उसने उसके लिए बब गुंडिया भी सोने की बनी, और उसने उनके लिए चांदी की चार कुरसिया ढाली, और उसने तंबु के द्वार के लिए नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े और बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े का कढ़ाई का काम किया हुए परदा बनवाया, और उसने पीरो और जोडने की छडो को सोने से मढ़ा और उनकी पांच खुरसिया पीतल की बनाई। अठाई हाथ, चवडाई देढ हाथ और उचाई देढ हाथ की थी। और उसने उनको भीतर बाहर चोखे सोने से मढ़ा और उसके चारो और सोने की बाड बनाई। और उसके चारो पायो पर लगाने को उसने सोने के चार कड़े डाले। दो कड़े एक अलंग और दो कड़े दूसरी अलंग पर लगे। फिर उसने बबुल के डंडे बनाए और उन्हें सोने से मढ़ा और उनको संदुक की दोनो अलंगो के कड़ो में डाला कि उनके बल संदुक उठाया जाए। फिर उसने चुके सोने के प्रायस्चित्त वाले धकने को बनाया। उसकी लंबाई अठाई हाथ और चवडाई देढ हाथ की थी। और उसने सोना गढ़कर दो करूब प्रायस्चित्त के धकने के दोनों सिरो पर बनाया। एक करूब तो एक सिरे पर था और दूसरा करूब दूसरे सिरे पर बना। उसने उनको प्रायस्चित्त के धकने के साथ एक ही तुकडे के दोनों सिरो पर बनाया। और करूबों के पंख उपर से फैले हुए थे, और उन पंखों से प्रायसचित्त का ढखना ढपा हुआ था, और उनके मुह आमने सामने और प्रायसचित्त के ढखने की ओर किये हुए बने, फिर उसने बबुल की लकडी की मेज को बनाया, उसकी लंबाई दो हाथ, चवडाई एक हाथ और उचाई देढ़ हाथ की थी, और उसने उसको चोखे सोने से मढ़ा, और उसमें चारो और सोने की एक बाड़ बनाई, और उसने उसके लिए चार अंगुल चवडी एक पट्री और इस पट्री के लिए चारो और सोने की एक बाड़ बनाई, और उसने मेज के लि पायो पर थे। वे कड़े पट्री के पास मेज उठाने के डंडों के खानों का काम देने को बने और उसने मेज उठाने के लिए डंडों को बबुल की लखडी के बनाया और सोने से मढ़ा। और उसने मेज़पर का सामान अर्थात, परात, धूपदान, कटोरे और उंडिलने के बरतन सब चोखे सोने के बनाए। फिर उसने चोखा सोना गढ़ के पाए और डंडी समेत दिवट को बनाया। उसके पुष्पकोष, गांट और फूल सब एक ही टुकडे के बने। और डिवट से निकली हुई छह डालिया बनी। तीन डालिया तो उसकी एक अलंग से और तीन डालिया उसकी दूसरी अलंग से निकली हुई बनी। एक एक डालिया में बादाम के फूल के सरेखे तीन तीन पुष्पकोष, एक एक गांट और एक एक फूल बना। दिवट से निकली हुई उन छहो डालियों का यही ढब हुआ। और दिवट की डंडी में बादाम के फूल के समान अपने अपनी गांट और फूल समेत चार पुष्पकोण बने। और दिवट से निकली हुई छहो डालियों में से दो दो डालियों के नीचे एक एक गांट दिवट के साथ एक ही तुकडे की बनी। गाठे और डालियों सब दिवट के साथ एक ही तुकडे की बनी। सारा दिवट गढ़े हुए चोखे सोने का और एक ही तुकडे का बना। और उसने दिवट के सातो दीपक और गुलतराश और गुलदान चोखे सोने के बनाये। उसने सारे सामान समेत दिवट को किकारभर सोने का बनाया। फिर उसने बबुल की लकडी की दुपवेदी भी बनाये। उसकी लंबाई एक हात और चवडाई एक हात की थी। वह चवकोर बनी। और उसकी उचाई दो हात की थी। और उसके सिंग उसके सात बिना जोड के बने थे। और उपर वाले पल्लो और चारो ओर की अलंगों और सिंगो समेत उसने उस वेदी को चोखे सोने से मढ़ा। और उसकी चारो ओर सोने की एक बाड बनाई। और उस बाड के नीचे उसके दोनो पल्लों पर उसने सोने के दो कड़े बनाये, जो उसके उठाने के डंडों के ख और उसने अभिशेक का पवित्र तेल, सुगंद द्रव्य का धूप, गंधी की रिती के अनुसार बनाया। पांच हात और चवडाई पांच हात की थी, इस प्रकार से वह चवकोर बनी, और उचाई तीन हात की थी, और उसने उसके चारो कोनों पर उसके चार सिंग बनाये, वे उसके साथ बिना जोड के बने, और उसने उसको पीतल से मढ़ा, और उसने वेदी का सारा सामान अर्थात उसकी हांडियो, फावडियो, कटोरो, काटो और कर्चों को बनाया। उसका सारा सामान उसने पीतल का बनाया। और वेदी के लिए उसके चारो ओर की कंगनी के तले उसने पीतल की जाली की एक जंजरी बनाई। वह नीचे से वेदी की उचाई के मध्य तक पहुची और उसने पीतल की जंजरी के चारो कोनों के लिए चार कड़े ढाले, जो डंडो के खानों का काम दे। फिर उसने डंडो को बवुल की लकड़ी का बनाया और पीतल से मढ़ा। तब उसने डंडो को वेदी की अलंगों के कड़ो में वेदी के उठाने के लिए डाल दिया। वेद्यु को उसने तक्तों से खोकली बनाया और उसने हवदी और उसका पाया दोनों पीतल के बनाये। यह मिलापवाले तंबु के द्वार पर सेवा करने वाली महिलाओं के दर्पनों के लिए पीतल के बनाये गए। फिर उसने आंगन बनाया और दखिन अलंग के लिए आंगन के परदे बटी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े के थे और सब मिलाकर सव हाथ लंबे थे। उनके लिए बीस खंबे और इनकी पीतल की बीस कुरसिया बनी और खंबों की घुंडिया और जोडने की छड़े चांगी की बनी और उत्तर अलंग के लिए भी सव हाथ लंबे परदे बने और उनके लिए बीस खंबे और इतनी पीतल की बीस ही कुरसिया बनी और खंबों की घुंडिया और जोडने की छड़े चांगी की बनी और पश्चिंग अलंग के लिए सब परदे मिलाकर पचास हाथ के थे उनके लिए दस खमबे और दस ही उनकी खुरसिया थी, और खमबो की घुंडियों और जोडने की चड़े चांदी की थी, और पुरब अलंग में भी वहाँ पचास हाथ के थे. आंगन के द्वार के एक और के लिए पंद्रह हाथ के परदे और उनके लिए तीन खंबे और तीन खुरसिया थी। सनी के कपड़े के बने हुए थे। और खंबो की कुरसिया पीतल की और घुंडिया और छड़े चांदी की बनी और उनके सिरे चांदी से मढ़े गए और आंगन के सब खंबे चांदी के चड़ों से जोड़े गए थे। आंगन के द्वार के परदे पर वेल बूटे का काम किया हुआ था। और वह नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़ों का और सुक्ष्म बटी हुए सनी के कपड़े के बने थे। और उसकी लंबाई बीस हाथ की थी, और उसकी उचाई आंगन की कनात की चवड़ाई के समार पांच हाथ की बनी, और उनकी लिए चार खंबे और खंबो की चार ही कुरसिया पीतल की बनी, उनकी घुंडिया चांदी की बनी, और उनके सीरे चांदी से मढ़े गए, और उनक और आंगन की चारो ओर के सब खुंटे पीतल के बने थे। साक्षी पत्र के निवास का सामान जो लेवियों की सिवकाई के लिए बना और जिसकी गिंती हारुनियाजक के पुत्र इतामार के द्वारा मुसा के कहने से हुई थी उसका वर्नन यहां है। जिस जिस वस्तु के बनाने की आग्या यहवा ने मुसा को दी थी उसको यहुदा के गोत्रवाले बसलेल ने जो हूर का पोता और उरी का पुत्र था बना दिया। और उसके संग दान के गोत्रवाले अहिसा माक का पुत्र होली आब था, जो खोदने और काडने वाला और नीले बैंजनी और लाल रंके और सुक्ष्म सनी के कप्रेक में कार्चोब करने वाला निपुन कारिगर था। पवित्रस्थान के सारे काम में जो भेट का सोना लगा वह 29 किकार और पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 703 शेकल था। और मंडली के गिने होए लोगों की भेट की चांदी 100 किकार और पवित्रस्थान के शेकल के हिसाब से 1775 शेकल थी। अर्थात, जितने बीस बरस के और उसके अधिक अवस्ता के गिने गए थे, वे छे लाग तीन हजार साड़े पाँच सो पूरुश थे, और एक-एक जन की ओर से पवित्रस्थान के शेकल के अनुसार आधा शेकल, जो एक बेका होता है, मिला, और वह सौकिकर चांदी, पवित वाले परदे दोनों की कुरसियों के ढालने में लग गई, सो किककार से सो कुरसिया बने, एक-एक कुरसी एक किककार की बने, और सत्रह सो पचातर शेकल, जो बच गए, उनसे खंबो की गुंडिया बनाई गई, और खंबो की चोटिया मणी गई, और उनकी छड़े भी बना उससे मिलापवले तंबु के द्वार की कुरसिया और पितल की वेदी, पितल की जहांजरी और वेदी का सारा सामान और आंगन के चारो ओर की कुरसिया और उसके द्वार की कुरसिया और निवास और आंगन की चारो ओर के खुंटे भी बनाए गए। निर्गमन अध्याय उन्तालिस फिर उन्होने नीले, बेंजने और लाल रंग के काड़े हुए कपड़े पवित्र स्थान की सेवकाई के लिए और हारुन के लिए भी पवित्रवस्त्र बनाए. जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दी थी, और उसने एपोद को सोने और नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का और सुक्ष्म बटी हुई सनी के कपड़े का बनाया, और उन्होंने सोना पीट-पीट कर उसके पत्थर बनाए, फिर पत्थरों को काट-काट कर त और तारों को नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े में और सुक्ष्म सनी के कपड़े में कटाई की बनावट से मिला विया, एपोद के जोडने को उन्होंने उसके कंधों पर से बंधन मनाये, वह तो अपने दोनों सीरों से जोड़ा गया, और उसके कसने के लिए जो काढ़ा हुआ पटु का उसपर बना वह उसके साथ बिना जोड़का, और उसी की बनावट के अनुसार अर्थात सोने और नीले, बेंजनी और लाल रंग के कपड़े का और सुक्ष्म बटी हुई सनी के कपड़े का बना, जिस प्रकार यहोवा ने मूसा को आग्या दी थी, और उन्होंने सुलेमानी मनी काट कर उनमें इस्राइल के पुत्रों के नाम जैसा चापा खोदा जाता है, वैसे ही खोदे और सोने के खानों में जड़ दिया, और उसने उनको एपोद के कंधे के बंधनों पर लगाया, जिस से इस्राइलियों के लिए स्मरं कराने वाले मन ठैरे, जिस प्रकार यहवाने मूसा को आग्या दी थी, और उसने चप्रास को एपोद की लाई सोने की और निले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े की और सुक्ष्म बटी हुई सनी के कपड़े में बेलबुटे का काम किया हुआ बनाया, चप्रास तो चवकोर बनी, और उन्होंने उसको दोहरा बनाया, और वह दोहरा होकर एक बित्ता लंबा और एक बित्ता चवडा बना, और उन्होंने उसमें चार पांती मनी जड़े, पहली पांती में तो मानिक्य, पदमराग और लाडली जड़ेगे, और दुसरी पांती में मरकत, निल्मनी और हीरा, और और तीसरी पांती में लशम, सुर्यकांत और निलम, और चवती पांती में फिरोजा, सुलेमानी, मनी और यशब जड़े। ये सब अलग-अलग सोने के खानों में जड़े गए। और ये मनी इसराइल के पुत्रों के नामों की गिंती के अनुसार बारह थे। बारहो गत्रों में से एक एक कन्नाम जैसा चापा खोदा जाता है, वैसा ही खोदा गया, और उन्होंने चप्रास पर डोरियों की नाई गुंते हुए चोखे सोने की जंजीर बनाकर लगाई। फिर उन्होंने सोने के दो खाने और सोने की दो कडिया बनाकर दोनों कडियों को चप्रास के दोनों सीरों पर लगाया तब उन्होंने सोने की दोनों गुंती हुई जंजीरों को चप्रास के सीरों पर की दोनों कडियों में लगाया और गुंती हुई दोनों जंजीरों के दोनों बाकी सीरों को उन्होंने दोनों खानों में जड़के एपोत के समने दोनों क और उन्होंने सोने की और दो कड़िया बना कर चप्रास के दोनों सिरो पर उसकी उस कोर पर जो एपोत की भीत्री भाग में थी लगाई। उसकी कड़ियों के द्वारा एपोत की कड़ियों में नीले फिते से ऐसा बांधा कि वह एपोत के काड़े हुए पटुके के ऊपर रहे और चप्रास एपोत से अलग न होने पाए जैसे यहवा ने मूसा को आग्या दी थी। फिर एपोत का बागा संपुर्न नीले रंग का बनाया गया। और उसकी बनावट ऐसी हुए कि उसके बीच बखत्तर के छेद के समान एक छेद बना। और छेद के चारो ओर एक कोर बनी कि वह फटने न पाए और उन्होंने उसके नीचे वाले गहरे में नीले, बैंजनी और लाल रंग के कपड़े के अनार बनाए और उन्होंने चोखे सोने की घंटिया भी बनाकर बागे के नीचे वाले गहरे के चारो ओर अनारों के बीच बीच लगाई। अर्थात बागे के नीचे वाले गेरे की चारो और एक सोने की घंटी और एक अनार लगाया गया कि उन्हें पहने हुए सेवा टहल करे। जैसे यहवा ने मुसा को आग्या दी थी। फिर उन्होंने हारून और उसके पुत्रों के लिए बुनी हुई सुक्ष्म सनी के कपड़े के अंगरखे और सुक्ष्म सनी के कपड़े की पगड़ी और सुक्ष्म सनी के कपड़े की सुन्दर टोपिया और सुक्ष्म बटी हुई सनी के कपड़े की जांगिया और सुक्ष् जिस तरह यहवा ने मूसा को आग्या दी थी वैसा ही बनाया। फिर उन्होंने पवित्र मुगुट की पटरी चोखे सोने की बनायी। और जैसे छापे में वैसे ही उसमें ये अक्षर खोदे गए। अर्थात यहवा के लिए पवित्र। और उन्होंने उसमें नीला फीता ल रहें। जिस तरह यहवा ने मूसा को आग्या दी थी। इस प्रकार मिलाप वाले तंबु के निवास का सब काम समाप्त हुआ। और जिस जिस काम की आग्या यहवा ने मूसा को दी थी इसराइलियों ने उसी के अनुसार किया। तब वे निवास को मूसा के पास लिया। अ लाल रंग से रंगी हुई मेंडों की खालों का ओडना और सुईसों की खालों का ओडना और बीच का परदा, डंडों सहीत साक्षी पत्र का संदुक और प्रायस्चित्त का धकना, सारे सामान समेत मेज और भेट की रोटी, सारे सामान सहीत दिवट और उसकी सजावट के दीप और उजियाला देने के लिए तेल, सोनी की वेदी और अभिशेक का तेल, और सुगंदी धूप और तंबु के द्वार का परदा, पीतल की जंजरी, डंडो और सारे सामान समेथ पीतल की वेदी, और पाय सहत होदी, खंबो और कुर्सियों समेथ आंगन के परदे, और आंगन के द्वार का परदा, और डोरिया, और खुंटे, और मिलाप वाले तंबु के निवास की सेवकाई का सारा सामान, पवित्र स्थान में सेवा टहल करने के लिए, वेल बुटा काणे होए वस्त्र, और हारुन याजक क पवित्र वस्त्र और उसके पुत्रों के वस्त्र जिन्हें पहिनकर उन्हें याजक का काम करना था, अर्थात, जो जो आग्या यहवा ने मूसा को दी थी, उन्ही के अनुसार इस्राइलियों ने सब काम किया, तब मूसा ने सारे काम का निरिक्षन करके देखा, कि उन्हों उनने यहोवा की आज्या के अनुसार सब कुछ किया है, और मूसा ने उनको आशिर्वात दिया. निर्गमन अध्याए चालिस यहोवा की निवास के खड़े किये जाने और उसकी प्रतिष्ठा होने का वर्नन. फिर यहोवा ने मूसा से कहा, पहले महिने के पहले दिन को तू मिलापवाले तंबू के निवास को खड़ा कर देना, और उसमें साक्षी पत्र के संदुक को रखकर बीच वाले परदी की ओट में करा देना, और मेज को भीतर ले जाकर जो कुछ उस पर सजाना है, उसे सजवा देना, तब दिवट को भीतर ले जाकर उसके दीपकों को जला देना, और साक्षी पत्र के संदुक के सामने सोने की वेदी को जो धूप के लिए है उसे रखना, और निवास के द्वार के परदे को लगा देना, और मिलापवाले तंबू के निवास के द्वार के सामने होम और मिलापवाले तंबू और वेदी के बीच हवुदी को रखके उसमे जल भर्ना, और चारो ओर के आंगन की कनात को खड़ा करना, और उस आंगन के द्वार पर परदे को लटका देना, और अभिशेक का तेल लेकर निवास को और जो कुछ उसमे होगा सब कुछ का अभिशेक और सारे सामान समेत उसको पवित्र करना, तब वहाँ पवित्र ठेरेगा, और सब सामान समेत होमविदी का अभिशेक करके उसको पवित्र करना, तब वहाँ परम पवित्र ठेरेगी, और पाय समेत होदी का भी अभिशेक करके उसे पवित्र करना, और हारुन और उसके पुत्रों को मिलापवाले कम्बू के द्वार पर ले जाकर जल से नहलाना, और हारुन को पवित्र वस्त पहिनाना, और उसका अभिशेक करके उसको पवित्र करना, कि वह मेरे लिए याजक का काम करे, और उसके पुत्रों को ले जाकर अंगरखे पहिनान और जैसे तू उनके पिता का अभिशेक करें, वैसे ही उनका भी अभिशेक करना, कि वे मेरे लिए याजक का काम करें, और उनका अभिशेक उनकी पीड़ी-पीड़ी के लिए उनके सदा के याजकपन का चिन्न ठहरेगा, और मुसा ने जो जो आग गया, यहवा ने उसको दी थी उसी के अनुसार किया, और दूसर बरस के पहले महने के पहले दिन को निवास खड़ा किया गया, और मुसा ने निवास को खड़ा करवाया, और उसकी कुरसिया धर उसके तकते लगाके उनमें बेंडे डाले, और उसके झके खंबु को खडा किया, और उसने निवास के ऊपर तंबु को फइलाया, और तंबु के ऊपर उसने ऊढ़ने को लगाया, जिस प्रकार यहवा ने मुशा को आज्या दी थी, और उसने साक्षी पत्र को लेकर संदुक में रखा, और संदुक में डंडो को लगा के उसके उपर प्रायस चित्त के धकने को धर दिया, और उसने संदुक को निवास में पहुचाया, और बीच वाले परदे को लटक वाके साक्षि पत्र के संदुक को उसके अंदर किया, जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दे थी, और उसने मिलाप वाले तंबु में निवास की उत्तम अलंग पर बीच के परदे से बाहर मेज को लगवाया, और उस पर उसने यहवा के संदुक रोटी सजा कर रखी, जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दे थी, और उसने मिलाप वाले तंबु में मेज के सामने निवास की दखिन अलंग पर दिवट को रखा, और उसने दीपकों को यहवा के संदुक जला दिया, जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दे थी, और उसने मिलाप वाले तंबु में बीच के परदे के सामने सोने की वेदी को रखा, और उसने उस पर सुगंदीत धूप चला आया, जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दी थी, और उसने निवास के द्वार पर पर परदे को लगाया, और मिलाप वाले तंबु के निवास के द्वार पर होम वेदी को रख कर उस पर होम बली और अन्न बली को चड़ाया, जिस प्रकार यहवा ने मुसा को आग्या दी थी, और उसमें मिलाप वाले तंबु और वेदी के बीच हवदी को रख कर उसमें धोने के लिए जल डाला, और मूसा और हारून और उसके पुत्रों ने उसमें अपने अपने हाथ पाऊ धोये और जब-जब वे मिलाप वाले तंबु में वा वेदी के पास जाते थे तब-तब वे हाथ पाऊ धोते थे जिस प्रकार यहवा ने मूसा को आग्यदी थी और उसमें निवास की चारों और और की वेदी के आसपास आंगन की कनात को खड़ा करवाया, और आंगन के द्वार के परदे को लटका दिया, इस प्रकार मुसा ने सब काम को पुरा कर समाप्त किया, तब बादल मिलापवाले तंबु पर छा गया, और यहोवा का तेज निवास्थान में भर गया, और बादल जो मिलापवाले तंबु पर ठहर गया, और यहोवा का तेज जो निवास्थान में भर गया, इस कारण मुसा उसमें प्रवेश न कर सका, और इस्राइलियों की सारी यात्रा में ऐसा होता था, कि जब जब वह बादल निवास के ऊपर उठ जाता, तब तब वे कुछ नहीं करते थे, इस्राइल के घरारे की सारी यात्रा में दिन को तो यहोवा का बादल निवास पर और रात को उसी बादल में आग उन सभू को दिखाई दिया करती थी.